एक दिमांड है और वो है प्रतिबंधित क्लस्टर बम की खेब। वैसे तो इतिहास में कई भयानक युद्ध लड़े गए लेकिन 68 साल पहले एक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें लाखों लोगों की माउथ हुई। और नाही कुछ जताने के लिए लड़ी गई। पहला नौथ वियतनाम और दूसरा साउथ वियतनाम था। नौथ वियतनाम की मदद चीन और युएससार ने की। वही साउथ वियतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे। लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरिका सीधे जंग में कूद गिया और उसने नौथ वियतनाम के खिलाफ शुरू किया ओपरेशन रोलिंग थंडर। जिसका मतलब उत्तरी वियतनाम पर भीशन बंबारी और इसके लिए अमेरिका की ताकत पर फौज ने आस्मान से क्लस्टर बंबा गए अंगिनत और बेहसाब तरीके से। नौथ वियतनाम के हर टेरेन हर इलाके में आस्मान से ताबर तोड बंबारी की गई लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्तरी वियतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिक ने 1964 से 1973 तक यानि पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की इस दौरान हर 8 मिनट में एक क्लस्टर बंब लाउस पर दागा गया वही नौथ वियतनाम पर करीब 26 करोड क्लस्टर बंब दागे गए दावा किया जाता है कि अमेरिका ने वियतनाम वार के दोरान सिर्फ लाउस में ही हर रोज करीब 15 करोड रुपे की लागत के बंब बरसाए अलागी 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दबाव का सामना करना पड़ा जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हट गया था वहीं USSR और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने दक्षणी वियतनाम के बड़े शहर साइगोन पर कब्सा कर लिया इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समाथ हुआ था लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी क्योंकि वियतनाम वार में करीब एक दशमलब दो मिलियन लोगों की माथ हुई तेर लाख से ज्यादा लोग खायल हुए वहीं 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारेगा वियतनाम में आज भी अमेरिकी क्लस्टर बम की तबाही के सबूत देखे जा सकते है आज भी वियतनाम क्लस्टर के बारुदी मंजर से खौफ सदा है लेकिन हैरानी इस बात की है कि सिर्फ वियतनाम ही नहीं बलकि पैन के बावजूद अमेरिका ने सीरिया, यमन, अफगानिस्तान, लेबनन और बाकन में भी क्लस्टर बम का इस्तवाल किया है जिसका असर भी गहरा पड़ा है ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर बम देने का दबाव बनाया रिजडेंट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी देती अलाकि ये क्रेम्लिन के लिए उकसावी की कारवाई है आखिर क्यों ये भी जान लीजिए 2008 में डबलिंग में कन्वेंशन ओन क्लस्टर म्यूनिशन नाम से एक अंतराश्ट्रे संधी की गई जिसके तहत क्लस्टर बमों को रखने बेचने या इस्तिमाल करने पर रोक लगाई गई क्योंकि एक क्लस्टर बम कई धमाके करने के लिए कुख्यात है क्लस्टर बम से हमले का मतलब एक बहुत बड़े अलाके में एक ही वक्त में बेहसाब तबाही मचाना होता है क्लस्टर बम जहां भी फड़ता है वहां सैनने अड़े, मिलिटरी बेस और इसकी चपेट में आए इनसान भी बेमौत मारे जाते हैं इस विनाशक बम को फाइटर जेट या फिर ड्रोन के जरीए दागा जा सकता है और इतना ही नहीं क्लस्टर बम को जमीन से भी फाइर किया जा सकता है ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं क्योंकि मुखे बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निर्धारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुँचाते हैं और यहीं वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तिमाल करने पर पाबंदी लगाई गई और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तिमाल पर बैन लगा हुआ है बावजुद इसके कई देशों पर युद्ध के दौरान इसके इस्तिमाल के आरोप लगते रहे हैं मतलब साफ है भले ही अमेरिका ने युकरेन के दबाव में क्लस्टर बम देने का फैसला लिया हो अलग इसके पीछे की रणीती क्या है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है लेकिन अगर बाइडन के इस कदम पर पोतिन का माथा ठनका तो यकीन मानिए रूस माहा विनाशक हतियार यानि एटम बम के इस्तमाल से भी हिचकेगा नहीं वैसे भी पोतिन न्यूक्लिय विपन्स के इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके है अगर रूस पर किसी भी तरह की आचाई तो पलक जपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया लेकिन आखिरकार जंग नौत वियतनाम नहीं जीती है और इस बार तो अमेरिका के सामने रूस जैसा महावली है जिसके बारुदी जखीरे में क्लस्टर बंभी है और बर्मालू बंभी ब्यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बाक्ष बड़े खबर इस वक्त आ रही है क्रिम्या में रूस का भीशन अटाक हुआ है यूकरेनी फोस के गयाम पर हमला किया गया है जंगल में चिपे युक्रेणी सैनिकों पर हमला हुआ है घातक हमले का विडियो सामने आ गया क्रिमेनिया में यह तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं युक्रेणी फोस के कैम्प पर हमला किया गया है वो तारीख करीब आ रही है जब नेटो युक्रेण के लिए कई बड़े ऐलान कर सकते हैं रूस के खलाफ कई बड़े फैस्ले लिए जा सकते हैं लेकिन उससे पहले पूतिन युक्रेण को इतनी बुरी हालत में पहुंचाने की कोशिश में है कि NATO को यूक्रेन को समलने में ही लंबा वक्त लग जाए यही वज़ा है कि यूक्रेन पर रूस के सैनिकों का ताबर तोड प्रहार जारी है पुतिन के सैनिक दक्षिन और उत्तर दोनों तरफ से यूक्रेन को बड़ा नुक्सान पहुंचाने का मिशिन जारी किये हुए है वार ग्राउंड से आई रिपोर्ट की मताबिक भयंकर जंग के बीच यूक्रेन के कई सैनिकों की मौत हुई है बारा जुलाई की डेड्लाइन फिक्स है तब तक प्रहार की रफ्तार यूही रहने वाली है रशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है सेना की कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लियर मेसेज है बारा जुलाई तक युक्रेन को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाने का ओर्डर है रूस की स्पेशल मिशन के बाद युक्रेन का कांटर ओफिंस जगा जगा नाकाम हो रहा है बार जोन से आ रही तस्वीरों और आकड़ों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार तिन युक्रेन के लिए बेहत भारी रहने वाले है जेपुरीजिया में हमला 200 सैनिकों की मौत जेपुरीजिया के भीशन जग में एक बार फिर रूस युक्रेन पर भारी पड़ा है लेटिस रिपोर्ट के बताविग यहां युक्रेन के सैनिकों के हमले का मो तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने हथियारों समेथ युक्रेन के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेन का एक LSU-25 लड़ाकु विमान क्रैश हो गया एक बिटिश आर्टिलरी गन एक MSTAP होविट से सिस्टम नष्ट कर दिया गया क्रिमन्या में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहां रशन सेना के टार्गेट पर युक्रेनी फोर्स का कैम था यहां जंगल में छिपे युक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ पाकमत को वापस हासिर करने की कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अब ड्रोन गन से लैसे और युक्रेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सूमी पर रूस का ताबर तोड़ प्रहार जारी है सूमी के दस इलाकों पर गोला बारी की गई रूस के सैनिकों ने सूमी में 111 गोले दागे हैं बेलकरोथ में एक बार फिर धमाकों की आवास सुनी गई बेलकरोथ के गवर्नर के मताबिक शहर में कई जगों पर गोला पारी की गई रूस की काम्याबियों के पीछे अमेरकी एजनसी ने युकरेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेरकी एजनसी के मताबिक तीन इलाकों में युकरेन का काउंटर ओफिंस काम्याब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से तक्षिन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजाईलो और ड्रोन से हमला किया है जेपुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग जॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान कवाई है लीमन में छे लोगों की मात हो गई है लीमन में पाच लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार डागनेक शक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉडर पर रूस के सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टारगेट के करी मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेनी ड्रोन का प्रहा युक्रेन ने ये वीडियो जारी किया है दावा किया जा रहा है कि कामिकाजे ड्रोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचाया गया है युक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्बर्ट वेइकल्स को तबाह करने का दावा किया है हथियारों की नई केप फेजी जा रही युक्रेन रूस के हमले में युक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके है अब इटालियन होविद्सर युक्रेन आने के लिए तयार है होविजर ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल युक्रेन के सैनिकों तक पहुँचाए जाएंगे जेपुरीजिया में 200 युक्रेनी सैनिकों की मौत की खबर है लेकिन युक्रेन का दावा है कि रूस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है युक्रेन का दावाहे कि जैपुरीजिया में युक्रेन ने रूस के एक सैन इठेकाने को तबाह कर दिया डोन अटैक में रूस के कई हत्यार भी नश्ट हो गए इस बीच रूस के रक्षा मंत्री ने ट्रेणिंग राउंड का दोरा किया है रूस का ये ट्रेडिंग ग्राउंड ने सैनिकों को युद्ध के लिए तैयार कर रहा है युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेजडेंट जेलेंस्की ने युद्ध में मरने वालों को श्रधान जली दी है दोनों देशों के अपने अपने दावे हैं ड्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलेरी को खत्म करने के मिशन पर हैं वोतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युक्रेन के सैनिक हिकानों को पूरी तरह से तबाह किया जा सके ताकि नेटो अगर युक्रेन को बारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है युरो रिपोर्ट टीवी 9 रातवंच बड़ी खबर इस वक्ष बाकमुत में युक्रेनी काउंटर उफेंसिव फेल हुआ है युक्रेन के ड्रोन अटाक को किया गया है नाकाम ड्रोन गन से लेस रूसी सेनिको का एक्षिन हुआ है, रूसी फोर्स का दावा है, कई उक्रेणी डोन्स इसमें तबा हुए है यूक्रेण के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आमी वैगनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजिन की बगावत पूरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरण से भी सब वाकिफ है लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजिन अचानक कहीं लापता हो गए, उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानक पोलेंड की बड़ी हलचल है आखर क्या है इसके कारण? देखिए इस रपोर्ट में 25 जून दो हजार तेज सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खोले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाव मोर्चा खोलना हथियार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजनी करना गुस्सा देखाना सब ने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संघर्ज का कारण बना 24 जून 2013 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत ये वीडियो पूरी दुनिया ने देखा था प्रिगोजिन के ओरडर के बाद वैगनार लड़ाकों ने पहले रोस्तों और फिर वोरोनिश पर कबज़ा कर लिया था ये रूसी सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच ये सीधा संघर्ज था लेकिन पाद जून आते आते बेलरूस की ब्रेजडन लुकाशेंकों के हस्तक शेप से समझाता हुआ और इसी तारीख से प्रिगोजिन को किसी ने नहीं देखा कावा है कि प्रिगोजिन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन ले ली है और सवाल बेलरूस में लगे वैगनार लडाकों के कैमप पर खड़े हो गए क्या प्रिगोजिन की बगावत और समझोता दिखावा है क्या रूस की न्यूक्लिय कॉलनी में वैगनार तैनाथ है क्या प्रिगोजिन ही न्यूक्लिय सेंटर को तयार कर रहे है सवाल बेलरूस में वैगनर लड़ाकों के लिए बनाए गए इन कैम्प से ही जन में हैं ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्प जिस जगा पर बनाय गया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की न्यूक्लिय साइट से महज 25 किलोमीटर दूर है यानि बेलरूस में वैगनर्स की कैम्प साइट ओसी पोविची के 25 किलो मीटर के दाएरे में ही रूस ने अपने न्यूक्लियर हत्यार तैनात किये है अलगी रूस इन हत्यारों को अपने नियंतरण में बताता है लेकिन वैगनर की तैनाती से संदेग गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत के बाद से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी न्यूक्लिया साइड को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हो इसलिए रूसी आर्बी और सीक्रिट एजेंट से प्रिगोजिन को खत्रे के आशंका किसी भी पक्षने नहीं जताए अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैगनर यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैगनर यूनिट तुरंट सक्रिया हो जाएगी वैगनर ग्रूप और उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लोकाशेंको को वैगनर ग्रूप और येवगनी प्रिगोजिन पर पूरा भरोसा है लेकिन सवाल ये है कि लोकाशेंको को प्रिगोजिन पर इतना भरोसा है क्यों रूस यूक्रेन जंग में न्यूक्लियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है लोकाशेंको के प्रिगोजिन पर भरोसे का कारण नेटो की हलचल ही है जो बता रही है कि रूस का न्यूक्लियर आक्शन जेपुरीजिया न्यूक्लियर प्लांट से नहीं होगा बलकि बेलारूस से होगा तो भी यूक्रेन के खिलाब नहीं बलकि नेटो के खिलाब और इस न्यूक्लियर सेंटर की कमान प्रिगोजिन के हाथ में होगी ताकि रूस पर जवाल पड़े होने से पहले संस्पेंस बना रहे और इसका प्रमाण है पॉल इंड बॉर्डर वीडियो जंग के बढ़ते द तैनात किये जा रहे हैं जिससे पता चलता है कि पॉलन पर वैगनार ग्रुप की बेलारूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब लिथुवानिया में नेटों की खास बैठक प्रस्तावित है कावे की तहद पॉलन की बारवी मेकेनाइस गए हैं इसका साफ मतलब है कि आने वाले दिनों में बेलारूस पारूद सेंटर होगा और वैगनार चीफ के अंडरग्राउंड होने का असली मक्जद इस पारूदी सेंटर को अक्टिव करना है ताकि लेथुआनिया में बैठक के बाद न्यूक्लियर आक्शन में रूस में तैनाद न्यूक्लियर वेपन पर प्रिगोजिन का कब्जा संभव है और राश्टिवादी प्रिगोजिन न्यूक्लियर वेपन इस्तमाल के लिए स्वतंत्र है ग्रणीती के जानकार भी इस आशंका से इंकार नहीं कर रहे हैं इसलिए 11-12 जुलाई को नेटों की बैठक के बाद वेगनार के लबादे में रूस का विनाशकारी आक्शन देखने को बल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वेगनर के डर से पोलैन ने बेलरूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेस कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के नूकलियर सेंटर के पास वेगनर ग्रूप का कैम्प हुना पोलिंड के लिए डर का मुख्य कारण है लेकिन फिलहाल किसी के पास कोई पुक्ता जानकारी नहीं है यानि प्रिगोजिन की पगावत, क्रेमलिन के खिलाब बयान, रोस्तोव और वोरोनिश पर कबजा, समझोता और फिर बेलरूस में शरण सब कुछ संदेह के ताइरे में है यहाँ तक की सबसे बड़ा सस्पेंस प्रिगोजिन के गाइब होने पर है क्या वाकिल प्रिगोजिन के सहारे, नियू किये संधार का ब्लैन तयार कर दिया है यूरो रिपोर्ट, टीवी नाइन, भारत रूस ने मार गिराया सुखोई 25 लडाकु विमान, बड़ी जानकारी आ रही है यूकरेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूकरेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्षा मंत्राले की प्रवक्ता का इदावा है रूसी एर डिफेंस ने यूकरेनी हमला नाकाम किया है इकी सिमास रॉकेट इंटरसेप्ट हुए है तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूकरेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 वा दिन है और इस मौके पर यूकरेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आईलाइन का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्रधांज्री अर्पित की 500 दिन पूरे होने पर जेलंस्की ने कहा है कि यूकरेन ने उमीद नहीं छोड़ी बलकि इरादा क्रीमिया को आजाद कराने का है लेकिन यूद के 500 दिन पेंटेगन ने काया है कि यूकरेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी निराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूकरेन से मदद का हाथ खीट सकता है यूद में यूकरेन का इतने दिनों तक ठीके रहना ही अपने आप में एक बड़ी बात है। युक्रेन, नेटो और अमेरिकी खेमे के देशों से बिलने वाले सहयों की बतौलत भी जंग रदा है। जिस युद्ध को एक हफ़ते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके हैं। युद्ध के 500 दिन जिलन्सकी ने युक्रेन के विजय और सहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दोरा किया। एक नाव पर सवार होकर जिलन्सकी स्नेक आलेंड पहुंचे। स्नेक आलेंड पर जेलंस्की ने युक्रेन का जंडा फैराया और शुपकाम ना आये थी स्नेक आलेंड पर पहुँचे जेलंस्की ने शहीदों के समारक पर होल अर्पित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा स्नेक आलन्ड युक्रेन की विजय का प्रतीक बन गया है स्नेक आलन्ड पर रूस की नेवी ने 24 फरवरी 2022 को हमला किया कुछी घंटो बाद रूस ने इस पर कप्जा कर लिया रूस ने युक्रेनी नेवी के सैनिको को सरेंडर करने के लिए कहा युक्रेन के सैनिकों ने रूस को रेडियो पर कहा भाड में जाओ। युक्रेनी सैनिकों का ये संदेश दुनिया भर में वाइरल हो गया। युक्रेन के सैनिकों को रूस ने बंधक बना लिया। जून 2022 में युक्रेन ने स्नेक आइलन्ड को फिर जीत लिया। इसलिए जिल तोगिन अमेरिका ने इस मौके पर जो कहा है उसके माइने एहम है। पेंटेगन ने कहा है कि काउंटर ओफिंसिप से उम्मीदों के मताबिक नतीजे नहीं मिले। युक्रेन हथियारों का सही इस्तेमाल नहीं कर पाया। हम ये निश्चित करना चाते हैं कि युक्रेन को आर्टिलरी की कमी ना हो। इसलिए युक्रेन को क्लस्टर बम दिये जा रहे है। युक्रेन आर्टिलरी का बड़ा हिस्सा काउंटर ओफिंसिव में गवाँ चुका है। अब अमेरिका के पास भी हत्यारों की कभी हो रही है और इसलिए पांसोवे दिन प्रतिपंधित हो चुके क्लस्टर बम भेजने पर मोहर लगा दी गए। यहां तीन दिनों से अमेरिका ड्रोन के जर्ये सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी है और ऐसा लग रहा है जैसे रूस अमेरिका को उकसाने की कोशिश कर रहा है तीनों दिनों हाथ से टल गए हैं और किसी भी देश को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन इसलसला आगे बढ़ा तो महायुदी की वज़ा भी बन सकता है तारीक 5 जुलाई 2023 जगह सीरिया अमेरिकी ड्रोन के सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी अमेरिका के आरोप के मताबिक रशिन फाइटर्स जान बूज का ड्रोन के सामने आये लेकिन हाथ सा टल गया और अ सीरिया पर नज़र रखने वाला अमेरिकी MQ-9 रीपर आस्मान में था तभी रूस की लड़ा को विमान ड्रोन के करीब आ गए रॉशन विमानों ने फ्लेर्स दागने शुरू कर दिये अमेरिकी Y.U. सिना के मताबिक रॉशन विमानों ने द्रोन के सामने विमान का आफ्टर बर्नर ओन कर दिया धुएं की वज़े से द्रोन का कैमरा कुछ देर के लिए तस्वीरे नहीं ले सका तारीक 7 जुलाई 2023 जगे सीरिया लगातार 30 दिन फिर वही हुआ लगातार 30 दिन आस्मान में फिर रॉशन फाइटर जेट्स अमेरिकी डोन्स के सामने आ गए अमेरिका की तमाम आपत्तियों को नजर अंदास करते हुए तीसरे दिन भी रॉशन पाइलेट में वही किया जो पिछले दो दिनों में किया गया था साथ जुलाई को फिर रॉशन फाइटर डोन के सामने आ गए सीरिया में अमेरिका के तीन MQ-9 रीपर डोन ओर रहे थे रॉशन फाइटर 18 बार डोन के करीब से गुजरा दो घंटे तक रूस का फाइटर जेट डोन के करीब मंडराता रहा दुनिया के दो ताकत्वर रेशों की प्लानिंग और आक्शन से अब ये यकीन होने लगा है कि युक्रेन युद्ध का दाइरा बहुत बड़ा हो सकता है पिछले सवा साल से जो आशंकाए हैं वो सच साबित हो सकती है तीन दिन से तनाव युक्रेन से बहुत दूर लेकिन ये इसलिए क्योंकि युक्रेन में अमेरिका की मौजूदगी सीधे तोर पर नहीं है लेकिन सीरिया में तो बाकाइदा अमेरिकी फॉज मौजूद है वहाँ मौजूद अमेरिकी सेना ही ड्रोन को अपरेट करती है और शायद इसलिए अमेरिका को चुनोती देने के लिए रूस ने सीरिया के आसमान को चुना है TV9 भारतवर्ष ने एक दिन पहले ही आपको बताया था कि सीरिया के एर स्पेस में वर्चस्व कायम करना अब रूस का सबसे बड़ा मकसद है रूस की सेना अब सीरिया में युद्धा भ्यास भी करेगी युद्धा भ्यास का मकसद सीरियन एर स्पेस पर कंट्रोल करना है रूस की Electronic Warfare Units युद्धा भ्यास में शामिल होगी लगातार तीन दिनों से अमेरिका और रूस सीरिया के आस्मान में आमने सामने है इसकी एक वजे नेटो की बैठक को भी माना जा रहा है लिधवानिया के विलिनियस में 11-12 जुलाई को होने वाली नेटो की बैठक में रूस के हमले के खिलाव युक्रेन की मदद और उसकी नेटो सदस्यता के मामले पर एहम चर्चा होगी रूस को इसकी जानकारी मिल चुकी है लेकिन पुतिन के गुस्से की वज़े एक और खबर भी है जिसके मताबिक नेटो की सेना अब युक्रेन की मदद के लिए सीधे तोर पर भी उतर सकती है आना जा रहा है केसी वज़े से सीरिया में रूस के पाइलिट्स अमेरिका के साथ-साथ फ्रांस के राफिल विमानों के सामने भी आ गए अमेरिका ये फ्रांस ने फिलहाल सबर से काम लिया है लेकिन रूस का ये उक्सावा एक बड़े महायुद्ध की शर्वाद भी करा सकता है क्योंकि अमेरिका भी रूस को जवाब देने की तैयारी युक्रेन युद्ध की शर्वाद से ही कर रहा है और इस बीच बारिश के दिनों में नदियों में बाढ आम बात है ये कुद्रत का विज्ञान है जिसमें पहाडों से पानी नदी में गिरकर बाढ के रूप में गंदगी को बहा ले जाने में मददगार होता है लेकिन इनसानों ने अपने मतलब के लिए कुद्रत से खिलवार किया और विज्ञान को चुनौती दी इसलिए खम्याजा भी इनसान को ही भुगतना पड़ रहा है पूरी दुनिया में बार इनसानों के लिए मुसीबत का कारण बन गई जादतर जगों पर अब नदियों में सेलाब नहीं बलकि शेहरों में सेलाब वाली नदिया वेने लगी है देखे वर्ल फ्लाड रिपोर्ट देखकर आप दंग रह जाएंगे लेकिन ये सच है ये बारिश के बाद आई हाहा कारी बार का कहर है जिसमें सबसे ज़्यादा देहलाने वाली तस्वीरे सामने आई हैं स्पेन से ये स्पेन का जारागोजा शहर है भारी पारिश के चलते स्पेन के जारागोजा के किनारे से बहने वाली नदी में पानी का स्तर इतना ज्यादा पढ़ गया कि पूरा शहर नदी की जद में आ गया आम लोग अपने काम से सरगों पर तो निकले लेकिन बाढ़ में घिर गई किसी ने सोचा भी नहीं था की सलक पर निकलने पर उन्हें इस बाढ़ का सामना करना पड़ेगा ना ही किसी ने कलपना की होगी कि उनके शहर की इमारते और सलक सब नदी में समा जाएंगे बार की इस तबाही को देखकर कोई भी दहल जाए बचने का कोई रास्ता ही नहीं बचा सड़के जलमग, रास्ते शेहर में बहती बार की तह में समा गए कार और दूसरे यातायात साधन बार के रास्ते में आए तिनके की तरह बहने लगे लेकिन ये हाल सिर्फ स्पेन का नहीं है ये उस चीन की तस्वीर है जो कुदरत से खिलवार करके प्रकृती को अपने हिसाब से चलाने का ख्वाप देखता है लेकिन कुदरत से दुश्मनी मोल लेने का मतलब है तबाही ये वही तबाही है जो भारी बारिश के बाद बाढ के रूप में दिख रही है वीडियो चौंकिंग के वानजोओ का है जहां अचानक बाढ आ गई जो जहां था वही रुक गया लेकिन सैलाप नहीं रुका दावे के तहद इस बाढ में कई घर तबाह हो गए आखडों में 15 लोगों की मौत और कई लोगों का लापता होना दर चो गया नमस्कार आप देख रहे हैं सुपर प्राइम टाइम मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन सुपर प्राइम टाइम की शुरुआत आज की बड़ी खबर के साथ 6 जुलाई की रात को क्रेमलिन में पुतिन ने राश्टिय सुरक्षा परिशद की आपात बैठक बुलाई है और इस बैठक में सुरक्षा परिशद के सभी सदस्ते शामिल नहीं किये गए बलकि वही लोग बुलाई गए जो स्थाई तौर पर परिशद के सदस्ते हैं यानिकी पुतिन के एकदम बरोसे मन सायोगी ही इस बैठक में शामिल हुए दो गंटे की बैठक के बाद रूस के पूरवी और पश्मी छोर पर बने दो एर बेस पर हल चले तेज हो गई है शुरू हो गई है चार न्यूकले बॉम्बस थे वहां से उडान भरी और एक आक्तिक की तरफ रवाना हो गए और इसकी बाद वशिंग्टिन से कीव का फोन की घंटिया बजने लगी वो तिन ने आखिर ऐसा क्या कदम उठाया क्यूं उठाया और आखिर क्या होने वाला है इस रिपोर्ट में समझे पॉलिंड में ऐसा परमाडू जाल बुना गया है जिससे महा सागर से महा विनाश का बवंडर कभी भी शुरू होने का खत्रा मन्रा रहा है महा विनाश के इस त्रिकोर ने ऐसे समीकरन बना दिये हैं कि धर्ती पर सबसे बड़े परमाडू हमले की आशंका बढ़ती जा रही है इस त्रिकोर में धर्ती के सबसे उपरी हिस्से पर व्यू रचना की है व्लादिमर पोतिन ने पोतिन ने ऐसा किया क्योंकि पॉलन की जमीन पर अमेरिका की हत्यार तैनात हो रहे हैं और बितन अंतरिक्ष से परमाडू हमले की तैयारी पूरी कर चुका है जून के आखरी दिनों में व्लादिमर पोतिन जब पश्चिम के खिलाफ अपनी परमाडू व्यू रचना कर रहे थे तो उनका सबसे बड़ा कदम था बेलरूस में एटम बम की तैनात ही पश्चिमी देशों की नजर इस मूव्मेंट पर गड़ी थी और जून के आखरी हफते में वेस्टन मीडिया ने रूस के उन परमाडू ठेकानों की सैटलाइट तस्वीरे भी जारी की जहां पोतिन के टैक्टिकल न्यूकलियर वेपन तैनात किये जा रहे इन सैटलाइट तस्वीरों के जारी होने के बाद 6 जुलाइ को बेलरूस के राष्टपती एलेक्सेंडर लुकाशेंको ने दुश्मनों को चेतावनी जारी कर दी हम प्रमाणू हत्यारों से किसी पर हमला नहीं कर रहे हैं यह आत्मरक्षा के लिए हमसे मत उल्चो और इन हत्यारों की वज़े से चिंता में ना पड़ो लेकिन बेलरूस पर आक्रमन किया तो जबाब बहुत घातक होगा अरूजय जब से न्यूक्लिर हत्यार तैनात हुए है उसके पड़ोसी देशों के मन में खौफ भर गया है 6 जुलाई को एलेक्जेंडर लुकाशेंको ने परमाणू हमले से जुड़ी परमाणू हत्यारों से जुड़ी चेतावनी जारी की थी और 7 जुलाई को ही नेटो ने एलान भी कर दिया नेटो प्रमोग जेन स्टोटनबर्ग ने कहा है कि 31 देशों का संगठन पोलिन में अपने हत्यार तैनात करने के लिए सहमत है और परमाणू तैनाती की प्रक्रिया जल्दी शुरू होगी पेलरूस में पोतिन की मोर्चे बंदी के बाद से ही पॉलिन ने परमाणू हत्यारों की मांग की थी पॉलिन सरकार ने कहा था कि वो नेटो परमाणू सहयोग संगठन कारिक्रम में भागीदार बनना चाहते हैं और उनकी जमीन पर परमाणू हत्यार तैनात किये जाए नेटों की परमाडू हत्यार तैनाती घोशना के बाद ही रूस ने विश्व विनाश के संकेत जारी कर दिये राश्टपती पोतिन ने रूस की राश्ट्रिये सुरक्षा परिशत की आपाद बैठक बुलाई इस बैठक में सुरक्षा परिशत के 27 सदस्य शामिल हुए बैठक में पोतिन ने परमाडू तैनाती पर एहम फैसले लिए इसी बैठक में पोतिन ने कहा कि रूस दुश्मनों के हर कदम से मकाबला करने के लिए तयार है साथ जुलाई को हुई इस आपाद बैठक में ही ये फैसला कर लिया गया कि नेटों के इस ऐलान का तुरन जवाब दिया जाएगा बैठक हत्म होते ही रूस ने अपने नुकलियर बॉमबर आक्टिक बेस के लिए रवाना कर दिये रूस के दो अलग-अलग एर बेस से चार नुकलियर बॉमबर ने उड़ान भरी इन बॉमबर पर पूरी क्षमदा के साथ परमालू मिजाईले तैनाथ है साथ जुलाई की रात दोनों विमान आक्टिक सर्कल में उतरे है पॉलन की इंटेलिजन्स रेपोर्ट है कि रूस ते दस अलग-अलग लास के नूउक्लियर बॉम्बर्स आक्तिक बेस पर तैनात कर दिये हैं इन सभी बॉम्बर्स पर नागासाकी, एरोशिमा पर गिरे बमों से 50 गोना ज्यादा क्षमता वाले वार हेट लगे हुए है रूस ने बहुत बड़ी रणनीती के तहट आक्तिक ख्षेत्र में अपने नूउक्लियर बॉम्बर्स को एक्टिवेट किया है रूस इस ख्षेत्र में सबसे बड़ा और सबसे मजबूत जंग बास है बाना जाता है कि आक्किक शित्र में रूस का मुकाबला नेटो देशों की सारी सेनाय भी नहीं कर सकती है. क्योंकि उसकी आख्तिक इंफ्रास्ट्रॉक्चर के सामने नेटो के सारे देश कमजोर है. और इधर एक रिपोर्ट आपको हम दिखाते हैं कुछ जानकारियां आपके साथ साज़ा करते हैं आगली हबर यह है कि ग्लोब पर दिख रहे हरे रंग के गोले आर्टिक में नेटो के मिलिटरी बेसिज हैं और लाल गोले रूस के मिलिटरी बेसिज हैं 2005 से रूस ने आर्टिक में सोवियत दौर के 10 से ज़ादा पुराने बेसिज अब तक एडवांस बना लिये हैं यहां एर डिफेंस को चक्मा देने वाली हाईपरसॉनिक न्यूक्लियर मिसाइल तैनात हैं ग्लोब पर नजर आ रहे हरे रंग के अंकर वाले निशान आर्टिक में नेटो देशों के नेवल बेस हैं और लाल रंग वाले अंकर के निशान रूस के नेवल बेस हैं रूस ने आर्टिक में पोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्टर और जहाजों पर खूब खर्च किया है बाद भी सबसे ज्यादा है और इसी तरह रूस की ग्राउंड फोर्स की बात करें तो वो भी सभी नेटो देशों से ज्यादा संख्या में आर्क्टिक में तैनात है आक्टिक बेश से रूस ने अपनी परमाडू वियो रचना तयार कर ली है आक्टिक सरकल में न्यूक्लियर तैनाती का मतलब है नेटों के कई देशों पर सीधा खत्रा खासतोर से नौडिक रीजन में आने वाले देश नौडिक समू में पाच देश हैं जो उत्तरी यूरोप के हैं पहला डेन्मार्क, दूसरा स्वीडन, तीसरा फिनलेंड, चौथा नौर्वे और पाचवा आइसलैंड स्वीडन को छोड़ दें तो बाकी चारो देश नेटों संगठन का हिस्सा है इन सभी देशों पर पोतिन की आक्टिक परमाडू तैनाती से सीधा खत्रा मनवराने लगा है 11-12 जुलाई को लिथुआनिया की राजधानी विलिनियस में नेटों की बैठक होने वाली है इस बैठक में रूस को घेरने की प्लैनिंग तयार की जाएगी उससे पहले ही रूस ने नेटों के चार नौडिक सदस्यों सहिद पाँचवे संभावित सदस्य स्वीटन के खिलाफ परमाडू घेरा बंदी कर दी है आशंका है कि जुलाई का महीना विश्व विनाश की चिंगारी भढ़काने वाला है योगि अमेरिका भी मान चुका है कि इसी महीने में पोतिन परमाडू हमले का ट्रिगर दबा सकते हैं इसलिए ब्रिटन ने भी खत्रा महसूस करते हुए अंतरिक्ष के परमाडू हमले का प्लैन तयार कर लिया है ब्रिटिन अंत्रिक से धर्ती पर आटमी हमले की तयारी कर रहा है। ब्रिटिन ने भी चीन की तरह लॉंग मार्च रॉकेट बनाने का कारिकरम शुरू कर दिया है। इस रॉकेट की मदद से ब्रिटिन न्यूक्लियर मिजाईल लॉंच करेगा। हलाकि चीन की तरह न्यूक्लियर अटैक करने के लिए ब्रिटिन को अभी हाइपरसॉनिक तकनीक हासिल करनी होगी। पूरा यूरोप एक जुट होकर रूस को खेरने और युद्ध हरानी की तयारी में जुटा है। यही फोतिन के क्रोध की वज़े है। अगर रूस के हमला तैए माना जा रहा है। यूरो रिपोट टीवी नाइन भारत वरश। इस्तिमाल करने पर बान लगा हुआ है। आप जानते हैं कि इस विसपोटक हत्यार पर प्रतिबंद खुद अमेरिका ने लगाया है। लेकिन आपको ये बता दे कि इसी विनाशत बं के इस्तिमाल से सुपर पावर ने 68 साल पहले एक मुल्क में तबाही मचाई थी। बीश एक ऐसा विनाशक जिसका इस्तिमाल युद्ध में नाजाएज है। एक ऐसा विसपोटक बं जिससे दुनिया के करीब सौ देशों ने बैन कर रखा है। एक ऐसा घातक हत्यार जिसके प्रहार भर से ही भीशर नरसंखार हो सकता है। अब उसी प्रलेंगकारी बं से युक्रेन तबाही मचाएगा। रूस की सरजमी को दहलाएगा। बांच सो दिनों से जारी रूस-युक्रेन बौर में संसनी मचाएगा। जी हाँ, युक्रेन को अमेरिका ने एक ऐसा हत्यार देने पर हामी भरी है जिस पर खोद अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया। और जानते हैं वो क्या है? क्लस्टर बंप जिसकी सप्लाई जल्धी युक्रेन को होने की संभावना जताई जा रही है क्योंकि काउंटर ओफिंस फेल होने के बाद युक्रेन ने अमेरिका पर युद्ध सामगरी भेजने का जबरदस्ट दबाव बनाया है। और जानते हैं युक्रेन की सिर्फ एक दिमांड है और वो है प्रतिबंधिट क्लस्टर बंप की खेव ऐसे में दावा ये भी किया जा रहा है कि युक्रेन के दबाव के चलते अमेरिका क्लस्टर बंप भेज सकता है। प्रेसिडेंट बाइडन क्लस्टर बंप की सप्लाई पर मोहर लगा सकते हैं। अगर युस अगर युक्रेनी सेना ने रूस पर क्लस्टर बम दागे तो फिर भीशन तबाही तैय है। ठीक वैसे ही जैसे पचास के दशक में पियतनाम बॉर में हुई थी। इसके कोल्ड बॉर की चपेट में आई और देखते ही देखते बॉर की चपेट में लाखों लोग आ गए। भीशन नर संगार हुआ क्योंकि इस जंग में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तिमाल किया था। वियतनाम बॉर ना ही किसी खरदाने और ना ही कुछ जताने के क्योंकि 1955 से 1975 के बीच वियतनाम युद्ध लड़ा गया। जिसे दूसरे इंडो चाइना वार के नाम से जाना जाता है। ये जंग वियतनाम के ही दो हिस्सों में लड़ी गई थी। पहला नौथ वियतनाम और दूसरा साउथ वियतनाम था। नौथ वियतनाम की मदद चीन और युएससार ने की। वही साउथ वियतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे। लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरिका सीधे जंग में कूद गिया और उसने नौथ वियतनाम के खिलाफ शुरू किया ओपरेशन रोलिंग थंडर। जिसका मतलब उत्तरी वियतनाम प से ताबर तोड बंबारी की गई। लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्तरी वियतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी। बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिका बॉखला गया और उसने मायू सेना के जरिये दक्षिलपूर एशिया के छोटे से देश लाउस पर बमों के बरसाथ ही कर दे। आप ये जानकर हैरान रहे जाएंगे कि अमेरिका ने 1964 से 1973 तक यानि पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की। इस दोरान हर 8 मिनट में एक क्लस्टर बम लाउस पर दागा गया। वही 9 वियतना में ही हर रोज करीब 15 करोर रुपे की लागत के बंबरसाए। अलाकी 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दबाव का सामना करना पड़ा। जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हट गया था। वहीं U.S से सार और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने दक्षणी वियतनाम के बड़े शेहर साइगोन पर कबशा कर लिया। इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समात हुआ था। लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी। क्योंकि वियतनाम वार में करीब 1. दशमलब 2 मिलियन लोगों की माथ हुई। तेर लाख से ज्यादा लोग खायल हुए। वही 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारें गए। वियतनाम में आज भी अमेरिकी क्लस्टर बम की तबाही के सबूत देखे जा सकते हैं। आज भी वियतनाम क्लस्टर के बारुदी मंजर से क्लस्टर बम का इस्तवाल किया है, जिसका असर भी गहरा पड़ा है। ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर बम देने का दबाव बनाया, रिजडेंट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी देती। अलाकि ये क्रेम्लिन के लिए उकसावी की कारवाई है आखिर क्यों ये भी जान लीजिए। और इसकी चपेट में आए इनसान भी बेमौत मारे जाते हैं। इस विनाशक बम को फाइटर जेट या फिर ड्रोन के जरीए दागा जा सकता है। और इतना ही नहीं क्लस्टर बम को जमीन से भी फाइर किया जा सकता है। ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं क्योंकि मुखे बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निर्धारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुंचाते हैं। और यहीं वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तमाल करने पर पाबंदी लगाई गई। और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तमाल पर बैन लगा हुआ है। बावजुद इसके कई देशों पर युद्ध के दोरान इसके इस्तमाल के आरोप लगते रहे हैं। इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके हैं। अगर रूस पर किसी भी तरह की आँचाई तो पलक जपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे। और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया। लेकिन रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बाक्ष। रही है जब नेटो यूकरेन के लिए कई बड़े ऐलान कर सकती है। बारत जुलाई की डेडलाइन फिक्स है। अब तक प्रहार की रफ्तार यूही रहने वाली है। रशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है। सेना के कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लियर मेसेज है। बारत जुलाई तक यूकरेन को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाने का ओर्डर है। रूस की स्पेशल मिशन के बाद यूकरेन का काउंटर ओफिन्स जगा जगा नाकाम हो रहा है। वार्जोन से आ रही तस्वीरों और आकड़ों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार तिन यूकरेन के लिए बेहत भारी रहने वाले हैं। सेपुरीजिया में हमला, 200 सैनिकों की मौत। सेपुरीजिया के भीशन जग में एक बार फिर रूस यूकरेन पर भारी पड़ा है। लेटिस रिपोर्ट के बताविक यहां युक्रेन के सैनिकों के हमले का मुह तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने धथियारों समेथ युक्रेन के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेन का एक S.U.25 लड़ा को विमान क्रैश हो गया एक बिटिश आर्टिलरी गन एक M.S.T.A.P. होविट से सिस्टम नष्ट कर दिया गया क्रेमनिया में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहां रशन सेना के टार्गेट पर युक्रेनी फोर्स का कैम था यहां जंगल में छिपे युक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ पाकमत को वापस हासिर करने की कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अप ड्रोन गन से लैसे और युकरेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सूमी पर रूस का ताबर तोड़ प्रहार जारी है सूमी के दस इलाकों पर गोला बारी की गई रूस के सैनिकों ने सूमी में 111 गोले दागे है पेलकरोट में एक बार फिर धमाकों की आवाज सुनी गई पेलकरोट के गवर्नर के मताबिक शेहर में कई जिगों पर गोला पारी की गई रूस की काम्याबियों के पीछे अमेरकी एजनसी ने युकरेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेर्की एजेंसी के मताबिक तीन इलाकों में युक्रेन का काउंटर ओफिंस काम्याब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से दक्षन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजैलो और ड्रोन से हमला किया है जेपुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग जॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान गवाई है लीमन में छे लोगों की मात हो गई है लीमन में पाच लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार दागने की शक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉर्डर परूस के सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टार्गेट के करीब मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेनी ड्रोन का प्रहा युक्रेन ने ये वीडियो जारी किया है देखिए रात के अंधेरे में कैसे युक्रेन का ड्रोन चुन-चुन कर रशन सैनिकों का शिकार कर रहा है रात के वक्त आराम कर रहे सैनिक जहां बे दिखे वहां ड्रोन से ग्रेनेट ड्रॉप किया गया युक्रेन की सेना ने एक और वीडियो जारी किया है तावा किया जा रहा है कि कामिकाजे डोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाया गया है युक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्बर्ट वेहिकल्स को तबाह करने का दावा किया है हत्यारों की नई खेप फेजी जा रही युक्रेन रूस के हमले में युक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके है अब इटालियन होविद्जर युक्रेन आने के लिए तयार है होविद्जर ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल्द युक्रेन के सैनिको तक पहुचाए जाएंगे जेपुरीजिया में 200 युक्रेनी सैनिको की मौत की खबर है लेकिन युक्रेन का दावा है कि रूस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है युक्रेन का दावा है कि जेपुरीजिया में युक्रेन ने रूस के एक सैने ठेकाने को तबाह कर दिया ट्रोन अटैक में रूस के कई हत्यार भी नश्ट हो गए इस बीच रूस के रक्षा मंत्री ने ट्रेणिंग घ्राउंड का दॉरा किया है रूस का ये ट्रेणिंग राउंड नय सेनिकों को युद्ध के लिए तैयार कर रहा है युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेजडेंट जेलेंस्की ने युद्ध में मरने वालों को श्रधान जली दी है दोनों देशों के अपने अपने दावे हैं द्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलेरी को ख़त्म करने के मिशन पर हैं मुतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युकरेन के सैने ठेकानों को पूरी तरह से तबाह किया जा सके ताकि नेटो अगर युकरेन को बारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है यूरो रिपोर्ट, TV9, भारतवर्श बड़ी खबर इस वक्त बाकमुत में युक्रेनी काउंटर ओफेंसिव फेल हुआ है युक्रेन के ड्रोन्स अटाक को किया गया है नकाम ड्रोन गन से लेस रूसी सैनिको का अक्शन हुआ है, रूसी फोर्स का दावा है कई यूक्रेनी डोन्स इसमें तबाह हुए हैं यूक्रेन के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आमी वागनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजन की बगावत पूरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरण से भी सब वाकिफ हैं लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजन अचानक कहीं लापता हो गए उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानस पॉलेंड की बड़ी हलचल है आखर क्या है इसके कारण देखिए इस रिपोर्ट में 25 जून दोहजार थेज सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खोले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाब मोर्चा खोलना हत्यार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजनी करना गुस्सा देखाना सब ने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संघर्ज का कारण बना 24 जून 2013 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत ये वीडियो पूरी दुनिया ने देखा था सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच ये सीधा संघर्ज था लेकिन 5 जून आते आते बेलरूस की ब्रेजडन लुकाशेंको के हस्तक शेप से समझाता हुआ और इसी तारीक से प्रिगोजन को किसी ने नहीं देखा तावाहे कि प्रिगोजन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन ले ली है और सवाल बेलरूस में लगे वैगनार लडाकों के कैम पर खड़े हो गए क्या प्रिगोजन की बगावत और समझाता दिखावा है क्या रूस की न्यूक्लिय कॉलनी में वैगनार तैनात है? क्या प्रिगोजिन ही न्यूक्लिय सेंटर को तयार कर रहे है? सवाल बेलारूस में वैगनार लड़ाकों के लिए बनाए गए इन कैम्प से ही जन्मे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्प जिस जगा पर बनाया गया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की न्यूक्लिय साइट से महज 25 किलोमीटर दूर है यानि बेलरूस में वैगनार्स की कैम्प साइट ओसी पोविची के 25 किलोमीटर के दायरे में ही रूस ने अपने न्यूक्लियर हत्यार तैनात किये है अलगी रूस इन हत्यारों को अपने नियंतरन में बताता है लेकिन वैगनार की तैनाती से संदेग गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत के बाद से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी न्यूक्लिया साइट को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हो इसलिए रूसी आर्बी और सीक्रिट एजेंट से प्रिगोजिन को खत्रे की आशंका किसी भी पक्षने नहीं जताए अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैगनर यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैगनर यूनिट तुरंट सक्रिया हो जाएगी वैगनर ग्रूप और उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लोकशेंको को वैगनर ग्रूप और येवगनी प्रिगोजिन पर पूरा भरोसा है लेकिन सवाल ये है किलोकशेंको को प्रिगोजिन पर इतना भरोसा है क्यों रूस यूक्रेन जंग में न्यूक्लियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है जेरन पीपी एक प्राइमरी न्यूक्लियर सेंटर है लेकिन नेटो की हलचल बता रही है कि प्रिगोजिन को लेकर उठ रहे सवाल बिलकुल सही दिशा में है सेंटर बेलरूस हो सकता है और इस न्यूक्लियर सेंटर की कमान प्रिगोजिन की हाथ में होगी ताकि रूस पर सवाल पढ़े होने से पहले संस्पेंस बना रहे और इसका प्रमाण है पॉलेंड बॉडर वीडियो जंग के बढ़ते दायरे का प्रमाण है और दायरा बढ़ा है बेलारूस में हुई रूस के न्यूक्लियर हत्यारों की तैनाती से अलगी तैनाती जुलाई से पहले ही हो चुकी थी लेकिन अभी हलचल ज्याता है टैंक, सैनिक, बेलारूस सीवा पर तैनात किये जा रहे हैं जिससे पता चलता है कि पॉलेंड पर वैगनार ग्रप की बेलारूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब लिथुवानिया में नेटों की खास बैठक प्रस्तावित है कावे की तहद पॉलेंड की बारवी मेकेनाइस डिविजन की हलचल बढ़ी है पॉलेंड की इसी डिविजन ने ओपरेशन की घोशना कर दी है कारवाई की तहद बॉडर पर एक हजार सैनिकों की तैनाती की जा रही है वही 200 यूनिट मिलिटरी एक्विपमेंस भी बेलरूस बाडर पर पहुँच गए है इसका साफ मतलब है कि आने वाले दिनों में बेलरूस बारूद सेंटर होगा और वैगनार चीफ के अंडरग्राउंड होने का असली मकजद इस पारूदी सेंटर को अक्टिव करना है ताकि लेथुआनिया में बैठक के बाद न्यूक्लियर आक्शन में बेलरूस को रूस की ढाल के रूप में इस्तिमाल किया जा सके और ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि वैगनार ग्रूप का रूसी आर्मी से अनुबंध खत्म हो चुका है बैलरूस ने वैगनार को शरन दी है लेकिन अनुबंध नहीं है बैलरूस में तैनाद न्यूक्लियर वेपन पर प्रिगोजिन का कबजा संभव है और राष्ट वादी प्रिगोजिन न्यूक्लियर वेपन इस्तमाल के लिए स्वतंत्र है ग्रणीती के जानकार भी इस आशंका से इंकार नहीं कर रहे है इसलिए 11-12 जुलाई को नेटो की बैठक के बाद वेगनार के लबादे में रूस का विनाशकारी आक्शन देखने को बल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वेगनर के डर से पोलान में बेलरूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेस कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के न्यूक्लियर सेंटर के पास वेगनर ग्रूप का कैम्प कुना पोलिंज के लिए जर का मुक्ष कारण है लेकिन फिलहाल किसी के पास पुछ पुक्ता जानकारी नहीं है यानि फ्रिगोजिन की पगावत क्रेम्लिन के खिलाफ बयान रोस्तोव और वोरोनिश पर कबजा, समझोता और फिर बेलरूस में शरत सब कुछ संदेह के तायरे में है यहाँ तक की सबसे बड़ा सस्पेंस फ्रिगोजिन के गायद होने पर है क्या वाकिल प्रिगोजिन के सहारे न्यूपिये संखार का प्लैन तयार कर दिया है यूरो रिपोर्ट पीवी नाइन भारत रूस में मार गिराया सुखोई 25 लडाकु विमान बड़ी जानकारी आ रही है यूकरेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूकरेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्षा मंत्राले की प्रवक्ता का इदावा है रूसी एर डिफेंस ने यूकरेमी हमला नाकाम किया है इकीस हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट हुए है तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूकरेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 वा दिन है और इस मौके पर यूकरेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आइलाइन का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्रधांजली अरपित की 500 दिन पूरे होने पर जेलंस्की ने कहा है कि यूकरेन ने उमीद नहीं छोड़ी बलकि इरादा क्रीमिया को आजाद कराने का है लेकिन यूद के 500 दिन पेंटेगन ने कहा है कि यूकरेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी निराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूकरेन से मदद का हाथ खीट सकता है यूद में यूकरेन का इतने दिनों तक ठीके रहना ही अपने आप में एक बड़ी बात है यूकरेन नेटो और अमेरिकी खेमे के देशों से बिलने वाले सहयों की बदौलत ही जंग लर रहा है जिस युद्ध को एक हफ़ते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके युद्ध के 500 वे दिन जेलन्सकी ने यूकरेन के विजय और सहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दौरा किया एक नाव पर सवार होकर जेलन्सकी स्नेक आलेंड पहुंचे स्नेक आलेंड पर जेलन्सकी ने युकरेन का जंडा फैराया और शुपकाम ना एती स्नेक आलेंड पर पहुंचे जेलन्सकी ने शहीदों के समारक पर भोल अरपित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा सिलन्सकी ने ब्लैक्सी में शहीदों की याद में भूल भी अर्पित किये स्नेक आलेंड युक्रेन की विजय का प्रतीक बन गया है स्नेक आलेंड पर रूस की नेवी ने 24 फरवरी 2022 को हमला किया कुछी घंटो बाद रूस ने इस पर कप्जा कर लिया रूस ने युक्रेनी नेवी के सैनिको को सरेंडर करने के लिए कहा युक्रेन के सैनिको ने रूस को रेडियो पर कहा भाड में जाओ युक्रेनी सैनिको का ये संदेश दुनिया भर में वाइरल हो गया युक्रेन के सैनिको को रूस ने बंधक बना लिया जून 2022 में युक्रेन ने स्नेक आइलन्ड को फिर जीत लिया इसलिए जिलेंस की युक्रेन की विज़े के प्रतीक बन चुके टापू पर पहुंचे और राष्ट्र के नाम संदेश जारी किया जुद्ध के भले ही 500 दिन पूरे हो चुके हो और नेटों की मदद के भी लगभग इतने ही दिन पूरे हो चुके हैं लेकिन अमेरिका ने इस मौके पर जो कहा है उसके माइने एहन है पेंटेगन ने कहा है कि काउंटर ओफिंसिव से उमीदों के मताबिक नतीजे नहीं मिले युक्रेन हथियारों का सही इस्तेबाल नहीं कर पाया हम ये निश्चित करना चाहते हैं कि युक्रेन को आर्टिलरी की कमी ना हो इसलिए युक्रेन को क्लस्टर बम दिये जा रहे है युक्रेन आर्टिलरी का बड़ा हिस्सा काउंटर ओफिंसिव में गवा चुका है अब अमेरिका के पास भी हत्यारों की कमी हो रही है और इसलिए पांसोवे दिन प्रतिपंधित हो चुके कलस्टर बम भेजने पर मोहर लगा दी गए युरो रिपोर्ट्स तीवी नाइन भारत कर्ष युक्रेन की जमीन को अमेरिकी हत्यारों का खात्म और सीरिया के आसमान में ड्रोन का सामना पिशले तीन दिनों से जो हो रहा है उससे पुतिन की इसी रणीती का एसास हो रहा है अमेरिका को डारेक्ली चैलेंज करने के लिए पुतिन ने सीरिया को चुना है यहां तीन दिनों से अमेरिका ड्रोन के जरिये सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी है और ऐसा लग रहा है जैसे रूस अमेरिका को उकसाने की कोशिश कर रहा है तीनों दिनों हाथ से टल गए हैं और किसी भी देश को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन इस सिलसला आगे बढ़ा तो महायुदी की वज़ा भी बन सकता है टारीख 5 जुलाई 2023 जगह सीरिया अमेरिकी ड्रोन के सामने रशन फाइटर जेट्स ने उड़ान भरी अमेरिका के आरोप के मताबिक रशन फाइटर्स जान बूज का ड्रोन के सामने आ हैं लेकिन हाथ सा टल गया और अमेरिका के ड्रोन सुरकशित रहे तारीख 6 जुलाई 2023 सीरिया पर नज़र रखने वाला अमेरिकी MQ-9 रीपर आस्मान में था तभी रूस की लड़ा को विमान ड्रोन के करीब आ गए रॉशन विमानों ने फ्लेर्स दागने शुरू कर दिये अमेरिकी वायू सेना के मताबिक रॉशन विमानों ने ड्रोन के सामने विमान का आफ्टर वर्नर ओन कर दिया धुएं की वज़े से ड्रोन का कैमरा कुछ देर के लिए तस्वीरे नहीं ले सका तारीख 7 जुलाई 2023 जगे सीरिया लगातार 30 दिन फिर वही हुआ लगातार 30 दिन आस्मान में फिर रॉशन फाइटर जेट्स अमेरिकी ड्रोन्स के सामने आ गए अमेरिका की तमाम आपत्यों को नजर अंदास करते हुए तीसरे दिन भी रॉशन पाइलेट में वही किया जो पिछले दो दिनों में किया गया था साथ जुलाई को फिर रॉशन फाइटर ड्रोन के सामने आ गए सीरिया में अमेरिका के तीन MQ-9 रीपर ड्रोन ओर रहे थे रॉशन फाइटर 18 बार ड्रोन के करीब से गुजरा दो घंटे तक रूस का फाइटर जेट ड्रोन के करीब मंडराता रहा दुनिया के दो ताकत्वर रेशों की प्लानिंग और आक्शन से अब ये यकीन होने लगा है कि युक्रेन युद्ध का दाइरा बहुत बड़ा हो सकता है पिछले सवा साल से जो आशंकाए हैं वो सच साबित हो सकती है तीन दिन से तनाव युक्रेन से बहुत दूर लेकिन ये इसलिए क्योंकि युक्रेन में अमेरिका की मौजूदगी सीधे तोर पर नहीं है लेकिन सीरिया में तो बाकाइदा अमेरिकी फॉज मौजूद है वहां मौजूद अमेरिकी सेना ही ड्रोन को अपरेट करती है और शायद इसलिए अमेरिका को चुनोती देने के लिए रूस ने सीरिया के आसमान को चुना है तीवी नाइन भारतवर्ष ने एक दिन पहले ही आपको बताया था कि सीरिया के एर स्पेस में वर्चस्फ कायम करना अब रूस का सबसे बड़ा मकसद रूस की सेना अब सीरिया में युद्धा भ्यास भी करेगी युद्धा भ्यास का मक्सद सीरियन एर स्पेस पर कंट्रोल करना है रूस की electronic warfare units युद्धा भ्यास में शामिल होगी लगातार तीन दिनों से अमेरिका और रूस सीरिया के आस्मान में आमने सामने है इसकी एक वजे नेटो की बैठक को भी माना जा रहा है लिधवानिया के विलिनियस में 11-12 जुलाई को होने वाली नेटो की बैठक में रूस के हमले के खिलाव युक्रेन की मदद और उसकी नेटो सदस्यता के मामले पर एहम चर्चा होगी रूस को इसकी जानकारी मिल चुकी है लेकिन पोतिन के गुस्से की वज़े एक और खबर भी है जिसके मताबिक नेटो की सेना अब युक्रेन की मदद के लिए सीधे तोर पर भी उतर सकती है आना जा रहा है केसी वज़े से सीरिया में रूस के पाइलिट्स अमेरिका के साथ साथ फ्रांस के राफल विमानों के सामने भी आ गए अमेरिका या फ्रांस ने फिलहाल सबर से काम लिया है लेकिन रूस का ये उक्सावा एक बड़े महा युद्ध की शिर्वात भी करा सकता है क्योंकि अमेरिका भी रूस को जवाब देने की तैयारी युक्रेन युद्ध की शिर्वात से ही कर रहा है येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत परश और इस बीच बारिश के दिनों में नदियों में बाड आम बात है ये कुद्रत का विज्ञान है जिसमें पहाडों से पानी नदी में गिर कर बाड के रूप में गंदगी को बहा ले जाने में मददगार होता है लेकिन इनसानों ने अपने मतलब के लिए कुद्रत से खिलवार किया और विज्ञान को चुनौती दी इसलिए खम्याजा भी इनसान को ही भुगतना पड़ रहा है पूरी दुनिया में बार इनसानों के लिए मुसीबत का कारण बन गई ज्यादतर जगों पर अब नदियों में सेलाब नहीं बलकि शहरों में सेलाब वाली नदिया वेने लगी है देखे वर्ल फ्लड रिपोर्ट गुद्रत का कहर बारिश के बाद सेलाब का बवंडर दुनिया के ज्यादातर देशों के अलग-अलग हिस्सों में इस वक्त तकरीबन एक जैसे ही हाला थे कहीं नदियों में आई सेलाब ने हाहकार मचा रखा है तो कहीं शहर की सड़कों पर सेलाब के साथ नदिया बै रही है देखकर आप दंग रह जाएंगे लेकिन ये सच है ये बारिश के बाद आई हाहकारी बार का कहर है जिसमें सबसे ज्यादा देहलाने वाली तस्वीरे सामने आई हैं स्पेन से ये स्पेन का जारगोजा शहर है भारी पारिश के चलते स्पेन के जारवगोजा के किनारे से बहने वाली नदी में पानी का स्तर इतना ज्यादा पढ़ गया कि पूरा शहर नदी की जद में आ गया आम लोग अपने काम से सर्गों पर तो निकले लेकिन बाड में घिर गए किसी ने सोचा भी नहीं था कि सर्ग पर निकलने पर उन्हें इस बाड का सामना करना पड़ेगा ना ही किसी ने कलपना की होगी कि उनके शहर की इमारते और सर्ग सब नदी में समा जाएंगी बाड की इस तबाही को देखकर कोई भी दहल जाएंगी बचने का कोई रास्ता ही नहीं बचा सड़के जलमग्ण रास्ते शहर में बहती बाड की तेह में समा गए कार और दूसरे यातायात साधन बाड के रास्ते में आएंगी तिनके की तरह बहने लगे लेकिन ये हाल सिर्फ स्पेन का नहीं है ये उस चीन की तस्वीर है जो कुदरत से खिलवार करके प्रकृती को अपने हिसाब से चलाने का ख्वाप देखता है लेकिन कुदरत से दुश्मनी मोल लेने का मतलब है तबाही ये वही तबाही है जो भारी बारिश के बाद बाढ के रूप में दिख रही है वीडियो चौंकिंग के वान जोओ का है जहां अचानक बाढ आ गई जो जहां था वही रुक गया लेकिन सैलाप नहीं रुका दावे के तहद इस बाढ में कई घर तबाह हो गए आकडों में 15 लोगों की मौत और कई लोगों का लापता होना दर्चो गया नमस्कार आप देख रहे हैं सुपर प्राइम टाइम मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन सुपर प्राइम टाइम की शुरुआत आज की बड़ी खबर के साथ 6 जुलाई की रात को क्रेमलिन में पुतिन ने राश्टिय सुरक्षा परिशद की आपात बैटक बुलाई है और इस बैटक में सुरक्षा परिशद के सभी सदस से शामिल नहीं किये गए बलकि वही लोग बुलाई गए जो स्थाई तौर पर परिशद के सदस से हैं याने की पुतिन के एकदम बरोसे मन सायोगी ही इस बैटक में शामिल हुए दो घंटे की बैटके बाद रूस के पूरवी और पश्मी छोर पर बने दो एर बेस पर हल चले तेज हो गई है शुरू हो गई है चार न्यूकले बॉम्बस थे वहां से उडान भरी और एक आग्तिक की तरफ रवाना हो गए और इसकी बाद वशिंग्टिन से कीव का फोन की घंटिया बजने लगी वो तिन ने आखिर ऐसा क्या कदम उठाया क्यूं उठाया और आखिर क्या होने वाला है इस रिपोर्ट में समझे पॉलिंड में ऐसा परमाडू जाल बुना गया है जिससे महा सागर से महा विनाश का बवंडर कभी भी शुरू होने का खत्रा मन्रा रहा है महा विनाश के इस त्रिकोर ने ऐसे समीकरन बना दिये हैं कि धर्ती पर सबसे बड़े परमाडू हमले की आशंका बढ़ती जा रही है इस त्रिकोर में धर्ती के सबसे उपरी हिस्से पर व्यू रचना की है व्लादिमर पोतिन ने पोतिन ने ऐसा किया क्योंकि पॉलन की जमीन पर अमेरिका की हत्यार तैनात हो रहे हैं और बिटन अंतरिक्ष से परमाडू हमले की तैयारी पूरी कर चुका है जून के आखरी दिनों में व्लादिमर पोतिन जब पश्चिम के खिलाफ अपनी परमाडू व्यू रचना कर रहे थे तो उनका सबसे बड़ा कदम था बेलरूस में एटम बम की तैनात ही पश्चिमी देशों की नजर इस मूव्मेंट पर गड़ी थी और जून के आखरी हफते में वेस्टन मीडिया ने रूस के उन परमाडू ठेकानों की सैटलाइट तस्वीरे भी जारी की जहां पोतिन के टैक्टिकल न्यूकलियर वेपन तैनात किये जा रहे इन सैटलाइट तस्वीरों के जारी होने के बाद 6 जुलाई को वेलरूस के राष्टपती एलेक्सेंडर लुकाशेंको ने दुश्मनों को चेतावनी जारी कर दी हम प्रमाणू हत्यारों से किसी पर हमला नहीं कर रहे हैं यह आत्मरक्षा के लिए हैं हमसे मत उल्चो और इन हत्यारों की वज़े से चिंता में ना पड़ो लेकिन बेलरूस पर आक्रमन किया तो जबाब बहुत घातक होगा अरूजय जब से न्यूकलिर हत्यार तैनात हुए है उसके बड़ोसी देशों के मन में खौफ भर गया है 6 जुलाई को एलेक्जेंडर लुकाशेंको ने परमाणू हमले से जुड़ी परमाणू हत्यारों से जुड़ी चेतावनी जारी की थी और 7 जुलाई को ही नेटो ने एलान भी कर दिया नेटो प्रमोग जेन स्टोटनबर्ग ने कहा है कि 31 देशों का संगठन पोलिन में अपने हत्यार तैनात करने के लिए सहमत है और परमाणू तैनाती की प्रक्रिया जल्दी शुरू होगी पेलरूस में पोतिन की मोरचे बंदी के बाद से ही पॉलड ने परमाणू हत्यारों की मांग की थी पॉलड सरकार ने कहा था कि वो नेटो परमाणू सहयोक संगठन कारिक्रम में भागीदार बनना चाहते हैं और उनकी जमीन पर परमाणू हत्यार तैनात किये जाए नेटों की परमाडू हत्यार तैनाती घोशना के बाद ही रूस ने विश्व विनाश के संकेत जारी कर दिये राश्टपती पोतिन ने रूस की राश्ट्रिये सुरक्षा परिशत की आपाद बैठक बुलाई इस बैठक में सुरक्षा परिशत के 27 सदस्य शामिल हुए बैठक में पोतिन ने परमाडू तैनाती पर एहम फैसले लिए इसी बैठक में पोतिन ने कहा कि रूस दुश्मनों के हर कदम से मकाबला करने के लिए तयार है रशिन फेडरेशन के लिए समस्या खड़ी करने वाले देश कभी सफल नहीं होंगे उनकी हर रणीती नाकाम होगी साथ जुलाई को हुई इस आपाद बैठक में ही ये फैसला कर लिया गया कि नेटों के इस ऐलान का तुरन जवाब दिया जाएगा बैठक हत्म होते ही रूस ने अपने न्यूकलियर बॉमबर आक्टिक बेस के लिए रवाना कर दिये रूस के दो अलग-अलग एयर बेस से चार न्यूकलियर बॉमबर्स ने उडान भरी इन बॉमबर्स पर पूरी क्षमदा के साथ परमारू मिजायले तैनात है साथ जुलाई की रात दोनों विमान आक्टिक सरकल में उतरे हैं पॉलन की इंटिलिजन्स रिपोर्ट है कि रूस ने दस अलग-अलग लास के न्यूकलियर बॉमबर्स आक्टिक बेस पर तैनात कर दिये हैं इन सभी बॉमबर्स पर नागासा की एरोशिमा पर गिरे बमों से 50 गोना ज्यादा क्षमदा वाले वार हेड लगे हुए रूस ने बहुत बड़ी रणीती के तहट आक्टिक खेतर में अपने न्यूकलियर बॉमबर्स को एक्टिवेट किया है रूस इस खेतर में सबसे बड़ा और सबसे मजबूत जंग बास है बाना जाता है कि आक्टिक खेतर में रूस का मुकाबला नेटो देशों की सारी सेनाइ भी नहीं कर सकती है क्योंकि उसकी आक्टिक इंफ्रास्ट्रक्ट्चर के सामने नेटो के सारे देश कमज़ूर है और इधर एक रिपोर्ट आपको हम दिखाते हैं कुछ जानकारियां आपके साथ साज़ा करते हैं आगली खावर यह है कि ग्लोब पर दिख रहे हरे रंग के गोले आर्टिक में नेटो के मिलिटरी बेसिज हैं और लाल गोले रूस के मिलिटरी बेसिज हैं 2005 से रूस ने आर्टिक में सोवियत दौर के 10 से ज़ादा पुराने बेसिज अब तक एडवांस बना लिये हैं यहां एर डिफेंस को चक्मा देने वाली हाईपरसॉनिक न्यूक्लियर मिसाइल तैनात हैं ग्लोब पर नजर आ रहे हरे रंग के अंकर वाले निशान आर्टिक में नेटो देशों के नेवल बेस हैं और लाल रंग वाले अंकर के निशान रूस के नेवल बेस हैं रूस ने आर्टिक में पोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्टर और जहाजों पर खूब खर्च किया है द्रवाद वी सबसे ज्यादा है और इसी तरह रूस की ग्राूंड फोर्ड की बात करें तो वो भी सब ही नेटो दिशों से ज्यादा संख्या में आर्क्टिक में तैनात है अ कि कि आक्टिक स्वीडन को छोड़ दें तो बाकी चारो देश नेटो संगठन का हिस्सा है इन सभी देशों पर पोतिन की आक्टिक परमाडू तैनाती से सीधा खत्रा मनवराने लगा है 11-12 जुलाई को लिथुआनिया की राजधानी विलिनियस में नेटो की बैठक होने वाली है इस बैठक में रूस को घेरने की प्लैनिंग तैयार की जाएगी उससे पहले ही रूस ने नेटो के चार नौडिक सदस्यों सहित पांचवे संभावित सदस्य स्वीडन के खिलाफ प लिश्व विनाश की चिंगारी भढ़काने वाला है योग कि अमेरिका भी मान चुका है कि इसी बहिने में पोतिन परमाडू हमले का ट्रिगर दबा सकते हैं इसी लिए ब्रितन ने भी खत्रा मेहसूस करते हुए अंतरिक्ष के परमाडू हमले का प्लैन तयार कर लिया है ब प्रिटन को अभी हाइपरसॉनिक तक्नीक हासिल करनी होगी। पूरा यूरोप एक जुट होकर रूस को खेरने और युद्ध हरानी की तैयारी में जुटा है। यही फुतिन के क्रोध की वज़े है। अगर रूस के खिलाब नेटों की मोर्चे बंदी और तेज हुई तो आत्रिक बेश से न्यूक्लियर हमला तैय माना जा रहा है। यूरो रिपोर्ट तीवी नाइन भारत वरश। बड़ी खबर इस बीच ये कि यूकरेन की मदद के लिए अमेरिका टांक बेज रहा है, बंगोला बारूद बेज रहा है, यहां तक की मिसाइल डिफेंस भी बेज रहा है। मगर अब यूकरेन को एक ऐसे विनाशक हतियार की सप्लाई होनी है, जो दुनिया के करीब 120 देशों में प्रतिबंदत है, जिसके युद्ध में इस्तमाल करने पर बान लगा हुआ है, और आप जानते हैं कि इस विसपोटक हतियार पर प्रतिबंद खुद अमेरिका ने गिराया था, तो क्या उसी युद्ध नीती का इस्तमाल अब रूस के खलाफ होगा, आखिर क्या है बाइडिन का ओपरेशन रोलिंग थंडर, देखिये एक ऐसा विनाशक जिसका इस्तमाल युद्ध में नाजायज है, एक ऐसा विसपोटक बम जिससे दुनिया के करीब सौध देशों ने बैन कर रखा है, एक ऐसा घातक हतियार जिसके प्रहार भर से ही भीशन नरसंखार हो सकता है, अब उसी प्रलेंकारी बम से युक्रेन सनी मचाएगा, जी हाँ, युक्रेन को अमेरिका ने एक ऐसा हतियार देने पर हामी भरी है, जिस पर खोद अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया, और जानते हैं वो क्या है, क्लस्टर बम जिसकी सप्लाई जल्धी युक्रेन को होने की संभावना जताई जा रही है, क्योंकि क प्रतिबंधित ख्लस्टर बम की खेँ, ऐसे में दावा ये भी किया जा रहा है, क्योंकि युक्रेन के दबाव के चलते अमेरिका क्लस्टर बम भेज सकता है, ब्रेसिडेंट बाइडन क्लस्टर बम की सप्लाई पर मोहर लगा सकते हैं, अगर युएस डिफेंस ने क्लस्ट नाम वार में हुई थी। वैसे तो इतिहास में कई भयानक युद्ध लड़े गए लेकिन 68 साल पहले एक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें लाखों लोगों की माँथ हुई और ये जंग करीब 20 साल तक चलती रही क्योंकि ये जंग USSR और US के Cold War की चपेट में आई और देखते ही देखते वार की चपेट में लाखों लोग आ गए भीश और नर संगार हुआ क्योंकि इस जंग में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तिमाल किया था वियतनाम वार ना ही किसी खर्दाने और ना ही कुछ जताने के लिए लड़ी गई बलकि ये युद वियतनाम में शांती और आजादी के लिए हुआ बगर सोवियत संग और अमेरिका की प्रोपगेंडा को सेटिस्फाइ करने के लिए जो युद बीस सालों तक चला उसे इतिहास कभी नहीं भूला क्योंकि 1955 से 1975 के बीच वियतनाम युद लड़ा गया जिससे दूसरे इंडो चाइना वार के नाम से जाना जाता है ये जंग वियतनाम के ही दो हिस्सों में लड़ी गई थी पहला नौथ वियतनाम और दूसरा साउथ वियतनाम था नौथ वियतनाम की मदद चीन और युएससार ने की वही साउथ वियतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरिका सीधे जंग में गूद गिया और उसने नौथ वियतनाम के खिलाफ शुरू किया जिसका मतलब उत्तरी वियतनाम पर भीशन बंबारी और इसके लिए अमेरिका की ताकत पर फॉज ने आसमान से क्लस्टर बंदा गे अंगिनत और बेहसाब तरीके से नौथ वियतनाम के हर टेरेन हर इलाके में आसमान से ताबर तोड बंबारी की गई लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्तरी वियतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिका बॉखला गया और उसने मायु सेना के जरिये दक्षिलपूर एशिया के छोटे से देश लाउस पर बमों के बरसाथ ही कर दे आप ये जानकर हैरान रहे जाएंगे कि अमेरिका ने 1964 से 1973 तक यानि पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की इस दौरान हर आठ मिनट में एक क्लस्टर बंब लाउस पर दागा गया वही नौत वियतनाम पर करीब 26 करोड क्लस्टर बंब दागे गये दावा किया जाता है कि अमेरिका ने वियतनाम वार के दोरान सिर्फ लाउस में ही हर रोज करीब 15 करोड रुपे की लागत के बंबरसाए अलागी 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दबाव का सामना करना पड़ा जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हट गया था वहीं USSR और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने रक्षणी वियतनाम के बड़े शहर साइगोन पर कब्सा कर लिया इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समाथ हुआ था लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी क्योंकि वियतनाम वार में करीब एक दशमलब दो मिलियन लोगों की माथ हुई देड़ लाख से ज्यादा लोग खायल हुए वही 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारेगे वियतनाम में आज भी अमेरिकी क्लस्टर वम की तबाही के सबूत देखे जा सकते हैं आज भी वियतनाम क्लस्टर के बारुदी मंजर से खौफ सदा है लेकिन हैरानी इस बात की है कि सिर्फ वियतनाम ही नहीं बलकि पैन के बावजूद अमेरिका ने सीरिया, यमन, अफगानिस्तान, लेबनन और भाकन में भी क्लस्टर वम का इस्तवाल किया है जिसका असर भी गहरा पड़ा है ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर वम देने का दबाव बनाया रिजडेंट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी देती अलाकि ये क्रेम्लिन के लिए उकसावे की कारवाई है आखिर क्यों ये भी जान लीजिए 2008 में डबलिंग में कन्वेंशन ओन क्लस्टर म्यूनिशन नाम से एक अंतराश्ट्रे संधी की गई जिसके तहत क्लस्टर वमों को रखने बेचने या इस्तिमाल करने पर रोक लगाई गई क्योंकि एक क्लस्टर वम कई धमाके करने के लिए कुख्यात है क्लस्टर वम से हमले का मतलब एक बहुत बड़े अलाके में एक ही वक्त में बेसाप तबाही मचाना होता है क्लस्टर बम जहां भी फड़ता है वहां सेन अड़े, मिलिटरी बेस और इसकी चपेट में आए इनसान भी बेमौत मारे जाते हैं इस विनाशक बम को फाइटर जेट या फिर ड्रोन के जरीए दागा जा सकता है और इतना ही नहीं क्लस्टर बम को जमीन से भी फाइर किया जा सकता है ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं क्योंकि मुखे बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निर्धारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुँचाते हैं और यही वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तमाल करने पर पाबंदी लगाई गई और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तमाल पर बैन लगा हुआ है बावजुद इसके कई देशों पर युद्ध के दौरान इसके इस्तमाल के आरोप लगते रहे हैं मतलब साफ है भले ही अमेरिका ने युक्रेन के दबाव में कलस्टर बम देने का फैसला लिया हो अलग इसके पीछे की रणीती क्या है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है लेकिन अगर बाइडन के इस कदम पर पोतिन का माथा ठनका तो यकीन मानिए रूस माहा विनाशक हतियार यानि एटम बम के इस्तमाल से भी हिचके का नहीं वैसे भी पोतिन न्यूकलियर विपन्स के इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके है अगर रूस पर किसी भी तरह की यहाँ चाही तो पलग जपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया लेकिन आखिरकार जंग नौत वियतनाम नहीं जीतिया और इस बार तो अमेरिका के सामने रूस जैसा महावली है जिसके बारुदी जखीरे में क्लस्टर बंभी है और बर्मालू बंभी ब्यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बर्श बड़े खबर इस वक्त आ रहे है क्रिमिया में रूस का भीशन अटाक हुआ है यूक्रेणी फोस के क्याम पर हमला किया गया है जंगल में चिपे यूक्रेणी सैनिकों पर हमला हुआ है घातक हमले का विडियो सामने आ गया यूक्रेणी फोस के क्याम पर हमला किया गया है वो तारीख करीब आ रही है जब नेटो यूक्रेण के लिए कई बड़े ऐलान कर सकती है रूस के खलाफ कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं लेकिन उससे पहले पुतिन यूक्रेण को इतनी बुरी हालत में पहुचाने की कोशिश में है कि नेटो को यूक्रेण को समलने में ही लंबा वक्त लग जाए यही वजा है कि यूक्रेण पर रूस के सैनिकों का ताबर तोड प्रहार जारी है पुतिन के सैनिक दक्षिन और उत्तर दोनों तरफ से यूक्रेण को बड़ा नुकसान पहुचाने का मिशिन जारी किये हुए हैं वार ग्राउंड से आए रिपोर्ट की मताबिक भयंकर जंग के बीच यूक्रेण के कई सैनिकों की मौत हुई है बार जुलाई की डेडलाइन फिक्स है तब तक प्रहार की रफ्तार योही रहने वाली है राशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है सेना के कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लेर मेसेज है 12 जुलाई तक यूक्रेण को बहुत बड़ा नुक्सान पहुचाने का ओर्डर है रूस की स्पेशल मिशन के बाद यूक्रेण का कांटर ओफिंस जगा जगा नाकाम हो रहा है वार्जोन से आ रही तस्वीरों और आकड़ों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार दिन यूक्रेण के लिए बेहत भारी रहने वाले हैं जेपुरीजिया में हमला 200 सैनिकों की मौत जेपुरीजिया के भीशन जग में एक बार फिर रूस यूक्रेण पर भारी पड़ा है लेटिस रिपोर्ट के बताविक यहां यूक्रेण के सैनिकों के हमले का मोह तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने हथियारों समेथ युक्रेन के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेन का एक S.U.25 लड़ा को विमान क्रैश हो गया एक ब्रिटिश आर्टिलरी गन एक M.S.T.A.P. होविट से सिस्टम नस्ट कर दिया गया क्रिमन्या में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहां रशन सेना के टार्गेट पर युक्रेनी फोर्स का कैम था यहां जंगल में छिपे युक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ भाखमुत को वापस हासिर करने के कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अब ड्रोन गन से लैसें और युक्रेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सूमी पर रूस का ताबर तोड प्रहार जारी है सूमी के दस इलाकों पर गोला बारी की गई रूस के सैनिकों ने सूमी में 111 गोले दागे है बेलकरोथ में एक बार फिर धमाकों की आवाज सुनी गई बेलकरोग के गवरनर के मताबिक शहर में कई जिगों पर घूला पारी की गए रूस की काम्याबियों के पीछे अमरीकी एजनसी ने युकरेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेर्की एजनसी के मताबिक तीन इलाकों में युक्रेन का काउंटर आफिंस काम्याब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से दक्षन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजाईलो और ड्रोन से हमला किया है जेपुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग जॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान कवाई है लीमन में छे लोगों की मात हो गई है लीमन में पाच लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार दागने की शक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉर्डर परूस की सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टार्गेट के करी मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेनी ड्रोन का प्रहा युक्रेन ने ये वीडियो जारी किया है देखिये रात के अंधेरे में कैसे युक्रेन का ड्रोन चुन-चुन कर रशन सैनिकों का शिकार कर रहा है रात के वक्त आराम कर रहे सैनिक जहां बे दिखे वहां ड्रोन से ग्रेनेट ड्रॉप किया गया युक्रेन की सेना ने एक और वीडियो जारी किया है दावा किया जा रहा है कि कामिकाजे डोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाया गया है युक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्बर्ड वेकल्ज को तबाह करने का दावा किया है हत्यारों की नई खेप भेजी जा रही युक्रेन रूस के हमले में युक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके हैं अब इटालियन होविजजर युक्रेन आने के लिए तयार है। होविजजर ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल युक्रेन के सैनिकों तक पहुचा आए जाएंगे। जेपुरीजय में 200 युक्रेनी सैनिकों की मौत की खबर है। लेकिन युक्रेन का दावा है कि रुस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है। रुस का ये ट्रेशनेंग ग्राउंड नय सेनिकों को युद्ध के लिए तयार कर रहा है। युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेज़ड़न्सकी ने युद्ध में मरने वालों को श्रधान जली दी है दोनों देशों के अपने अपने दावे हैं द्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलेरी को खत्म करने के मिशन पर हैं पुतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युक्रेन के सैने ठेकानों को पूरी तरह से तबाह किया जा सके दाकि नेटो अगर युक्रेन को पारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है युरी रेपोर्ट टीवी नाइन भारतवश बड़ी खबर इस वगद बाखमुत में युक्रेनी कांटर अफेंसिव फेयल हुआ है युक्रेन के ड्रोन अटाक को किया गया है नकाम ड्रोन गन से लेस रूसी सैनिको का एक्शन हुआ है रूसी फोर्स का दावा है, कई उक्रेनी डोन्स इसमें तबाह हुए है यूक्रेन के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आर्मी वागनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजन की बगावत पुरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरंड से भी सब वाकिफ है लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजन अचानक कहीं लापता हो गए उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानक पोलेंड की बढ़ी हलचल है अखर क्या है इसके कारण देखिए इस रिपोर्ट में 25 जून 2030 सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खुले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाफ मोर्चा खोलना हत्यार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजने करना गुस्सा देखाना सब ने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संखर्ज का कारण बना 24 जून 2030 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत ये वीडियो पूरी दुनिया ने देखा था सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच ये सीधा संखर्ज था लेकिन 5 जून आते आते बेलरूस की ब्रेजडन लुकाशेंको के हस्तक शेप से समझोता हुआ और इसी तारीख से प्रिगोजन को किसी ने नहीं देखा दावाहे कि प्रिगोजन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन ले ली है और सवाल बेलरूस में लगे वैगनार लड़ाकों के कैमप पर खड़े हो गए क्या प्रिगोजन की बगावत और समझोता दिखावा है क्या रूस की नूकलिय कॉलोनी में वैगनार तैनात है, क्या प्रिगोजन ही नूकलिय सेंटर को तैयार कर रहे हैं? सवाल बेलारूस में वैगनार लड़ाकों के लिए बनाये गए, इन कैम्स से ही जण में है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्प जिस जगा पर बनाया गया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की न्यूक्लिय साइट से महज 25 किलोमीटर दूर है। यानि बेलरूस में बेलरूस की कैम्प साइट ओसी पोविची के 25 किलोमीटर के दायरे में ही रूस ने अपने न्यूक्लियर हत्यार तैनाद किये हैं। कि रूस इन हत्यारों को अपने नियंद्रण में बताता है लेकिन वैकनार की तैनाती से संदे गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत की बात से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी नूक्लियर साइट को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हूँ इसलिए रूसी आर्मी और सीक्रिट एजेंट से ब्रिगोजिन को खतरे के आशक का किसी भी पक्षने नहीं जताए उल्ता बेलरूस के प्रेजडेंट एलेक्सेंडर लुकाशेंको ने खोले आप वैकनार लड़ाकों और ब्रिगोजिन के तारीव की अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैकनर यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैकनर यूनिट तुरंट सक्रिय हो जाएगी वैकनर ग्रूप पर उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लुकाशेंको को वैकनर ग्रूप और येवगनी प्रिगोजिन पर पूरा भरोसा है लेकिन सवाल ये है कि लुकाशेंको को प्रिगोजिन पर इतना भरोसा है क्यों रूस यूक्रेन जंग में न्यूक्लियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है लुकाशेंको के प्रिगोजिन पर भरोसे का कारण नेटो की हलचल ही है जो बता रही है कि रूस का न्यूक्लियर आक्षन जेपुरीजिया न्यूक्लियर प्लांट से नहीं होगा बलकि बेलारूस से होगा तो भी यूट्रेन के खिलाफ नहीं बलकि नेटो के खिलाफ और इस न्यूक्लियर सेंटर की कमान प्रिगोजिन के हाथ में होगी ताकि रूस पर जवाल भरे होने से पहले सस्पेंस बना रहे और इसका प्रमाण है पॉल इंड बॉडरूस जंग के बढ़ते दायरे का प्र रहे हैं जिससे पता चलता है कि पॉलन पर वैगनार क्रुप की बेलरूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब लिथुवानिया में नेटों की खास बैठक प्रस्तावित है कावे की तहद पॉलन की बारवी मेकेनाइस डिविजन की हलचल बढ़ी है पॉलन की इसी डिविजन ने ओपरेशन की घोशना कर दी है कारवाई की तहद बॉडर पर एक हजार सेनिकों की तैनाती की जा रही है वही 200 यूनिट मिलिटरी एक्विपमेंस भी बेलरूस बॉड की ढाल के रूप में इस्तिमाल किया जा सके और ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि वैगनार ग्रुप का रूसी आर्मी से अनुबंध खत्म हो चुका है पेलरूस ने वैगनार को शरन दी है लेकिन अनुबंध नहीं है पेलरूस में तैनात न्यूक्लिय वेपन पर तैयारी आक्शन देखने को बेल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वैगनर के डर से पोलान ने बेलरूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेस कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के नूक्लियर सेंटर के पास वैगनर ग्रुप का कैम्प उना पोलिंज के लिए डर का मुख्यकारन है लेकिन फिलाल किसी के पास कोई पुक्ता जानकारी नहीं है यानि प्रिगोजिन की पगावत क्रेमलिन के खिलाफ बयान रोस्तोव और गोरनिश पर कबजा समझोता और फिर बेलरूस में शरर्ण सब कुछ संदेह के ताइरे मे है यहां तक की सबसे बड़ा सस्पेंस प्रिगोजिन के गाइब होने पर है क्या वाकिल प्रिजबिन पोतेन ने प्रिगोजिन के सहारे नियूपिये संधार का प्लैन तयार कर दिया है येरो रेपोर्ट टीवी नाइन भारत रूस में मार गिराया सुखोई 25 लडाकु विमान बड़ी जानकारी आ रही है यूक्रेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूक्रेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्ष्ण मंत्राले की प्रवक्ता का इदावा है रूसी ए तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूक्रेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 वा दिन है और इस मौके पर यूक्रेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आयलाइंड का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्र बाद कराने का है लेकिन युद के 500 वे दिन पेंटिगन ने काया है कि यूक्रेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी मिराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूक्रेन से मदद का हाथ खीट सकता है युद में युक्रेन का इतने दिनों तक ठीके रहना ही अपने आप में एक बड़ी बात है युक्रेन नेटों और अमेरिकी खेमे के देशों से मिलने वाले सहियों की बदौलत भी जंगर रहा है जिस युद्ध को एक हफ़ते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके है युद्ध के 500 दिन जेलेंस्की ने युक्रेन की विजय और साहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दौरा किया एक नाव पर सवार होकर जेलेंस्की स्नेक आलेंड पहुंचे स्नेक आलेंड पर स्नेक आलेंड पर जेलेंस्की ने युक्रेन का जंडा फैराया और शुपकाम ना आयती स्नेक आलेंड पर पहुंचे जेलेंस्की ने शहीदों के समारक पर भोल अरपित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा सिलन्सकी ने प्लैक्सी में शहीदों की याद में भोल भी अर्पित किये स्नेक आलन्ड युक्रेन की विजय का प्रतीक बन गया है स्नेक आलन्ड पर रूस की नेवी ने 24 फरवरी 2022 को हमला किया कुछी घंटों बाद रूस ने इस पर कप्जा कर लिया रूस ने युक्रेनी नेवी के सैनिको को सरेंडर करने के लिए कहा युक्रेन के सैनिको ने रूस को रेडियो पर कहा भाड में जाओ युक्रेनी सैनिको का ये संदेश दुनिया भर में वाइरल हो गया युक्रेन के सैनिको को रूस ने बंधक बना लिया जून 2022 में युक्रेन ने स्नेक आलेंड को फिर जीत लिया इसलिए जिलेंज की युक्रेन की विज़े के प्रतीक बन चुके टापू पर पहुँचे और राष्टर के नाम संदेश जारी किया युद्द के भले ही 500 दिन पूरे हो चुके हो और नेटों की मदद के भी लगभग इतने ही दिन पूरे हो चुके हैं लेकिन अमेरिका ने इस मौके पर जो कहा है उसके माइने एहम है पेंटेकन ने कहा है कि काउंटर ओफिंसिव से उमीदों के मताबिक नतीजे नहीं मिले युक्रेन हथियारों का सही इस्तवाल नहीं कर पाया हम ये निश्चित करना चाहते हैं कि युक्रेन को आर्टिलरी की कमी ना हो इसलिए युक्रेन को क्लस्टर बम दिये जा रहे है युक्रेन आर्टिलरी का बड़ा हिस्सा काउंटर ओफिंसिव में गवा चुका है अब अमेरिका के बाज भी हथियारों की कभी हो रही है और इसलिए 500 दिन प्रतिपंधित हो चुके क्लस्टर बम भेजने पर मोहर लगा दी गए युरो रिपोर्ट्स तीवी नाइन भारत पर्ष युक्रेन की जमीन के अमेरिकी हथियारों का खात्म और सीरिया के आस्मान में ड्रोन का सामना पिशले तीन दिनों से जो हो रहा है उससे पुतिन की इसी रणीती का एसास हो रहा है अमेरिका को डारेक्ली चैलेंज करने के लिए पुतिन ने सीरिया को चुना है यहां तीन दिनों से अमेरिका ड्रोन के जर्ये सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी है और ऐसा लग रहा है जैसे रूस अमेरिका को उकसाने की कोशिश कर रहा है तीनों दिनों हाथ से टल गए हैं और किसी भी देश को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन इस सिलसला आगे बढ़ा तो महा युद की वज़ा भी बन सकता है तारीक 5 जुलाई 2023 जगह सीरिया अमेरिकी ड्रोन के सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी अमेरिका के आरोप के वताविक रशिन फाइटर्स जान बूज का ड्रोन के सामने आए लेकिन हाथ सा तल गया और अमेरिका के ड्रोन सुरक्षित रहे तारीक 6 जुलाई 2023 सीरिया पर नज़र रखने वाला अमेरिकी MQ-9 रीपर आस्मान में था तभी रूस की लड़ा को विमान ड्रोन के करीब आ गए रॉशन विमानों ने फ्लियर्स दागने शुरू कर दिये अमेर्की वायू सेना के मताबिक रॉशन विमानों ने ड्रोन के सामने विमान का आफ्टर बर्नर ओन कर दिया धुएं की वज़े से ड्रोन का कैमरा कुछ देर के लिए तस्वीरे नहीं ले सका नारीक 7 जुलाई 2023 जगे सीरिया लगातार तीसरे दिन फिर वही हुआ लगातार तीसरे दिन आस्मान में फिर रॉशन फाइटर जेट्स अमेरिकी डोन्स के सामने आ गए अमेरिका की तमाम आपत्यों को नजर अंदास करते हुए तीसरे दिन भी रॉशन फाइलेट्स ने वही किया जो पिछले दो दिनों में किया गया था साथ जुलाई को फिर रॉशन फाइटर धोन के सामने आ गए कि युक्रेन युद्ध का दायरा बहुत बड़ा हो सकता है फिछले सवा साल से जो आशंकाए हैं वो सच साबिट हो सकती है तीन दिन से तनाव युक्रेन से बहुत दूर लेकिन ये इसलिए क्योंकि युक्रेन में अमेरिका की मौजूदगी सीधे तोर पर नहीं है लेकिन सीरिया में तो बाकाइदा अमेरिकी फौज मौजूद है वहां मौजूद अमेरिकी सेना ही ड्रोन को अपरेट करती है और शायद इसलिए अमेरिका को चुनोती देने के लिए रूस ने सीरिया के आसमान को चुना है TV9 भारत वर्ष ने एक दिन पहले ही आपको बताया था कि सीरिया के एर स्पेस में वर्चस्व कायम करना अब रूस का सबसे बड़ा मकसद है रूस की सेना अब सीरिया में युद्धा भ्यास भी करेगी युद्धा भ्यास का मकसद सीरियान एर स्पेस पर कंट्रोल करना है रूस की electronic warfare units युद्धा भ्यास में शामिल होगी लगातार तीन दिनों से अमेरिका और रूस सीरिया के आसमान में आमने सामने है इसकी एक वज़े नेटो की बैठक को भी माना जा रहा है लिध्वानिया के विलिनियस में 11-12 जुलाई को होने वाली नेटो की बैठक में रूस के हमले के खिलाव युक्रेन की मदद और उसकी नेटो सदस्यता के मामले पर एहम चर्चा होगी रूस को इसकी जानकारी मिल चुकी है लेकिन पुतिन के गुस्से की वज़े एक और खबर भी है जिसके मताबिक नेटो की सेना अब युक्रेन की मदद के लिए सीधे तोर पर भी उतर सकती है आना जा रहा है कि इसी वज़े से सीरिया में रूस के पाइलिट्स अमेरिका के साथ साथ फ्रांस के राफल विमानों के सामने भी आ गए अमेरिका या फ्रांस ने फिलहाल सब्र से काम लिया है लेकिन रूस का ये उक्सावा एक बड़े महा युद्ध की शरुवात भी करा सकता है क्योंकि अमेरिका भी रूस को जवाब देने की तैयारी युक्रेन युद्ध की शरुवात से ही कर रहा है यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत परश और इस बीच बारिश के दिनों में नदियों में बाढ आम बात है ये कुद्रत का विज्ञान है जिसमें पहाडों से पानी नदी में गिर कर बाढ के रूप में गंदगी को बहा ले जाने में मददगार होता है लेकिन इंसानों ने अपने मतलब के लिए कुद्रत से खिलवार किया और विज्ञान को चुनौती दी इसलिए खम्याजा भी इंसान को ही भुगतना पड़ रहा है पूरी दुनिया में बार इंसानों के लिए मुसीबत का कारण बन गई ज्यादतर जगों पर अब नदियों में सेलाब नहीं बलकि शहरों में सेलाब वाली नदिया वेने लगी है देखे वर्ल फ्लड रिपोर्ट गुद्रत का कहर बारिश के बाद सेलाब का बवंडर दुनिया के ज्यादातर देशों के अलग-अलग हिस्सों में इस वक्त तकरीबन एक जैसे ही हाला थे कहीं नदियों में आई सेलाब ने हाहा कार मचा रखा है तो कहीं शेहर की सड़कों पर सेलाब के साथ नदिया बै रही है देखकर आप दंग रह जाएंगे लेकिन ये सच है ये बारिश के बाद आई हाहा कारी बाड का कहर है जिसमें सबसे ज्यादा दहलाने वाली तस्वीरे सामने आई हैं स्पेन से ये स्पेन का जारागोजा शेहर है भारी बारिश के चलते स्पेन के जारागोजा के किनारे से बहने वाली नदी में पानी का स्तर इतना ज्यादा बढ़ गया कि पूरा शेहर नदी की जद में आगया आम लोग अपने काम से सर्गो पर तो निकले लेकिन बार में घिर गये किसीने सोचा भी नहीं था कि सलक पर निकलने पर उन्हें इस बार का सामना करना पड़ेगा ना ही किसीने कलपना की होगी कि उनके शेहर की इमारते और सलक सब नदी में समाजाएंगी बाड की इस तबाही को देखकर कोई भी दहल जाए बचने का कोई रास्ता ही नहीं बचा सडके जलमग, रास्ते शेहर में बहती बाड की तह में समा गए कार और दूसरे यातायात साधन बाड के रास्ते में आए तिनके की तरह बहने लगे लेकिन ये हाल सिर्फ स्पेन का नहीं है ये उस चीन की तस्वीर है जो कुदरत से खिलवार करके प्रकृती को अपने हिसाब से चलाने का ख्वाप देखता है लेकिन कुदरत से दुश्मनी मोल लेने का मतलब है तबाही ये वही तबाही है जो भारी बारिश के बाद बाढ के रूप में दिख रही है वीडियो चौंकिंग के वानजोगा है जहां अचानक बाढ आ गई जो जहां था वही रुक गया लेकिन सैलाब नहीं रुका दावे के तहद इस बाढ में कई घर तबाह हो गए आखडों में 15 लोगों की मौत और कई लोगों का लापता होना दर्च हो गया नमस्कार आप देख रहे हैं सुपर प्राइम टाइम मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन सुपर प्राइम टाइम की शुरवात आज की बड़ी खबर के साथ च्छे जुलाइ की रात को क्रैमलिन में पुतिन ने राष्टिय सुरक्षा परिशद की आपात बैटक बुलाई है और इस बैटक में सुरक्षा परिशद के सभी सदस्ते शामिल नहीं किये गए बल्कि वही लोग बुलाए गए जो स्थाई तोर पर परिशद के सदस्य है यानिकी पोतिन के एकदम बरोसे मनसायोगी ही इस बैटक में शामिल हुए दो गंटे की बैटक के बाद रूस के पूरवी और पश्मी छोर पर बने दो एर बेस पर हल चले तेज हो गई है शुरू हो गई है चार नूकले बॉम्बर्स थे वहां से उडान भरी और एक आग्तिक की तरफ रवाना हो गए और इसके बाद वशिंग्टिन से कीव का फोन की घंटिया बजने लगी वोतिन ने आखिर ऐसा क्या कदम उठाया क्यों उठाया और आखिर क्या होने वाला है इस रिपोर्ट में समझेए और बिटन अंतरिक्ष से परमाडू हमले की तैयारी पूरी कर चुका है जून के आखरी दिनों में व्लादिमर पोतिन जब पश्चिम के खिलाव अपनी परमाडू व्यूह रचना कर रहे थे तो उनका सबसे बड़ा कदम था बेलरूस में एटम बम की तैनाती पश्चिमी देशों की नजर इस मूव्मेंट पर गड़ी थी और जून के आखरी हफते में वेस्टन मीडिया ने रूस के उन परमाडू ठेकानों की सैटलाइट तस्वीरे भी जारी की जहां पुतिन के टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन तैनात किये जा रहे हैं इन सैटलाइट तस्वीरों के जारी होने के बाद 6 जुलाइ को वेलरूस के राष्टपती एलेक्सेंडर लोकाशेंको ने दुश्मनों को चेतावनी जारी कर दी हम प्रमाणों हत्यारों से किसी पर हमला नहीं कर रहे हैं यह आत्मरक्षा के लिए हमसे मत उल्चो और इन हत्यारों के वज़े से चिंता में ना पड़ो लेकिन बेलरूस पर आक्रमन किया तो जबाब बहुत घातक होगा परमाणों हमले से जुड़ी परमाणों हत्यारों से जुड़ी चेतावनी जारी की थी और साथ जुलाई को ही नेटो ने एलान भी कर दिया नेटो परमाणों जेंस चूटनबर्ग ने कहा है कि 31 देशों का सगठन पॉलिन में अपने हत्यार तैनात करने के लिए सेहमत है और परमाणों तैनाती की प्रक्रिया जल्दी शुरू होगी पेलरूस में पोतन की मोरचे बंदी के बाद से ही पॉलिन ने परमाणों हत्यारों की मांग की थी पॉलिन सरकार ने कहा था कि वो नेटो परमाणु सहयोग संगठन कारिक्रम में भागीदार बनना चाहते हैं और उनकी जमीन पर परमाणू हत्यार तैनात की जाए नेटों की परमाडू हत्यार तैनाती घोशना के बाद ही रूस ने विश्व विनाश के संकेत जारी कर दिये राश्टपती पोतिन ने रूस की राश्ट्रिये सुरक्षा परिशत की आपाद बैठक बुलाई इस बैठक में सुरक्षा परिशत के 27 सदत से शामिल हुए बैठक में पोतिन ने परमाडू तैनाती पर एहम फैसले लिए इसी बैठक में पोतिन ने कहा कि रूस दुश्मनों के हर कदम से मकाबला करने के लिए तैयार है साथ जुलाई को हुई इस आपाद बैठक में ही ये फैसला कर लिया गया कि नेटों के इस ऐलान का तुरंद जवाब दिया जाएगा बैठक हत्म होते ही रूस ने अपने नुकलियर बॉमबर आक्टिक बेस के लिए रवाना कर दिये रूस के दो अलग-अलग एयर बेस से चार नुकलियर बॉमबर ने उडान भरी दो वाइट स्वान TU-160 बॉमबर रूस के सोविट्स की सैन्य बेस से उड़े दो TU-95 MS नुकलियर बॉमबर ने चिकोट का एयर बेस से उडान भरी इन बॉम्बर्स पर पूरी क्षमदा के साथ परमारू मिजायले तैनाथ है साथ जुलाई की रात दोनों विमान आक्टिक सर्कल में उतरे हैं पॉलन की इंटिलिजन्स रिपोर्ट है कि रूस ते दस अलग-अलग लास के नूउक्लियर बॉम्बर्स आक्टिक बेस पर तैनाथ कर दिये हैं इन सभी बॉम्बर्स पर नागासा की एरोशिमा पर गिरे बमों से 50 गोना ज्यादा क्षमदा वाले वार हेट लगे हुए रूस ने बहुत बड़ी रणीती के तहट आक्टिक ख्षेतर में अपने नूउक्लियर बॉम्बर्स को एक्टिवेट किया है रूस इस ख्षेतर में सबसे बड़ा और सबसे मजबूत जंग बास है बाना जाता है कि आक्टिक ख्षेतर में रूस का मुकाबला नेटो देशों की सारी सेनाए भी नहीं कर सकती है क्योंकि उसकी आक्टिक इंफ्रस्ट्रक्चर के सामने नेटो के सारे देश कमजोर है और इधर एक रिपोर्ट आपको हम दिखाते हैं कुछ जानकारियां आपके साथ साज़ा करते हैं आगली खाबर यह है कि ग्लोब पर दिख रहे हरे रंग के गोले आर्टिक में नेटो के मिलिटरी बेसिज हैं और लाल गोले रूस के मिलिटरी बेसिज हैं 2005 से रूस ने आर्टिक में सोवियत दौर के 10 से जादा पुराने बेसिज अब तक एडवांस बना लिये हैं यहां एर डिफेंस को चक्मा देने वाली हाईपरसॉनिक नियूक्लियर मिसाइल तैनात हैं ग्लोब पर नजर आ रहे हरे रंग के अंकर वाले निशान आर्टिक में नेटो देशों के नेवल बेस हैं और लाल रंग वाले अंकर के निशान रूस के नेवल बेस हैं रूस ने आर्टिक में पोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्टर और जहाजों पर खूब खर्च किया है प्रवाद भी सबसे ज्यादा है और इसी तरह रूस की ग्राउंड फोर्स की बात करें तो वो भी सभी नेटो देशों से ज्यादा संख्या में आर्क्टिक में तैनात है आर्क्टिक बेश से रूस ने अपनी परमाडू वियो रचना तयार कर ली है आर्क्टिक सरकल में न्यूक्लियर तैनाती का मतलब है नेटो के कई देशों पर सीधा खत्रा खासतोर से नौडिक रीजन में आने वाले देश नौडिक समू में पाच देश हैं जो उत्तरी यूरोप के हैं पहला डेन्मार्क, दूसरा स्वीडन, तीसरा फिनलेंड, चौथा नौर्वे और पाचवा आइसलेंड स्वीडन को छोड़ दें तो बाकी चारो देश नेटो संगठन का हिस्सा हैं इन सभी देशों पर पोतिन की आक्टिक परमारू तैनाती से सीधा खत्रा मनवराने लगा है 11-12 जुलाई को लिथुआनिया की राजधानी विलिनियस में नेटो की बैठक होने वाली है इस बैठक में रूस को घेरने की प्लैनिंग तयार की जाएगी उससे पहले ही रूस ने नेटो के चार नौडिक सदस्यों सहित पाँचवे संभावित सदस्य स्वीटन के खिलाफ परमारू घेरा बंदी कर दी है आशंका है कि जुलाई का महीना विश्व विनाश की चिंगारी भढ़काने वाला है क्योंकि अमेरिका भी मान चुका है कि इसी महीने में पोतिन परमारू हमले का ट्रिगर दबा सकते हैं इसलिए ब्रितन ने भी खत्रा महसूस करते हुए अंतरिक्ष के परमारू हमले का प्लैन तयार कर लिया है ब्रिटिन अंत्रिक से धर्ती पर आटमी हमले की तयारी कर रहा है। ब्रिटिन ने भी चीन की तरह लॉंग मार्च रॉकेट बनाने का कारिकरम शुरू कर दिया है। इस रॉकेट की मदद से ब्रिटिन नुकलियर मिजाइल लॉंच करेगा। हलाकि चीन की तरह नुकलियर अटैक करने के लिए ब्रिटिन को अभी हाइपरसॉनिक तकनीक हासिल करनी होगी। पूरा यूरोप एक जट होकर रूस को खेरने और युद्ध हरानी की तयारी में जुटा है। यही फोतिन के क्रोध की वज़े है। अगर रूस के खिलाब बड़ी खबर इस बीच यह कि यूकरेन की मदद के लिए अमेरिका टांक बेज रहा है, बम गोला बारूद बेज रहा है, यहां तक की मिसाइल डिफेंस भी बेज रहा है। मगर अब यूकरेन को एक ऐसे विनाशक हतियार की सप्लाई होनी है जो दुनिया के करीब 120 देशो में प्रतिबंदत है, जिसके युद्ध में इस्तिमाल करने पर बान लगा हुआ है और आप जानते हैं कि इस विस्पोटक हतियार पर प्रतिबंद खुद अमेरिका ने लगाया है, लेकिन आपको ये बता दे कि इसी विनाशक बम के इस्तिमाल से सुपरपावर ने 68 साल पह रोलिंग थंडर, देखिए रूस युक्रेन बॉर में संसनी मचाएगा, जी हां, युक्रेन को अमेरिका ने एक ऐसा हतियार देने पर हामी भरी है, जिस पर खुद अमेरिका ने प्रतिबंद लगाया, और जानते हैं वो क्या है, क्लस्टर बाप, जिसकी सप्लाई जल्धी युक्रेन को होने की अमेरिका क्लस्टर बाप की खेब, ऐसे में दावा ये भी किया जा रहा है, कि युक्रेन के दबाव के चलते, अमेरिका क्लस्टर बाप भेज सकता है, प्रेसिडेंट बाइडन क्लस्टर बाप की सप्लाई पर मोहर लगा सकते हैं, अगर युएस डिफेंस ने क्लस्टर बा की खेब युक्रेन डेलिवर कर दी अगर युक्रेनी सेना ने रूस पर क्लस्टर बम दागे तो फिर भीशन तबाही तै है ठीक वैसे ही जैसे पचास के दशक में पियतनाम बॉर में हुई थी वैसे तो इतिहास में कई भयानक युद्ध लड़े गए लेकिन 68 साल पहले एक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें लाखों लोगों की माँथ हुई और ये जंग करीब 20 साल तक चलती रही क्योंकि ये जंग USSR और US के Cold War की चपेट में आई और देखते ही देखते वार की चपेट में लाखों लोग आ गए भीश और नर संगार हुआ क्योंकि इस जंग में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तिमाल किया था वैतनाम वार ना ही किसी खर्दाने और ना ही कुछ जताने के लिए लड़ी गई बलकि ये युद्ध वैतनाम में शांती और आजादी के लिए हुआ बगर सोवियत संग और अमेरिका की प्रोपगेंडा को सेटिस्फाइ करने के लिए जो युद्ध बीस सालों तक चला उसे इतिहास कभी नहीं भूला क्योंकि 1955 से 1975 के बीच वैतनाम युद्ध लड़ा गया जिससे दूसरे इंडो चाइना वार के नाम से जाना जाता है ये जंग वैतनाम के ही दो हिस्सों में लड़ी गई थी पहला नौथ वैतनाम और दूसरा साउथ वैतनाम था नौथ वैतनाम की मदद चीन और युएससार ने की वही साउथ वैतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरिका सीधे जंग में कूद गिया और उसने नौथ वैतनाम के खिलाफ शुरू किया ओपरेशन रोलिंग थंडर जिसका मतलब उत्तरी वैतनाम पर भीशन बंबारी और इसके लिए अमेरिका की ताकत पर फौज ने आस्मान से क्लस्टर बंबागे अंगिनत और बेहसाब तरीके से नौथ वैतनाम के हर टेरेन हर इलाके में आस्मान से ताबर तोड बंबारी की गई लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्तरी वैतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिका बौखला गया और उसने मायू सेना के जरिये दक्षिलपूर एशिया के छोटे से देश लाउस पर बंबों के बरसाथ ही कर दे आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि अमेरिका ने 1964 से 1973 तक यानी पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की इस दोरान हर आठ मिनट में एक क्लस्टर बंब लाउस पर दागा गया वही नौत वियतनाम पर करीब 26 करोड क्लस्टर बंब दागे गए दावा किया जाता है कि अमेरिका ने वियतनाम वार के दोरान सिर्फ लाउस में ही हर रोज करीब 15 करोड रुपे की लागत के बंब बरसाए अलाकि 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दबाव का सामना करना पड़ा जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हड़ गया था वहीं U.S.S.R. और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने रक्षणी वियतनाम के बड़े शहर साइगोन पर कब्सा कर लिया इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समाथ हुआ था लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी क्योंकि वियतनाम वार में करीब 1.2 मिलियन लोगों की माथ हुई तेर लाग से ज्यादा लोग खायल हुए वही 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारे गए वियतनाम में आज भी अमेरिकी क्लस्टर बम की तबाही के सबूत देखे जा सकते हैं आज भी वियतनाम क्लस्टर के बारुदी मंजर से खौफ सता है लेकिन हैरानी इस बात की है कि सिर्फ वियतनाम ही नहीं बलकि पैन के बावजूद अमेरिका ने सीरिया, यमन, अफगानिस्तान, लेबनन और भाकन में भी क्लस्टर बम का इस्तवाल किया है जिसका असर भी गहरा पड़ा है ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर बम देने का दबाव बनाया रिजिजिट्ट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी दे दी अलाकि ये क्रेम्लिन के लिए उकसावे की कारवाई है आखिर क्यों ये भी जान लीजिए 2008 में डबलिंग में कन्वेंशन ओन क्लस्टर म्यूनिशन नाम से एक अंतराश्ट्रे संधी की गई जिसके तहट क्लस्टर बमों को रखने बेचने या इस्तिमाल करने पर रोक लगाई गई क्योंकि एक क्लस्टर बम कई धमाके करने के लिए कुख्यात है क्लस्टर बम से हमले का मतलब एक बहुत बड़े अलाके में एक ही वक्त में बेहसाब तबाही मचाना होता है क्लस्टर बम जहां भी फटता है वहाँ सेन अड़े, मिलिटरी बेस और इसकी चपेट में आए इनसान भी बेमौत मारे जाते हैं इस विनाशक बम को फाइटर जेट या फिर ड्रोन के जरीए दागा जा सकता है और इतना ही नहीं क्लस्टर बम को जमीन से भी फाइर किया जा सकता है ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं क्योंकि मुखे बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निर्धारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुंचाते हैं और यही वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तमाल करने पर पाबंदी लगाई गई और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तमाल पर बैन लगा हुआ है बावजुद इसके कई देशों पर युद्ध के दौरान इसके इस्तमाल के आरोप लगते रहे हैं मतलब साफ है भले ही अमेरिका ने युकरेन के दबाव में क्लस्टर बम देने का फैसला लिया हो अलग इसके पीछे की रणीती क्या है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है लेकिन अगर बाइडन के इस कदम पर पोतिन का माथा ठंका तो यकीन मानिए रूस माहा विनाशक हतियार यानि एटम बम के इस्तमाल से भी हिचके का नहीं वैसे भी पोतिन न्यूक्लिय विपन्स के इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके है अगर रूस पर किसी भी तरह की आँचाई तो पलक जपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया लेकिन आखिरकार जंग नौत वियतनाम नहीं जीती है और इस बार तो अमेरिका के सामने रूस जैसा महा बली है जिसके बारुदी जखीरे में क्लस्टर बंभी है और बर्मालू बंभी ब्यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बश बड़ी खबर इस वक्त आ रहे है क्रिमिया में रूस का भीशन अटाक हुआ है यूक्रेनी फोस के कैम्प पर हमला किया गया है जंगल में चिपे यूक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ है घातक हमले का वीडियो सामने आ गया है क्रिमिया में यह तस्वीर आपको हम दिखा रहे है यूक्रेनी फोस के कैम्प पर हमला किया गया है वो तारीख करीब आ रही है जब नेटो यूकरेन के लिए कई बड़े ऐलान कर सकती है रूस के खलाफ कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं लेकिन उससे पहले पुतिन यूकरेन को इतनी बुरी हालत में पहुचाने की कोशिश में है कि नेटो को यूक्रेन को समहले में ही लंबा वक्त लग जाए यही वजा है कि यूक्रेन पर रूस के सैनिकों का ताबर तोड प्रहार जारी है पुतिन के सैनिक दक्षिन और उत्तर दोनों तरफ से यूक्रेन को बड़ा नुक्सान पहुंचाने का मिशिन जारी किये हुए है वार ग्राउंड से आए रिपोर्ट के मताबिक भयंकर जंग के बीच यूक्रेन के कई सैनिकों की मौत हुई है बारा जुलाई की डेड्लाइन फिक्स है तब तक प्रहार की रफ्तार योही रहने वाली है राशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है सेना की कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लियर मेसेज है बारा जुलाई तक युक्रेन को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाने का ओर्डर है रूस की स्पेशल मिशन के बाद युक्रेन का कांटर ओफिंस जगा जगा नाकाम हो रहा है वार जोन से आ रही तस्वीरों और आकड़ों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार तिन युक्रेन के लिए बेहत भारी रहने वाले है जेपुरीजिया में हमला दोसो सैनिको की मौत जेपुरीजिया के भीशन जग में एक पर फिर रूस युक्रेन पर भारी पड़ा है लेटिस रिपोर्ट के बताविक यहां युक्रेन के सैनिकों के हमले का मौ तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने हथियारों समेथ युक्रेन के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेन का एक LSU-25 लड़ाकु विमान क्रैश हो गया एक बिटिश आर्टिलरी गन एक MSTAP होविट से सिस्टम नस्ट कर दिया गया क्रिमनिया में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहाँ रशन सैना के टार्गेट पर युक्रेनी फोर्स का कैम था यहाँ जंगल में छिपे युक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ पाकमत को वापस हासिर करने की कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अब ड्रोन गन से लैसे और युक्रेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सूमी पर रूस का ताबर तोड़ प्रहार जारी है सूमी के दस इलाकों पर गोला बारी की गई रूस के सैनिकों ने सुमी में 111 गोले दागे हैं मेलकरोथ में एक बार फिर धमाकों की आवास सुनी गई मेलकरोथ के गवर्नर के मताबिक शहर में कई जगों पर गोला पारी की गई रूस की कामियाबियों के पीछे अमेरकी एजनसी ने युकरेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेरकी एजनसी के मताबिक तीन इलाकों में युकरेन का काउंटर ओफिंस कामियाब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से दक्षिन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजैलो और ड्रोन से हमला किया है जेबुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग जॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान गवाई है लीमन में छे लोगों की मात हो गई है लीमन में पाच लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार डागने की शक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉडर पर रूस के सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टारगेट के करीब मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेनी ड्रोन का प्रहा युक्रेन ने ये वीडियो जारी किया है दावा किया जा रहा है कि कामिकाजे डोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाया गया है युक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्बर्ट वेइकल्स को तबाह करने का दावा किया है हथियारों की नई खेप फेजी जा रही युक्रेन रूस के हमले में युक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके है अब इटालियन होविद्सर युक्रेन आने के लिए तयार है होविजर ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल युक्रेन के सैनिकों तक पहुचाए जाएंगे जेपुरीजिया में 200 युक्रेनी सैनिकों की मौत की खबर है लेकिन युक्रेन का दावा है कि रूस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है युकरेन का दावाहे की जेपुरीजिया में युकरेन ने रूस के एक सैनिय ठेकाने को तबाह कर दिया ड्रोन अटैक में रूस के कई हथियार भी नश्ट हो गए इस बीच रूस के रक्षा मंत्री ने ट्रेनिंग ग्राउंड का दौरा किया है रूस का ये ट्रेडिंग ग्राउंड नए सैनिकों को युद्ध के लिए तयार कर रहा है युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेजडेंट जेलेंस्की ने युद्ध में मरने वालों को शृधानजली दी है दोनों देशों के अपने अपने दावे हैं द्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलरी को ख़त्म करने के मिशन पर हैं वोतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युक्रेन के सैनिक हिकानों को औरी तरह से तबाह किया जा सके ताकि नेटो अगर युक्रेन को बारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है प्यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारतवक। बड़ी खबर इस वक्त बाकमुत में युक्रेनी काॉंटर अफेंसिव फेल हुआ है युक्रेन के ड्रोन ईटाक को किया गया है नाकाम ड्रोन गन से लेस रूसी सैनिको का अक्शन हुआ है रूसी फोर्स का दावा है, कई यूक्रेनी डोन्स इसमें तबाह हुए है यूक्रेन के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आमी वागनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजन की बगावत पूरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरण से भी सब वाकिफ है लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजन अचानक कहीं लापता हो गए उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानक पोलेंड की बढ़ी हलचल है आखर क्या है इसके कारण देखिए इस रिपोर्ट में 25 जून दो हजार थेस सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खोले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाब मोर्चा खोलना हथियार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजनी करना गुस्सा दिखाना सब ने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संघर्ज का कारण बना 24 जून 2013 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत यह वीडियो पूरी दुनिया ने देखा था प्रिगोजन की ओर्डर के बाद वैगनार लड़ाकों ने पहले रोस्तों और फिर वरोनिश पर कबजा कर लिया था यह रूसी सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच यह सीधा संखर्श था लेकिन पाद जून आते आते बेलरूस की ब्रेजडन लुकाशेंकों के हस्तक शेप से समझाता हुआ और इसी तारीख से प्रिगोजन को किसी ने नहीं देखा तावाहे कि प्रिगोजन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन ले ली है और सवाल बेलरूस में लगे वैगनार लडाकों के कैम पर खड़े हो गए क्या प्रिगोजन की बगावत और समझाता दिखावा है क्या रूस की न्यूक्लिय कॉलनी में वैगनार तैनाथ है? क्या प्रिगोजिन ही न्यूक्लिय सेंटर को तयार कर रहे है? सवाल बेलारूस में वैगनार लडाकों के लिए बनाए गए इन कैम्प से ही जन्मे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्ट जिस जगा पर बनाया गिया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की नुख्लेर साइट से महज 25 किलोमीटर दूर है यानि बेलरूस में वैगणार्ज की कैम्प साइट ऑशी पोविची के 25 किलोमीडर के दाएरे में ही रूस ने अपने न्यूक्लियर हत्यार तैनाथ किये है हलागी रूस इन हत्यारों को अपने नियंतरन में बताता है लेकिन वैगनार की तैनाती से संदेह गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत की बात से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी न्यूक्लियर साइड को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हो इसलिए रूसी आर्बी और सीक्रिट एजेंट से प्रिगोजिन को खत्रे के आशंका किसी भी पक्षने नहीं जताए उल्ता बेलरूस के प्रेजडेंट अलेक्जैंडर लोकाशेंको ने खोले आम वैगनार लडाको और प्रिगोजिन के तारीफ की अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैगनार यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैगनार यूनिट तुरंट सक्रिय हो जाएगी वैगनार ग्रूप और उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लूकाशंको को वैगनार ग्रूप और येगनी प्रिगोजिन पर पूरा फरोसा है लेकिन सवाल यह है कि लूकाशंको को प्रिगोजिन पर इतना फरोसा है क्यों रूस यूक्रेन जंग में न्यूक्लियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है जेरन पीपी एक प्राइमरी न्यूक्लियर सेंटर है लेकिन नेटो की हलचल बता रही है कि प्रिगुजिन को लेकर उठ़ हैं सवाल बिलकुल सही दिशा में है सेंटर बेलरूस हो सकता है लुकशेंको के प्रिगुजिन पर भरोसे का कारण नेटो की हलचल ही है जो बता रही है कि रूस का न्यूक्लियर अक्षन जैपुरीजिया न्यूक्लियर प्लांट से नहीं होगा बलकि बेलारूस से होगा वो भी उट्रेन के खिलाफ नहीं बलकि नेटों के खिलाफ और इस न्यूक्लियर सेंटर की कमान प्रिगोजिन के हाथ में होगी ताकि रूस पर सवाल खड़े होने से पहले सस्पेंस बना रहे और इसका प्रमाण है पॉल इंड बॉडर। ये वीडियो जंग के बढ़ते दायरे का प्रमाण है और दायरा बढ़ा है बेलारूस में हुई रूस के न्यूक्लियर हत्यारों की तैनाती से अलगी तैनाती जुलाई से पहले ही हो चुकी थी लेकिन अभी हलचल ज्याता है टैंक, सैनिक, बेलारूस सीवा पर तैनात किये जा रहे हैं जिससे पता चलता है कि पॉलन पर वैगनार ग्रुप की बेलारूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब बड़र पर 1000 सेनिकों की तैनाती की जा रही है वही 200 युनिट मिलिटरी एक्विप्मेंस भी बेलारूस बड़र पर पहुँच गए हैं इसका साफ मतलब है कि आने वाले दिनों में बेलारूस बारूद सेंटर होगा और वैगनार चीफ के अंडरग्राउंड होने का असली म इस पारूदी सेंटर को अक्टिव करना है ताकि लेथवानिया में बैठक के बाद न्यूक्लियर आक्शन में बेलारूस को रूस की ढाल के रूप में इस्तिमाल किया जा सके और ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि वैगनार ग्रूप का रूसी आर्मी से अनुबंध खत्म हो चुका है बेलारूस ने वैगनार को शरन दी है लेकिन अनुबंध नहीं है बेलारूस में तैनाद न्यूक्लियर वेपन पर प्रिगोजिन का कब्जा संभव है और राश्टिवादी प्रिगोजिन न्यूक्लियर वेपन इस्तमाल के लिए स्वतंत्र है रणीती के जानकार भी इस आशंका से इंकार नहीं कर रहे हैं इसलिए 11-12 जुलाई को नेटों की बैठक के बाद वेगनार के लबादे में रूस का विनाशकारी आक्शन देखने को बेल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वेगनर के डर से पोलान ने बेलारूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेस कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के नूकलिर सेंटर के पास वेगनर डूप का कैम्प हुना पोलिंज के लिए डर का मुख्यकारन है लेकिन फिलहाल किसी के पास कोई पुक्ता जानकारी नहीं है यानि प्रिगोजिन की पगावत, क्रेमलिन के खिलाब बयान, रोस्तोव और वोरोनिश पर कबजा, समझोता और फिर बेलरूस में शरण सब कुछ संदेह के ताइरे में है यहाँ तक की सबसे बड़ा सस्पेंस प्रिगोजिन के गाइब होने पर है क्या वाकिल प्रिगोजिन के सहारे, न्यूपियर संधार का प्लान तयार कर दिया है यूरो रिपोर्ट, टीवी नाइन, भारत रूस ने मार गिराया सुखोई 25 लडाकु विमान बड़ी जानकारी आ रही है, यूक्रेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूक्रेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्षा मंत्वाले की प्रवक्ता का एदावा है रूसी एर डिफेंस ने यूक्रेनी हमला नाकाम किया है 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट हुए है तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूक्रेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 दिन है और इस मौके पर यूक्रेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आयलाइंड का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्रधांजली अरपित की 500 दिन पूरे होने पर जेलंस्की ने कहा है कि यूक्रेन ने उमीद नहीं छोड़ी बलकि इरादा क्रीमिया को आजाद कराने का है लेकिन यूद के 500 दिन पेंटिगन ने कहा है कि यूक्रेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी मिराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूक्रेन से मदद का हाथ खीट सकता है युद्ध में युक्रेन का इतने दिनों तक ठीके रहना ही अपने आप में एक बड़ी बात है युक्रेन, नेटो और अमेर्की खेमे के देशों से मिलने वाले सहियों की बतौलत ही जंगल रहा है जिस युद्ध को एक हफ़ते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके है युद्ध के 500 दिन जेलन्सकी ने युक्रेन की विजय और साहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दौरा किया एक नाव पर सवार होकर जेलन्सकी स्नेक आलेंड पहुँचे Snake Island पर जेलंस्की ने युक्रेन का ज़ंडा फैराया और शुपकाम ना आये थी Snake Island पर पहुँचे जेलंस्की ने शहीदों के स्मारक पर भूल अर्पित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा Snake Island युक्रेन की विजय का प्रतीक बन गया है Snake Island पर रूस की नेवी ने 24 फरवरी 2022 को हमला किया कुछी घंटों बाद रूस ने इस पर कप्जा कर लिया रूस ने युक्रेनी नेवी के सैनिकों को सरेंडर करने के लिए कहा युक्रेन के सैनिकों ने रूस को रेडियो पर कहा भाड में जाओ युक्रेनी सैनिकों का ये संदेश दुनिया भर में वाइरल हो गया युक्रेन के सैनिकों को रूस ने बंधग बना लिया जून 2022 में युक्रेन ने Snake Island को फिर जीत लिया इसलिए जिलेंस की युक्रेन की विज़े के प्रतीक बन चुके टापू पर पहुँचे और राष्टर के नाम संदेश जारी किया जुद्ध के भले ही 500 दिन पूरे हो चुके हो और नेटों की मदद के भी लगभग इतने ही दिन पूरे हो चुके हैं लेकिन अमेरिका ने इस मौके पर जो कहा है उसके माइने एहम है पेंटेकन ने कहा है कि काउंटर ओफिंसिफ से उमीदों के मताबिक नतीजे नहीं मिले युक्रेन हथियारों का सही इस्तवाल नहीं कर पाया हम ये निश्चित करना चाते हैं कि युक्रेन को आर्टिलरी की कमी ना हो इसलिए युक्रेन को क्लस्टर बम दिये जा रहे है युक्रेन आर्टिलरी का बड़ा हिस्सा काउंटर ओफिंसिफ में गवाँ चुका है अब अमेरिका के बाज भी हत्यारों की कभी हो रही है और इसी लिए 500 दिन प्रतिपंधित हो चुके क्लस्टर बम भेजने पर मोहर लगा दी गए यूटर रिपोर्ट टीवी नाइन भारत परश यूकरेन की जमीन के अमेरिकी हत्यारों का खात्म और सीरिया के आस्मान में ड्रोन का सामना पिशले तीन दिनों से जो हो रहा है उससे पुतिन की इसी रणीती का एसास हो रहा है अमेरिका को डारेक्टली चैलेंज करने के रूस अमेरिका को उकसान की कोशिश कर रहा है तीनों दिनों हाथ से टल गए हैं और किसी भी देश को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन इस सिल्सला आगे बढ़ा तो महायुदी की वज़ा भी बन सकता है तारीक पांच जुलाई दोहजार तेज़ जगह सीरिया अमेरिकी ड्रोन के सामने रशन फाइटर जेट्स ने उडान भरी अमेरिका के आरोप के मताबिक रशन फाइटर्स जान बूज का ड्रोन के सामने आए लेकिन हाथ सा टल गया और अमेरिका के ड्रोन सुरक्षित रहे तारीख 6 जुलाई 2023 सीरिया पर नज़र रखने वाला अमेरिकी MQ-9 रीपर आस्मान में था तभी रूस की लड़ा को विमान ड्रोन के करीब आ गए रॉशन विमानों ने फ्लियर्स दागने शुरू कर दिये अमेरिकी वायू सेना के मताबिक रॉशन विमानों ने ड्रोन के सामने विमान का आफ्टर बर्नर आउन कर दिया धुएं की वज़े से ड्रोन का कैमरा कुछ देर के लिए तस्वीरे नहीं ले सका तारीख 7 जुलाई 2023 जगे सीरिया लगातार 30 दिन फिर वही हुआ लगातार 30 दिन आस्मान में फिर रॉशन फाइटर जेट्स अमेरिकी ड्रोन के सामने आ गए अमेरिका की तमाम आपत्यों को नजर अंदास करते हुए 30 दिन भी रॉशन पाइलेट में वही किया जो पिछले दो दिनों में किया गया था साथ जुलाई को फिर रॉशन फाइटर ड्रोन के सामने आ गए सीरिया में अमेरिका के 3 MQ9 रीपर ड्रोन ओर रहे थी रॉशन फाइटर 18 बार ड्रोन के करीब से गुजरा दो घंटे तक रूस का फाइटर जेट ड्रोन के करीब मंडराता रहा दुनिया की दो ताकत्वर रेशों की प्लानिंग और आक्शन से अब ये यकीन होने लगा है कि युक्रेन युद्ध का दायरा बहुत बड़ा हो सकता है पिछले सवा साल से जो आशंकाए हैं वो सच साबिट हो सकती है तीन दिन से तनाव युक्रेन से बहुत दूर लेकिन ये इसलिए क्योंकि युक्रेन में अमेरिका की मौजूदगी सीधे तोर पर नहीं है लेकिन सीरिया में तो बाकाइदा अमेरिकी फौज मौजूद है वहाँ मौजूद अमेरिकी सेना ही ड्रोन को अपरेट करती है और शायद इसलिए अमेरिका को चुनोती देने के लिए रूस ने सीरिया के आसमान को चुना है TV9 भारत Вर्ष ने एक दिन पहले ही आपको बताया था कि सीरिया के ऐरस्पेस में वर्चस हैं करना अब रूस का सबसे बड़ा मकसद है रूस की सेना अब सीरिया में युद्धा भ्यास भी करेगी युद्धा भ्यास का मकसद सीरियान एरस्पेस पर कंट्रोल करना है रूस की Electronic Warfare Units युद्धा भ्यास में शामिल होगी लगातार तीन दिनों से अमेरिका और रूस सीरिया के आस्मान में आमने सामने है इसकी एक वज़े नेटो की बैठक को भी माना जा रहा है लिध्वानिया के विलिनियस में 11-12 जुलाई को होने वाली नेटो की बैठक में रूस के हमले के खिलाव युक्रेन की मदद और उसकी नेटो सदस्यता के मामले पर एहम चर्चा होगी रूस को इसकी जानकारी मिल चुकी है लेकिन पुतिन के गुस्से की वज़े एक और खबर भी है जिसके मताबिक नेटो की सेना अब युक्रेन की मदद के लिए सीधे तोर पर भी उतर सकती है आना जा रहा है कि इसी वज़े से सीरिया में रूस के पाइलिट्स अमेरिका के साथ साथ फ्रांस के राफल विमानों के सामने भी आ गए अमेरिका या फ्रांस ने फिलहाल सबर से काम लिया है लेकिन रूस का ये उक्सावा एक बड़े महा युद्ध की शिर्वात भी करा सकता है क्योंकि अमेरिका भी रूस को जवाब देने की तैयारी युक्रेन युद्ध की शिर्वात से ही कर रहा है येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत परश और इस बीच बारिश के दिनों में नदियों में बार आम बात है ये कुद्रत का विज्ञान है जिसमें पहाडों से पानी नदी में गिर कर बार के रूप में गंदगी को बहा ले जाने में मददगार होता है लेकिन इनसानों ने अपने मतलब के लिए कुद्रत से खिलवार किया और विज्ञान को चनौती दी इसलिए हम्याजा भी इनसान को ही भुगतना पड़ रहा है पूरी दुनिया में बार इनसानों के लिए मुसीबत का कारण बन गई ज्यादतर जबो पर अब नदियों में सेलाब नहीं बलकि शहरों में सेलाब वाली नदिया वेने लगी है देखे वर्ल फलड रिपोर्ट गुद्रत का कहर बारिश के बाद सेलाब का बवंडर दुनिया के ज्यादातर देशों के अलग-अलग हिस्सों में इस वक्त तकरीबन एक जैसे ही हाला थे कहीं नदियों में आई सेलाब ने हाहा कार मचा रखा है तो कहीं शेहर की सड़कों पर सेलाब के साथ नदिया बै रही है देखकर आप दंग रह जाएंगे लेकिन ये सच है ये बारिश के बाद आई हाहा कारी बाड का कहर है जिसमें सबसे ज़्यादा देहलाने वाली तस्वीरे सामने आई हैं स्पेन से ये स्पेन का जारगोजा शेहर है भारी बारिश के चलते स्पेन के जारगोजा के किनारे से बहने वाली नदी में पानी का स्तर इतना ज्यादा बढ़ गया कि पूरा शेहर नदी की ज़त में आ गया आम लोग अपने काम से सर्गों पर तो निकले लेकिन बाड में घिर गए किसी ने सोचा भी नहीं था कि सलक पर निकलने पर उन्हें इस बाड का सामना करना पड़ेगा ना ही किसी ने कलपना की होगी कि उनके शहर की इमारते और सलक सब नदी में समा जाएंगे बाड की इस तबाही को देखकर कोई भी दहल जाए बचने का कोई रास्ता ही नहीं बचा सडके जलमग्न रास्ते शहर में बहती बाड की तह में समा गए कार और दूसरे यातायात साधन बाड के रास्ते में आए तिनके की तरह बहने लगे लेकिन ये हाल सिर्फ स्पेन का नहीं है ये उस चीन की तस्वीर है जो कुदरत से खिलवार करके त्रकृती को अपने हिसाब से चलाने का ख्वाप देखता है लेकिन कुदरत से दुश्मनी मोल लेने का मतलब है तबाही ये वही तबाही है जो भारी बारिश के बाद बाढ के रूप में दिख रही है वीडियो चौंकिंग के वानजोगा है जहां अचानक बाढ आ गई जो जहां था वही रुक गया लेकिन सैलाप नहीं रुका दावे के तहद इस बाढ में कई घर तबाह हो गए आकड़ों में 15 लोगों की मौत और कई लोगों का लापता होना दर्च हो गया नमस्कार आप देख रहे हैं सुपर प्राइम टाइम मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन सुपर प्राइम टाइम की शुरुआत आज की बड़ी खबर के साथ 6 जुलाई की रात को क्रेमलिन में पुतिन ने राच्टिय सुरक्षा परिशद की आपात बैटक बुलाई है और इस बैटक में सुरक्षा परिशद के सभी सदस से शामिल नहीं किये गए बलकि वही लोग बुलाई गए जो स्थाई तौर पर परिशद के सदस से हैं यानिकी पुतिन के एकदम बरो से मनसायोगी ही इस बैटक में शामिल हुए दो घंटे की बैटके बाद रूस के पूरवी और पश्मी छोर पर बने दो एर बेस पर हल चले तेज हो गई है शुरू हो गई है चार न्यूकले बॉम्बस थे वहां से उडान भरी और एक आग्तिक की तरफ रवाना हो गए और इसकी बाद वशिंग्टन से कीव का कोन की घंटिया बजने लगी वो तिन ने आखिर ऐसा क्या कदम उठाया क्यूं उठाया और आखिर क्या होने वाला है इस रिपोर्ट में समझे पॉलिंड में ऐसा परमाडू जाल बुना गया है जिससे महा सागर से महा विनाश का बवंडर कभी भी शुरू होने का खत्रा मन्रा रहा है महा विनाश की स्त्रिकोर ने ऐसे समीकरन बना दिये हैं कि धर्ती पर सबसे बड़े परमाडू हमले की आशंका बढ़ती जा रही है इस त्रिकोर में धर्ती के सबसे उपरी हिस्से पर व्यू रचना की है व्लादिमर पोतिन ने पोतिन ने ऐसा किया क्योंकि पॉलन की जमीन पर अमेरिका की हत्यार तैनात हो रहे हैं और बिटन अंतरिक्ष से परमाडू हमले की तैयारी पूरी कर चुका है जून के आखरी दिनों में व्लादिमर पोतिन जब परमाडू व्यू रचना कर रहे थे तो उनका सबसे बड़ा कदम था बेलारूस में एटम बम की तैनात ही पॉश्वी देशों की नजर इस मूव्मेंट पर गड़ी थी और जून के आखरी हफते में व्यूस्टन मीडिया ने रूस के उन परमाडू ठेकानों की सैटलाइट तस्वीरे भी जारी की जहां पॉतिन के टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन तैनात किये जा रहें इन सैटलाइट तस्वीरों के जारी होने के बाद 6 जुलाई को बेलारूस के राष्टपती एलेक्सेंडर लोकाशेंको ने दुश्मनों को चेतावनी जारी कर दी हम प्रमाणू हत्यारों से किसी पर हमला नहीं कर रहे हैं यह आत्मरक्षा के लिए हमसे मत उल्चो और इन हत्यारों की वज़े से चुनता में ना पड़ो लेकिन बेलारूस पर आक्रमन किया तो जबाब बहुत घहतक होगा अरूजय नो येसे वे सविर्शीट अग्रेसिय। उसमें पुतिन की मोर्चे बंदी के बाद से ही पॉलंड ने परमाणू हत्यारों की मांग की थी। पॉलंड सरकार ने कहा था कि वो नेटो परमाणू सहयोग संगठन कारिक्रम में भागीदार बनना चाहते हैं और उनकी जमीन पर परमाणू हत्यार तैनात किये जाएं। नेटो की परमाणू हत्यार तैनाती घोशना के बाद ही रूस ने विश्व विनाश के संकेत जारी कर दिये। रशन फेडरेशन के लिए समस्या खड़ी करने वाले देश कभी सफल नहीं होंगे। उनकी हर रणीती नाकाम होगी। परमाणू मिजायले तैनात है। पॉलन की इंटेलिजन्स रेपोर्ट है कि रूस ने दस अलग-अलग लास के नुकलियर बॉम्बर्स आक्तिक बेस पर तैनात कर दिये। इन सभी बॉम्बर्स पर नागासा की एरोशिमा पर गिरे बमों से 50 गोना ज्यादा क्षमता वाले वार हिट लगे हुए है। रूस इस ख्षेतर में सबसे बड़ा और सबसे मजबूत जंग-बास है। माना जाता है कि आक्तिक ख्षेतर में रूस का मुकाबला नेटो देशों की सारी सेनाए भी नहीं कर सकती हैं। क्योंकि उसकी Arctic infrastructure के सामने नेटो के सारे देश कमजोर है यहाँ air defense को चकमा देने वाली hypersonic nuclear missile तेनाथ है globe पर नजर आ रहे हरे रंग के anchor वाले निशान आर्किक में नेटो देशों के नेवल बेस है और लाल रंग वाले आंगर के निशान रूस के नेवल बेस है रूस ने आर्किक में port, infrastructure और जहाजों पर खूब खर्च किया है और इसी तरह हरे रंग वाले हवाई जहाज के निशान नेटो के air base है और लाल रंग के रूस के air base है आर्किक में रूस की हवाई पटियां और air base सभी नेटो देशों के infrastructure को मिलाने के बाद भी सबसे ज्यादा है और इसी तरह रूस की ground force की बात करें तो वो भी सभी नेटो देशों से ज्यादा संख्या में आर्किक में तैनात है आर्किक बेश से रूस ने अपनी परमाडू वियो रचना तयार कर ली है आर्किक सरकल में नेटो के कई देशों पर सीधा खत्रा खासतोर से नौडिक रीजन में आने वाले देश नौडिक समू में पाच देश हैं जो उत्तरी येरोप के हैं स्वीडन को छोड़ दे तो बाकी चारो देश नेटो संगठन का हिस्सा है इन सभी देशों पर पोतिन की आर्किक परमाडू तैनाती से सीधा खत्रा मन राने लगा है 11-12 जुलाई को लिथुआनिया की राजधानी विलिनियस में नेटो की बैठक होने वाली है इस बैठक में रूस को घेरनी की प्लैनिंग तैयार की जाएगी उससे पहले ही रूस ने नेटो के चार नौडिक सदस्यों सहित पाँचवे संभावित सदस्य स्वीडन के खिलाफ परमाडू घेरा बंदी कर दी है आशंका है कि जुलाई का महीना विश्व विनाश की चिंगारी भड़काने वाला है योगि अमेरिका भी मान चुका है कि इसी महीने में पोतिन परमाडू हमले का ट्रिगर दबा सकते हैं इसी लिए ब्रिटिन ने भी खत्रा महसूस करते हुए अंतरिक्ष के परमाडू हमले का प्लान तयार कर लिया है ब्रिटिन अंतरिक्ष से धर्ती पर आटमी हमले की तयारी कर रहा है बिटन ने भी चीन की तरह लॉंग मार्च ओकट बनाने का कारिक्रम शुरू कर दिया है इस ओकट की मदद से बिटन निूटियर मिजल लॉंच करेगा हलाकि चीन की तरह नूटियर अटैक करने के लिए बिटन को अभी हाइपर सौनिक तक्नीक हासिल करनी होगी पूरा यूरोप एक जुट होकर रूस को घेरने और युद्ध हरानी की तैयारी में जुटा है यही फुतिन के क्रोध की वज़े है अगर रूस के खिलाब नेटों की मोर्चे बंदी और तेज हुई तो आतिक बेश से न्यूक्लियर हमला तैय माना जा रहा है यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन अरट वरच बड़ी खबर इस बीच ये कि यूकरेन की मदद के लिए अमेरिका टांक बेज रहा है बंगोला बारूद बेज रहा है यहां तक की मिसाइल डिफेंस भी बेज रहा है मगर अब यूकरेन को एक ऐसे विनाशक हतियार की सप्लाई होनी है जो दुनिया के करीब 120 देशों में प्रतिबंदत है जिसके युद्ध में इस्तमाल करने पर बान लगा हुआ है और आप जानते हैं कि इस विस्पोटक हतियार पर प्रतिबंद खुद अमेरिका ने लगाया है लेकिन आपको ये बता दे कि इसी विनाशक बंग के इस्तमाल से सुपर पावर ने 68 साल पहले एक मुल्क में तबाही मचाई थी भीशन नरसनहार किया था खरीब 9 सालों तक हर 8 मिनट में एक बंग गिराया था तो क्या उसी युद्ध नीती का इस्तमाल अब रूस के खलाप होगा आखर क्या है बाइडिन का उपरेशन रोलिंग थंडर देखिए एक ऐसा विनाशक जिसका इस्तमाल युद्ध में नाजाएज है एक ऐसा विस्फोटक बंग जिससे दुनिया के करीब 100 देशों ने बैन कर रखा है एक ऐसा घातक हत्यार जिसके प्रहार भर से ही भीशर नरसंखार हो सकता है अब उसी प्रलेंग कारी बंग से युक्रेन तबाही मचाएगा रूस की सर्जमी को दहलाएगा 200 दिनों से जारी रूस युक्रेन बॉर में संसनी मचाएगा जी हां युक्रेन को अमेरिका ने एक ऐसा हत्यार देने पर हामी भरी है जिस पर खोद अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया और जानते हैं वो क्या है? क्लस्टर बाह जिसकी सप्लाई जल्द ही युक्रेन को होने की संभावना जताई जा रही है क्योंकि काउंटर ओफिंस फेल होने के बाद युक्रेन ने अमेरिका पर युद्ध सामगरी भेजने का जबरदस्त दबाव बनाया है और जानते हैं युक्रेन की सिर्फ एक दिमांड है और वो है प्रतिबंधित क्लस्टर बम की खेब ऐसे में दावा ये भी किया जा रहा है कि युक्रेन के दबाव के चलते अमेरिका क्लस्टर बम भेज सकता है प्रेसिडेंट बाइडन क्लस्टर बम की सप्लाई पर मोहर लगा सकते हैं अगर युएस डिफेंस ने क्लस्टर बम की खेब युक्रेन डेलिवर कर दी अगर युक्रेनी सेना ने रूस पर क्लस्टर बम दागे तो फिर भीशन तबाही तय है ठीक वैसे ही जैसे पचास के दशक में वियतनाम वार में हुई थी वैसे तो इतिहास में कई भयानक युद्ध लड़े गए लेकिन 68 साल पहले एक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें लाखों लोगों की माथ हुई और ये जंग करीब 20 साल तक चलती रही क्योंकि ये जंग USSR और US के Cold War की चपेट में आई और देखते ही देखते वार की चपेट में लाखों लोग आ गए भीश और नर संखार हुआ क्योंकि इस जंग में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तिबाल किया था वियतनाम वार ना ही किसी खर्दाने और ना ही कुछ जताने के लिए लड़ी गए बल्कि ये युद्ध वियतनाम में शांती और आजादी के लिए हुआ बगर सोवियत संग और अमेरिका की प्रोपगेंडा को सेटिस्फाइ करने के लिए जो युद्ध 20 सालों तक चला उसे इतिहास कभी नहीं भूला क्योंकि 1955 से 1975 के बीच वियतनाम युद्ध लड़ा गया जिसे दूसरे इंडोचाइना वार के नाम से जाना जाता है ये जंग वियतनाम के ही दो हिस्सों में लड़ी गई थी पहला नौथ वियतनाम और दूसरा साउथ वियतनाम था नौथ वियतनाम की मदद चीन और युएससार ने की वही साउथ वियतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरिका सीधे जंग में कूद गिया और उसने North Vietnam के खिलाफ शुरू किया Operation Rolling Thunder जिसका मतलब उत्री वियतनाम पर भीशन बंबारी और इसके लिए अमेरिका की ताकत पर फॉज ने आस्मान से क्लस्टर बंबा गए अंगिनत और बेहसाब तरीके से North Vietnam के हर टेरेन हर इलाके में आस्मान से ताबर तोड बंबारी की गई लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्री वियतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिका बॉखला गया और उसने वायू सेना के जरिये दक्षिलपूर एशिया के छोटे से देश लाउस पर बंबों के बरसाथ ही कर दे आप ये जानकर हैरान रहे जाएंगे कि अमेरिका ने 1964 से 1973 तक यानि पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की इस दौरान हर 8 मिनट में एक क्लस्टर बंब लाउस पर दागा गया वही नौत वियतनाम पर करीब 26 करोड क्लस्टर बंब दागे गए दावा किया जाता है कि अमेरिका ने वियतनाम वार के दोरान सिर्फ लाउस में ही हर रोज करीब 15 करोड रुपे की लागत के बंबर साए अलागी 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दवाव का सामना करना पड़ा जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हट गया था वहीं U.S.S.R. और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने दक्षणी वियतनाम के बड़े शेहर साइगोन पर कबजा कर लिया इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समाथ हुआ था लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी क्योंकि वियतनाम वार में करीब 1.2 मिलियन लोगों की माथ हुई तीर लाक से ज्यादा लोग खायल हुए वही 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारेंगे वियतनाम में आज भी अमेरिकी क्लस्टर बम की तबाही के सबूत देखे जा सकते हैं आज भी वियतनाम क्लस्टर के बारुदी मंजर से खौफ सदा है लेकिन हैरानी इस बात की है कि सिर्फ भी अतनाम ही नहीं बलकि पैन के बावजूद अमेरिका ने सीरिया, यमन, अफगानिस्तान, लेबनन और भाकन में भी क्लस्टर बम का इस्तवाल किया है जिसका असर भी गहरा पड़ा है ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर बम देने का दबाव बनाया रिजिडेंट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी देती अलाकि ये क्रेम्बलिन के लिए उकसावे की कारवाई है आखिर क्यों ये भी जान लीजिए 2008 में डबलिंग में कन्वेंशन ओन क्लस्टर म्यूनिशन नाम से एक अंतराश्ट्रे संधी की गई जिसके तहत क्लस्टर बमों को रखने बेचने या इस्तिमाल करने पर रोक लगाई गई क्योंकि एक क्लस्टर बम कई धमाके करने के लिए कुख्यात है क्लस्टर बम से हमले का मतलब एक बहुत बड़े अलाके में एक ही वक्त में बेसाप तबाही मचाना होता है क्लस्टर बम जहां भी फटता है वहां सैनने अड़े, मिलिटरी बेस और इसकी चपेट में आए इनसान भी बेमौत मारे जाते हैं इस विनाशक बम को फाइटर जेट या फिर ड्रोन के जरिये दागा जा सकता है और इतना ही नहीं क्लस्टर बम को जमीन से भी फायर किया जा सकता है ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं क्योंकि मुखे बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निरधारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुँचाते हैं और यही वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तमाल करने पर पाबंदी लगाई गई और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तमाल पर बैन लगा हुआ है बावजुद इसके कई देशों पर युद्द के दौरान इसके इस्तमाल के आरोप लगते रहे हैं मतलब साफ है भले ही अमेरिका ने युक्रेन के दबाव में क्लस्टर बम देने का वैसला लिया हो अलग इसके पीछे की रणीती गया है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है लेकिन अगर बाइडन के इस कदम पर पोतिन का माथा ठंका तो यकीन मानिए रूस माहा विनाशक हतियार यानी एटम बम के इस्तमाल से भी हिचके का नहीं वैसे भी पोतिन न्यूक्लियर विपन्स के इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके है अगर रूस पर किसी भी तरह की आचाई तो पलग जपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया लेकिन आखिरकार जंक नौत वियतनाम नहीं जीती और इस बार तो अमेरिका के सामने रूस जैसा महावली है जिसके बारुदी जखीरे में क्लस्टर बंभी है और बर्मालू बंभी ब्यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बर्ष बड़े खबर इस वक्त आ रहे है क्रिमिया में रूस का भीशन अटाक हुआ है यूक्रेणी फोस के क्याम पर हमला किया गया है जंगल में छिपे यूक्रेणी सैनिकों पर हमला हुआ है घातक हमले का विडियो सामने आ गया आकरिमिया में ये तस्वीर आपको हम दिखा रहे है यूक्रेणी फोस के क्याम पर हमला किया गया है वो तारीख करीब आ रही है जब नेटो यूक्रेण के लिए कई बड़े ऐलान कर सकती है रूस के खलाफ कई बड़े फैसले लिये जा सकते है लेकिन उससे पहले पुतिन यूक्रेण को इतनी बुरी हालत में पहुचाने की कोशिश में है कि नेटो को यूक्रेण को समलने में ही लंबा वक्त लग जाए यही वजा है कि यूक्रेण पर रूस के सैनिको का ताबड तोड प्रहाड जारी है पुतिन के सैनिक दक्षिन और उत्तर दोनों तरब से मताबिक भयंकर जंग के बीच यूक्रेन के कई सैनिकों की मौत हुई है 12 जुलाई की डेड्लाइन फिक्स है तब तक प्रहार की रफ्तार यो ही रहने वाली है राशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है सेना के कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लियर मेसेज है 12 जुलाई तक यूक्रेन को बहुत बड़ा नुक्सान पहुचाने का ओर्डर है रूस की स्पेशल मिशन के बाद यूक्रेन का कांटर ओफिंस जगा जगा नाकाम हो रहा है वार्जोन से आ रही तस्वीरों और आकड़ों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार दिन यूक्रेन के लिए बेहत भारी रहने वाले हैं जेपुरीजिया में हमला 200 सैनिकों की मौत जेपुरीजिया के भीशन जग में एक बार फिर रूस यूक्रेन पर भारी पड़ा है लेटिस रिपोर्ट के बताविक यहां यूक्रेन के सैनिकों के हमले का मौ तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने हथियारों समेथ युक्रेण के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेण का एक स्यू 25 लड़ा को विमान क्रैश हो गया एक बिटिश आर्टिलरी गन एक MSTAP होविट से सिस्टम नस्ट कर दिया गया क्रिमन्या में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहां रशन सेना के टार्गेट पर युक्रेणी फोर्स का कैम था यहां जंगल में छिपे युक्रेणी सैनिकों पर हमला हुआ पाकमत को वापस हासिर करने की कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्ट्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अब ड्रोन गन से लैसें और युक्रेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सुमी पर रूस का ताबर तोड़ प्रहार जारी है सुमी के दस इलाकों पर गोला पारी की गई रूस के सैनिकों ने सुमी में 111 गोले दागे है बेलकुरोथ में एक बार फिर थमाकों की आवाज सुनी गई بیلکوروت کے گورنر کے مطابق शहर में कई जिगों पर कोला पारी की गई रूस की कामयाबियों के पीछे अमेरकी एजंसी ने युक्रेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेरकी एजंसी के मताबिग तीन ऑलाको में युक्रेन का कांटर आफंस कामयाब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से दक्षिन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजाईलो और ड्रोन से हमला किया है जेपुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग जॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान कवाई है लीमन में 6 लोगों की माथ हो गई है लीमन में 5 लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार दागने की शक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉडर पर रूस के सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टार्गेट के गरी मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेणी ड्रोन का प्रहा युक्रेण ने ये वीडियो जारी किया है दावा किया जा रहा है कि कामिकाजे डोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाया गया है। युक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्बर्ट वेइकल्स को तबाह करने का दावा किया है। हथियारों की नई खेप भेजी जा रही युक्रेन। रूस के हमले में युक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके हैं। अब इटालियन होविट्सर युक्रेन आने के लिए तयार है। होविजजर ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल युक्रेन के सैनिकों तक पहुँचाए जाएंगे जेपुरीजिया में 200 युक्रेनी सैनिकों की मौत की खबर है लेकिन युक्रेन का दावा है कि रूस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है युक्रेन का दावा है कि जेपुरीजिया में युक्रेन ने रूस के एक सैन्य ठेकाने को तमाह कर दिया ड्रोन अटैक में रूस के कई हत्यार भी नश्ट हो गए इस बीच रूस के रक्षा मंत्री ने ट्रेनिंग ग्राउंड का दौरा किया है रूस का ये ट्रेडिंग ग्राउंड ने सेनिकों को युद्ध के लिए तयार कर रहा है युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेजडेंट जेलेंस्की ने युद्ध में मरने वालों को श्रिधान जली दी है दोनों देशों के अपने अपने तावे हैं द्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलेरी को खत्म करने के मिशन पर हैं पुतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युक्रेन के सेनिय ठेकानों को औरी तरह से तबाह किया जा सके दाकि नेटो अगर युक्रेन को बारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है बड़ी खबर इस वक्त बाकमुत में युक्रेनी काउंटर अफेंसिव फेल हुआ है युक्रेन के ड्रोन अटाक को किया गया है नकाम ड्रोन गन से लेस रूसी सैनिको का अक्शन हुआ है रूसी फोर्स का दावा है कई युक्रेनी ड्रोन इसमें तबाह हुए है यूक्रेन के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आमी वागनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजन की बगावत पूरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरंड से भी सब वाकिफ है लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजन अचानक कहीं लापता हो गए उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानक पोलेंड की बढ़ी हलचल है अखर क्या है इसके कारण देखिए इस रिपोर्ट में 25 जून 2013 सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खोले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाफ मोर्चा खोलना हत्यार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजने करना गुस्सा देखाना सब ने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संघर्ज का कारण बना 24 जून 2013 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत ये वीडियो पूरी दुनिया ने देखा था सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच ये सीधा संघर्ज था लेकिन 5 जून आते आते बेलरूस की ब्रेजडन लुकाशेंको के हस्तक शेप से समझोता हुआ और इसी तारीख से प्रिगोजन को किसी ने नहीं देखा दावाहे कि प्रिगोजन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन ले ली है और सवाल बेलरूस में लगे वैगनार लड़ाकों के कैम पर खड़े हो गए क्या प्रिगोजन की बगावत और समझोता दिखावा है क्या रूस की न्यूक्लिय कॉलनी में वैगनार तैनाथ है? क्या प्रिगोजिन ही न्यूक्लिय सेंटर को तैयार कर रहे है? सवाल बेलारूस में वैगनार लड़ाकों के लिए बनाए गए इन कैम्प से ही जन्मे है ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्प जिस जगह पर बनाया गया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की न्यूप्लियर साइट से महज़ 25 किलोमीटर दूर है यानि बेलरूस में वैगनार्स की कैम्प साइट ओसी पोविची के 25 किलोमीटर के दाएरे में ही रूस ने अपने न्यूक्लियर हत्यार तैनात किये हैं अलगी रूस इन हत्यारों को अपने नियंतरन में बताता है लेकिन वैगनार की तैनाती से संदे गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत के बात से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी न्यूक्लियर साइट को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हो इसलिए रूसी आर्मी और सीक्रिट एजेंट से प्रिगोजिन को खत्रे के आशंका किसी भी पक्षने नहीं जताए अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैगनर यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैगनर यूनिट तुरंट सक्रिया हो जाएगी वैगनर ग्रूप और उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लुकाशेंको को वैगनर ग्रूप और येवगनी प्रिगोजिन पर पूरा भरोसा है लेकिन सवाल यह है कि लुकाशेंको को प्रिगोजिन पर इतना भरोसा है क्यों रूस यूकरेन जंग में न्यूकलियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है लेकिन नेटो की हलचल बता रही है कि प्रिगोजिन को लेकर उठ रहे सवाल बिलकुल सही दिशा में है सेंटर बेलरूस हो सकता है लुकशेंको के प्रिगोजिन पर भरोसर का कारण नेटो की हलचल ही है जो बता रही है कि रूस का निूकलियर अक्षन जेपुरीजिया निूकलियर प्लांट से नहीं होगा बलकी बेलारूस से होगा तो भी उट्रेन के खिलाफ नहीं बलकी नेटों के खिलाफ और इस नूक्लियर सेंटर की कमान प्रिगोजिन के हाथ में होगी ताकि रूस पर सवाल खड़े होने से पहले सस्पेंस बना रहे और इसका प्रमाण है बलकी तैनाती जुलाई से पहले ही हो चुकी थी लेकिन अभी हल चल ज्यादा है टैंक, सैनिक, बलारूस सीमा पर तैनात किये जा रहे है जिससे पता चलता है कि बलन पर वैगनार ग्रप की बलारूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब लिथुआनिया में नेटों की खास बैठक प्रस्तावित है तावे की तहद पोलन की बारवी मेकेनाइस डिविजन की हलचल बढ़ी है पोलन की इसी डिविजन ने ओपरेशन की घोशना कर दी है कारवाई के तहद बॉर्डर पर 1000 सेनिकों की तैनाती की जा रही है वही 200 युनिट मिलिटरी एक्विप्मेंस भी बेलरूस बॉर्डर पर पहुँच गए है इसका साफ मतलब है कि आने वाले दिनों में बेलरूस बारूद सेंटर होगा और वैगनार चीफ के अंडरग्राउंड होने का असली मकजद इस बारूदी सेंटर को अक्टिव करना है ताकि लेथुआनिया में बैठक के बाद न्यूकलियर आक्शन में बेलरूस को रूस की ढाल के रूप में इस्तिमाल किया जा सके और ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि वैगनार ग्रूप का रूसी आर्मी से अनुबंध खत्म हो चुका है बैलरूस ने वैगनार को शरन दी है लेकिन अनुबंध नहीं है बैलरूस में तैनाद न्यूकलियर वेपन पर प्रिगोजिन का कबज़ा संभव है और राश्टिव वादी प्रिगोजिन न्यूकलियर वेपन इस्तमाल के लिए स्वतंत्र है ग्रणीती के जानकार भी इस आशंका से इंकार नहीं कर रहे हैं इसलिए 11-12 जुलाई को नेटों की बैठक के बाद वेगनार के लबादे में रूस का विनाशकारी आक्शन देखने को बल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वेगनर के डर से पोलान ने बेलरूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेस कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के नूकलियर सेंटर के पास वेगनर ग्रूप का कैम्प हुना पोलिंज के लिए डर का मुख्यकारन है लेकिन फिलहाल किसी के पास कोई पुखता जानकारी नहीं है यानि प्रिगोजिन की पगावत, क्रेमलिन के खिलाब बयान, रोस्तोव और वोरोनिश पर कबजा, समझोता और फिर बेलरूस में शरण सब कुछ संदेह के ताइरे में है यहां तक की सबसे बड़ा सस्पेंस प्रिगोजिन के गाइब होने पर है क्या वाकिल प्रिगोजिन के सहारे, न्यूपिये संधार का प्लान तयार कर दिया है यूरो रिपोर्ट, टीवी नाइन, भारत रूस्त ने मार गिराया सुखोई 25 लडाकु विमान बड़ी जानकारी आ रही है, यूकरेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूकरेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्रा मंत्राले की प्रवक्ता का एदावा है रूसी एर डिफेंस ने यूकरेनी हमला नाकाम किया है 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट हुए है तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूकरेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 वा दिन है और इस मौके पर यूकरेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आईलैंड का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्रधांज्री अरपित की 500 दिन पूरे होने पर जेलंस्की ने कहा है कि यूकरेन ने उमीद नहीं छोड़ी बलकि इरादा क्रीमिया को आजाद कराने का है लेकिन यूद के 500 दिन पेंटेगन ने काया है कि यूकरेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी मिराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूकरेन से मदद का हाथ खीट सकता है यूद में यूकरेन का इतने दिनों तक ठीके रहना ही अपने आप में एक बड़ी बात है यूकरेन, नेटो और अमेरिकी खेमे के देशों से मिलने वाले सहयों की बदौलत ही जंगर रहा है जिस यूद को एक हफते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके यूद के 500 दिन जिलन्सकी ने यूकरेन के विजय और सहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दौरा किया एक नाव पर सवार होकर जिलन्सकी स्नेक आलेंड पहुँचे स्नेक आलेंड पर जिलन्सकी ने यूकरेन का जंडा फैराया और शुपकाम नाय थी स्नेक आलेंड पर पहुँचे जलन्सकी ने शहीदों के समारक पर भूल अरपित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा स्नेक आलेंड युक्रेन की विजे का प्रतीक बन गया है स्नेक आलेंड पर रूस की नेवी ने 24 फरवरी 2022 को हमला किया कुछी घंटों बाद रूस ने इस पर कबजा कर लिया रूस ने युक्रेनी नेवी के स्नेको को सरेंडर करने के लिए कहा युक्रेन के स्नेको ने रूस को रेडियो पर कहा भाड में जा युक्रेनी स्नेको का ये संदेश दुनिया भर में वाइरल हो गया युक्रेन के सेनिकों को रूस ने बंधग बना लिया जून 2022 में युक्रेन ने स्नेक आइलन्ड को फिर जीत लिया इसलिए जिलेंस की युक्रेन की विज़े के प्रतीक बन चुके टापू पर पहुँचे और राष्ट्र के नाम संदेश जारी किया युद्द के भले ही 500 दिन पूरे हो चुके हो और नेटों की मदद के भी लगभग इतने ही दिन पूरे हो चुके हैं लेकिन अमेरिका ने इस मौके पर जो कहा है उसके मायने एहम है पेंटेकन ने कहा है कि counter-offensive से उमीदों के मताबिक नतीजे नहीं मिले युकरेन हतิारों का सही इस्तबाल नहीं कर पाया हम ये 여기서 करना चाते हैं कि युकरेन को आर्टिलरी की कमी नहीं हो इसलिए युकरेन को cluster bump दिये जा रहे है युक्रेन आर्टिलरी का बड़ा हिस्सा काउंटर ओफिंसिव में गवा चुका है अब अमेरिका के बाज भी हत्यारों की कभी हो रही है और इसी लिए पांसोवे दिन प्रतिपंधित हो चुके क्लस्टर बम भेजने पर मोहर लगा दी गए युक्रेन की जमीन को अमेरिकी हत्यारों का खात्म और सीरिया के आसमान में ड्रोन का सामना पिशले तीन दिनों से जो हो रहा है उससे पुतिन की इसी रणीती का एसास हो रहा है अमेरिका को डारेक्ली चैलेंज करने के लिए पुतिन ने सीरिया को चुना है यहां तीन दिनो अमेरिका ड्रोन के जर्ये सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी है और ऐसा लग रहा है जैसे रूस अमेरिका को उकसाने की कोशिश कर रहा है तीनों दिनों हाथ से टल गए हैं और किसी भी देश को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन इसलसला आगे बढ़ा तो मह युद्ध की वज़ा भी बन सकता है अज़र रखने वाला अमेरिकी MQ9 Reaper आस्मान में था। तभी रूस की लड़ा को विमान ड्रोन के करीब आ गए। रॉशन विमानों ने फ्लेर्स दागने शुरू कर दिये। अमेरिकी वायू सेना के मताबिक रॉशन विमानों ने ट्रोन के सामने विमान का आफ्टर बर्नर आउन कर दिया। धुएं की वज़े से ट्रोन का कैमरा कुछ देर के लिए तस्वीरे नहीं ले सका। नारीक 7 जुलाई 2023 जगे सीरिया। लगातार तीसरे दिन फिर वही हुआ। लगातार तीसरे दिन आस्मान में फिर रॉशन फाइटर जेट्स अमेरिकी डोन्स के सामने आ गए। अमेरिका की तमाम आपत्यों को नजर अंदास करते हुए तीसरे दिन भी रॉशन फाइलेट्स ने वही किया जो पिछले दो दिनों में किया गया था। साथ जुलाई को फिर रॉशन फाइटर ध्रोन के सामने आ गए। सीरिया में अमेरिका के तीन MQ-9 रीपर द्रोन ओर रहे थे। रॉशन फाइटर अठारा बार द्रोन के करीब से गुजरा, दो घंटे तक रूस का फाइटर जेट द्रोन के करीब मंडराता रहा। धुनिया के दो ताकतवर रेशों की प्लानिंग और आक्शन से अब ये यकीन होने लगा है कि युक्रेन युद्ध का दायरा बहुत बड़ा हो सकता है। फिछले सवा साल से जो आशंकाए हैं वो सच साबित हो सकती है। तीन दिन से तनाव युक्रेन से बहुत दूर लेकिन ये इसलिए क्योंकि युक्रेन में अमेरिका की मौझूद की सीधे तोर पर नहीं है। लेकिन सीरिया में तो बाकाइदा अमेरिकी फॉज मौजूद है। वहां मौजूद अमेरिकी सेना ही ड्रोन को अपरेट करती है। और शायद इसलिए अमेरिका को चुनोती देने के लिए रूस ने सीरिया के आसमान को चुना है। TV9 भारत वर्ष ने एक दिन पहले ही आपको बताया था कि सीरिया के एर स्पेस में वर्चस्व कायम करना अब रूस का सबसे बड़ा मकसद है। रूस की सेना अब सीरिया में युद्धा भ्यास भी करेगी। युद्धा भ्यास का मकसद सीरियान एर स्पेस पर कंट्रोल करना है। रूस की Electronic Warfare Units युद्धा भ्यास में शामिल होगी। लगातार तीन दिनों से अमेरिका और रूस सीरिया के आसमान में आमने सामने है। इसकी एक वज़े NATO की बैठक को भी माना जा रहा है। लिध्वानिया के विलिनियस में 11-12 जुलाई को होने वाली NATO की बैठक में रूस के हमले के खिलाव युक्रेन की मदद और उसकी NATO सदस्यता के मामले पर एहम चर्चा होगी। रूस को इसकी जानकारी मिल चुकी है लेकिन पुतिन के गुस्से की वज़े एक और खबर भी है। जिसके मताबिक NATO की सेना अब युक्रेन की मदद के लिए सीधे तोर पर भी उतर सकती है। आना जा रहा है कि इसी वज़े से सीरिया में रूस के पाइलिट्स अमेरिका के साथ साथ फ्रांस के राफल विमानों के सामने भी आ गए। अमेरिका या फ्रांस ने फिल्हाल सबर से काम लिया है। लेकिन रूस का ये उकसावा एक बड़े महायुध की शरुवाद भी करा सकता है। क्योंकि अमेरिका भी रूस को जवाब देने की तैयारी युकरेन युद्ध की शरुवाद से ही कर रहा है। येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत परश और इस बीच बारिश के दिनों में नदियों में बार आम बात है ये कुद्रत का विज्ञान है जिसमें पहाडों से पानी नदी में गिरकर बार के रूप में गंदगी को बहा ले जाने में मददगार होता है लेकिन इंसानों ने अपने मतलब के लिए कुद्रत से खिलवार किया और विज्ञान को चुनौती दी इसलिए खम्याजा भी इंसान को ही भुगतना पड़ रहा है पूरी दुनिया में बार इंसानों के लिए मुसीबत का कारण बन गई जादतर जगों पर अब नदियों में सेलाब नहीं बलक देखे वर्ल फ्लाड रिपोर्ट देखकर आप डंग रह जाएंगे लेकिन ये सच है ये बारिश के बाद आई हाहा कारी बाड का कहर है जिसमें सबसे ज़्यादा देहलाने वाली तस्वीरे सामने आई हैं स्पेन से ये स्पेन का जारागोजा शहर है भारी बालिश के चलते स्पेन के जारागोजा के किनारे से बहने वाली नदी में पानी का स्तर इतना ज्यादा पढ़ गया कि पूरा शहर नदी की ज़त में आ गया आम लोग अपने काम से सर्गों पर तो निकले लेकिन बाल में घिर गए किसी ने सोचा भी नहीं था कि सलक पर निकलने पर उन्हें इस बाल का सामना करना पड़ेगा ना ही किसी ने कलपना की होगी कि उनके शहर की इमारते और सलक सब नदी में समा जाएंगे बाल की इस तबाही को देखकर कोई भी दहल जाए बचने का कोई रास्ता ही नहीं बचा सडके जल्मग रास्ते शहर में बहती बाल की तह में समा गए कार और दूसरे यातायात साधन बाल के रास्ते में आए तिनके की तरह बहने लगे लेकिन ये हाल सिर्फ स्पेन का नहीं है ये उस चीन की तस्वीर है जो कुदरत से खिलवार करके प्रकृती को अपने हिसाब से चलाने का ख्वाप देखता है लेकिन कुदरत से दुश्मनी मोल लेने का मतलब है तबाही ये वही तबाही है जो भारी बारिश के बाद बाढ के रूप में दिख रही है वीडियो चौंकिंग के वानजोगा है जहां अचानक बाढ आ गई जो जहां था वही रुक गया लेकिन सैलाप नहीं रुका दावे के तहद इस बाढ में कई घर तबाह हो गए आकडों में 15 लोगों की मौत और कई लोगों का लापता होना दर्च हो गया नमस्कार आप देख रहे हैं सुपर प्राइम टाइम मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन सुपर प्राइम टाइम की शुरुआत आज की बड़ी खबर के साथ 6 जुलाई की रात को क्रेमलिन में पुतिन ने राच्टिय सुरक्षा परिशद की आपात बैटक बुलाई है और इस बैटक में सुरक्षा परिशद के सभी सदस से शामिल नहीं किये गए बलकि वही लोग बुलाई गए जो स्थाई तौर पर परिशद के सदस से हैं याने की पुतिन के एकदम बरोसे मन सायोगी ही इस बैटक में शामिल हुए दो घंटे की बैटके बाद रूस के पूरवी और पश्मी छोर पर बने दो एर बेस पर हल चले तेज हो गई है शुरू हो गई है चार न्यूकले बॉम्बस थे वहां से उडान भरी और एक आग्तिक की तरफ रवाना हो गए और इसकी बाद वशिंग्टिन से कीव का फोन की घंटिया बजने लगी वोतिन ने आखिर ऐसा क्या कदम उठाया क्यूं उठाया और आखिर क्या होने वाला है इस रिपोर्ट में समझे पॉलिंड में ऐसा परमाडू जाल बुना गया है जिससे महा सागर से महा विनाश का बवंडर कभी भी शुरू होने का खत्रा मन्रा रहा है महा विनाश की स्त्रिकोर ने ऐसे समीकरन बना दिये हैं कि धर्ती पर सबसे बड़े परमाडू हमले की आशंका बढ़ती जा रही है इस त्रिकोर में धर्ती के सबसे उपरी हिस्से पर व्यू रचना की है व्लादिमर पोतिन ने पोतिन ने ऐसा किया क्योंकि पॉलन की जमीन पर अमेरिका की हत्यार तैनात हो रहे हैं और बिटन अंतरिक्ष से परमाडू हमले की तैयारी पूरी कर चुका है जून के आखरी दिनों में व्लादिमर पोतिन जब पश्चिम के खिलाफ अपनी परमाडू व्यू रचना कर रहे थे तो उनका सबसे बड़ा कदम था बेलरूस में एटम बम की तैनात ही पश्चिमी देशों की नजर इस मूव्मेंट पर गड़ी थी और जून के आखरी हफते में वेस्टन मीडिया ने रूस के उन परमाडू ठेकानों की सैटलाइट तस्वीरे भी जारी की जहां पोतिन के टैक्टिकल नूकलियर वेपन तैनात किये जा रहे इन सैटलाइट तस्वीरों के जारी होने के बाद 6 जुलाइ को बेलरूस के राष्टपती एलेक्सेंडर लुकाशेंको ने दुश्मनों को चेतावनी जारी कर दी हम प्रमाणों हत्यारों से किसी पर हमला नहीं कर रहे हैं यह आत्मरक्षा के लिए हमसे मत उल्चो और इन हत्यारों की वज़े से चुनता में ना पड़ो लेकिन बेलरूस पर आक्रमन किया तो जबाब बहुत घातक होगा जब से नूकलिर हत्यार तैनात हुए है उसके बड़ोसी देशों के मन में खौफ भर गया है 6 जुलाई को एलेक्जेंडर लुकाशेंको ने परमाणू हमले से जुड़ी परमाणू हत्यारों से जुड़ी चेतावनी जारी की थी और 7 जुलाई को ही नेटो ने एलान भी कर दिया नेटो प्रमोग जेन स्टोटनबर्ग ने कहा है कि 31 देशों का संगठन पोलिन में अपने हत्यार तैनात करने के लिए सहमत है और परमाणू तैनाती की प्रक्रिया जल्दी शुरू होगी बैलरूस में पोतिन की मोरचे बंदी के बाद से ही पॉलिन ने परमाणू हत्यारों की मांग की थी पॉलिन सरकार ने कहा था कि वो नेटो परमाणू सहयोग संगठन कारिकरम में भागीदार पनना चाहते हैं और उनकी जवीन पर परमाणू हत्यार तैनात किये जाए नेटों की परमाडू हत्यार तैनाती घोशना के बाद ही रूस ने विश्व विनाश के संकेत जारी कर दिये राश्टपती पोतिन ने रूस की राश्ट्रिये सुरक्षा परिशत की आपाद बैठक बुलाई इस बैठक में सुरक्षा परिशत के स्थाई सदस्य शामिल हुए बैठक में पोतिन ने परमाडू तैनाती पर एहम फैसले लिए इसी बैठक में पोतिन ने कहा कि रूस दुश्मनों के हर कदम से मकाबला करने के लिए तैयार है साथ जुलाई को हुई इस आपाद बैठक में ही ये फैसला कर लिया गया कि नेटों के इस ऐलान का तुरंट जवाब दिया जाएगा बैठक हत्म होते ही रूस ने अपने न्यूक्लियर बॉमबर आक्टिक बेस के लिए रवाना कर दिये रूस के दो अलग-अलग एरबेस से चार न्यूक्लियर बॉमबर ने उड़ान भरी साथ जुलाई की रात दोनों विमान आक्टिक सेरकल में उतरे हैं पॉलन की इंटिलिजन्स रिपोर्ट है कि रूस ने दस अलग-अलग लास के न्यूक्लियर बॉम्बर्स आक्तिक बेस पर तैनात कर दिये हैं। क्योंकि उसकी आक्तिक इंफ्रस्ट्रक्चर के सामने नेटो के सारे देश कमजोर हैं। यहां एर डिफेंस को चक्मा देने वाली हाइपरसोनिक न्यूक्लियर मिसाइल तैनात हैं। ग्लोब पर नजर आ रहे हरे रंग के अंकर वाले निशान आर्क्तिक में नेटो देशों के नेवल बेस हैं। और लाल रंग वाले आंकर के निशान रूस के नेवल बेस हैं। रूस ने आर्क्तिक में पोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर और जहाजों पर खूब खर्च किया है। और इसी तरह हरे रंग वाले हवाई जहाज के निशान नेटो के अेरबेस हैं। आर्क्तिक में रूस की हवाई पत्टियां और अेरबेस सभी नेटो देशों के इंफ्रस्ट्रक्चर को मिलाने के बाद भी सबसे ज्यादा है। और इसी तरह रूस की ground force की बात करें तो वो भी सभी नेटो देशों से ज़ादा संख्या में आर्क्टिक में तैनात है आर्क्टिक बेस से रूस ने अपनी परमाडू वियो रचना तयार कर ली है आर्क्टिक सरकल में न्यूक्लिय तैनाती का मतलब है नेटो के कई देशों पर सीधा खत्रा है खासतोर से नौडिक रीजन में आने वाले देश नौडिक समू में पाच देश हैं जो उत्तरी यूरोप के हैं स्वीडन को छोड़ दे तो बाकी चारो देश नेटो संगठन का हिस्सा है इन सभी देशों पर पोतिन की आर्क्टिक परमाडू तैनाती से सीधा खत्रा मनवराने लगा है 11-12 जुलाई को लिथुआनिय की राजधानी विलिनियस में नेटो की बैठक होने वाली है इस बैठक में रूस को घेरनी की प्लैनिंग तैयार की जाएगी उससे पहले ही रूस ने नेटो के चार नौडिक सदस्यों सहित पाँचवे संभावित सदस्य स्वीडन के खिलाफ परमाडू घेरा बंदी कर दी है आशंका है कि जुलाई का महीना विश्व विनाश की चिंगारी भड़काने वाला है योगि अमेरिका भी मान चुका है कि इसी महीने में पोतिन परमाडू हमले का ट्रिगर दबा सकते हैं इसी लिए ब्रिटन ने भी खत्रा महसूस करते हुए अंतरिक्ष के परमाडू हमले का प्लान तयार कर लिया है ब्रिटन अंतरिक्ष से धर्ती पर आटमी हमले की तयारी कर रहा है बृतिन ने भी चीन की तरह लॉंग मार्च रॉकेट बनाने का कारिकरम शुरू कर दिया है इस रॉकेट की मदद से बृतिन नुकलियर मिजाइल लॉंच करेगा हलाकि चीन की तरह नुकलियर अटैक करने के लिए बृतिन को अभी हाइपरसॉनिक तक्नीक हासिल करनी होगी पूरा यूरोप एक जट होकर रूस को खेरने और युद्ध हरानी की तयारी में जटा है यही पुतिन के क्रोध की वज़े है अगर रूस के खिलाब नेटों की मोर्चे बंदी और तेज हुई तो आत्रिक बेश से नुकलियर हमला तैय माना जा रहा है येरो रिपोर्ट थीवी नाइन भारत वरश बड़ी खबर इस बीच ये कि यूकरेन की मदद के लिए अमेरिका टांक बेज रहा है बंगोला बारूद बेज रहा है यहां तक की मिसाइल डिफेंस भी बेज रहा है मगर अब यूकरेन को एक ऐसे विनाशक हतियार की सप्लाई होनी है जो दुनिया के करीब 120 देशों में प्रतिबंदत है जिसके युद्ध में इस्तमाल करने पर बान लगा हुआ है और आप जानते हैं कि इस विसपोटक हतियार पर प्रतिबंद खुद अमेरिका ने लगाया है लेकिन आपको ये बता दे कि इसी विनाशक बम के इस्तमाल से सुपरपावर ने 68 साल पहले एक मुल्क में तबाही मचाई थी भीशन नर सन्हार किया था खरीब 9 सालों तक हर 8 मिनट में एक बम गिराया था तो क्या उसी युद्ध मीती का इस्तमाल अब रूस के खलाफ होगा आखर क्या है बाइडिन का ऑपरेशन रोलिंग थंडर देखिए एक ऐसा विनाशक जिसका इस्तमाल युद्ध में नाजाएज है एक ऐसा विस्फोटक बम जिससे दुनिया के करीब सौध देशों ने बैन कर रखा है एक ऐसा घातक हत्यार जिसके प्रहार भर से ही भीशन नरसंगार हो सकता है अब उसी प्रलेंगकारी बम से युक्रेन तबाही मचाएगा रूस की सर्जमी को दहलाएगा 200 दिनों से जारी रूस युक्रेन बॉर में संसनी मचाएगा जी हां युक्रेन को अमेरिका ने एक ऐसा हत्यार देने पर हामी भरी है जिस पर खोद अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया और जानते हैं वो क्या है? क्लस्टर बाह जिसकी सप्लाई जल्द ही युक्रेन को होने की संभावना जताई जा रही है क्योंकि काउंटर ओफिंस फेल होने के बाद युक्रेन ने अमेरिका पर युद्ध सामगरी भेजने का जबरदस्त दबाव बनाया है और जानते हैं युक्रेन की सिर्फ एक दिमांड है और वो है प्रतिबंधित क्लस्टर बम की खेब ऐसे में दावा ये भी किया जा रहा है कि युक्रेन के दबाव के चलते अमेरिका क्लस्टर बम भेज सकता है प्रेसिडेंट बाइडन क्लस्टर बम की सप्लाई पर मोहर लगा सकते हैं अगर युएस डिफेंस ने क्लस्टर बम की खेब युक्रेन डेलिवर कर दी अगर युक्रेनी सेना ने रूस पर क्लस्टर बम दागे तो फिर भीशन तबाही तय है ठीक वैसे ही जैसे पचास के देशक में वियतनाम वार में हुई थी वैसे तो इतिहास में कई भयानक युद्ध लड़े गए लेकिन 68 साल पहले एक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें लाखों लोगों की माउथ हुई और ये जंग करीब 20 साल तक चलती रही क्योंकि ये जंग USSR और US के Cold War की चपेट में आई और देखते ही देखते वार की चपेट में लाखों लोग आ गए भीश और नर संगार हुआ क्योंकि इस जंग में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तिमाल किया था वियतनाम वार ना ही किसी खर्दाने और ना ही कुछ जताने के लिए लड़ी गई बलकि ये युद्ध वियतनाम में शांती और आजादी के लिए हुआ बगर सोवियत संग और अमेरिका की प्रोपगेंडा को सेटिस्फाय करने के लिए जो युद्ध 20 सालों तक चला उसे इतिहास कभी नहीं भूला क्योंकि 1955 से 1975 के बीच वियतनाम युद्ध लड़ा गया जिसे दूसरे इंडो चाइना वार के नाम से जाना जाता है ये जंग वियतनाम के ही दो हिस्सों में लड़ी गई थी पहला नौथ वियतनाम और दूसरा साउथ वियतनाम था नौथ वियतनाम की मदद चीन और युएससार ने की वही साउथ वियतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरिका सीधे जंग में कूद गिया और उसने North Vietnam के खिलाव शुरू किया Operation Rolling Thunder जिसका मतलब उत्री वियतनाम पर भीशन बंबारी और इसके लिए अमेरिका की ताकत पर फॉज ने आस्मान से क्लस्टर बंदा गे अंगिनत और बेहसाब तरीके से North Vietnam के हर टेरेन हर इलाके में आस्मान से ताबर तोड बंबारी की गई लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्री वियतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिका बॉखला गया और उसने मायू सेना के जरिये दक्षिलपूर एशिया के छोटे से देश लाउस पर बंबों के बरसाथ ही कर दे आप ये जानकर हैरान रहे जाएंगे कि अमेरिका ने 1964 से 1973 तक यानि पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की इस दौरान हर 8 मिनट में एक क्लस्टर बंब लाउस पर दागा गया वही 9 वियतनाम पर करीब 26 करोड क्लस्टर बंब दागे गये दावा किया जाता है कि अमेरिका ने वियतनाम वार के दोरान सिर्फ लाउस में ही हर रोज करीब 15 करोड रुपे की लागत के बंब बरसाए अलगी 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दवाव का सामना करना पड़ा जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हड़ गया था वहीं युएससार और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने दक्षणी वियतनाम के बड़े शहर साइगोन पर कब्सा कर लिया इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समाथ हुआ था लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी क्योंकि वियतनाम वार में करीब 1.2 मिलियन लोगों की माथ हुई तीर लाग से ज्यादा लोग खायल हुए वही 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारेगे वियतनाम में आज भी अमेरिकी क्लस्टर बम की तबाही के सबूत देखे जा सकते हैं आज भी वियतनाम क्लस्टर के बारुदी मंजर से खौफ सदा है लेकिन हैरानी इस बात की है कि सिर्फ भी अतनाम ही नहीं बलकि पैन के बावजूद अमेरिका ने सीरिया, यमन, अफगानिस्तान, लेबनन और बाकन में भी क्लस्टर बम का इस्तिबाल किया है जिसका असर भी गहरा पड़ा है ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर बम देने का दबाव बनाया रिजिदेंट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी दे दी अलाकि ये क्रेम्बलिन के लिए उकसावे की कारवाई है आखिर क्यों ये भी जान लीजिए 2008 में डबलिंग में कन्वेंशन ओन क्लस्टर म्यूनिशन नाम से एक अंतराश्ट्रे संधी की गई जिसके तहत क्लस्टर बमों को रखने बेचने या इस्तिमाल करने पर रोक लगाई गई क्योंकि एक क्लस्टर बम कई धमाके करने के लिए कुख्यात है क्लस्टर बम से हमले का मतलब एक बहुत बड़े अलाके में एक ही वक्त में बेहसाब तबाही मचाना होता है क्लस्टर बम जहां भी फटता है वहाँ सेन अड़े, मिलिटरी बेस और इसकी चपेट में आए इनसान भी बेमौत मारे जाते हैं इस विनाशक बम को फाइटर जेट या फिर ड्रोन के जरिये दागा जा सकता है और इतना ही नहीं, क्लस्टर बम को जमीन से भी फायर किया जा सकता है ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं, क्योंकि मुखे बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निर्धारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुंचाते हैं और यहीं वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तमाल करने पर पाबंदी लगाई गई और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तमाल पर बैन लगा हुआ है बावजुद इसके कई देशों पर युद्ध के दौरान इसके इस्तमाल के आरोप लगते रहे हैं मतलब साफ है भले ही अमेरिका ने युक्रेन के दबाव में क्लस्टर बम देने का वैसला लिया हो अलग इसके पीछे की रणीती क्या है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है लेकिन अगर बाइडन के इस कदम पर पोतिन का माथा ठंका तो यकीन मानिए रूस माहा विनाशक हतियार यानि एटम बम के इस्तमाल से भी हिचकेगा नहीं वैसे भी पोतिन न्यूक्लियर विपन्स के इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके है अगर रूस पर किसी भी तरह की आचाई तो पलग जपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया लेकिन आखिरकार जंग नौथ वियतनाम नहीं जीती और इस बार तो अमेरिका के सामने रूस जैसा महावली है जिसके बारुदी जखीरे में क्लस्टर बंभी है और बर्मालू बंभी ब्यूरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बाक्ष बड़े खबर इस वक्त आ रहे है क्रिमिया में रूस का भीशन अटाक हुआ है यूक्रेणी फोस के कैम पर हमला किया गया है जंगल में चिपे यूक्रेणी सैनिकों पर हमला हुआ है घातक हमले का वीडियो सामने आ गया है क्रिमिया में ये तस्वीर आपको हम दिखा रहे है यूक्रेणी फोस के कैम पर हमला किया गया है वो तारीख करीब आ रही है जब नेटो यूक्रेण के लिए कई बड़े ऐलान कर सकती है रूस के खलाफ कई बड़े फैसले लिये जा सकते है लेकिन उससे पहले पुतिन पुरी हालत में पहुचाने की कोशिश में है कि नेटो को यूक्रेण को समहलने में ही लंबा वक्त लग जाए यही वजा है कि यूक्रेण पर रूस के सैनिकों का ताबर तोड प्रहार जारी है पुतिन के सैनिक दक्षिन और उत्तर दोनों तरफ से यूक्रेण को बड़ा नुकसान पहुचाने का मिशिन जारी किये हुए हैं वार ग्राउंड से आई रिपोर्ट की मताबिक भयंकर जंग के बीच यूक्रेण के कई सैनिकों की मौत हुई है बारा जुलाई की डेडलाइन फिक्स है तब तक प्रहार की रफ्तार योही रहने वाली है राशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है सेना के कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लियर मेसेज है बारा जुलाई तक यूक्रेण को बहुत बड़ा नुक्सान पहुचाने का ओर्डर है रूस की स्पेशल मिशन के बाद यूक्रेण का कांटर ओफिंस जगा जगा नाकाम हो रहा है वार्जोन से आ रही तस्वीरों और आकड़ों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार तिन यूक्रेण के लिए बेहत भारी रहने वाले हैं जेपुरीजिया में हमला 200 सैनिको की मौत जेपुरीजिया के भीशन जग में एक बार फिर रूस यूक्रेण पर भारी पड़ा है लेटिस रिपोर्ट के बताविक यहां यूक्रेण के सैनिको के हमले का मौ तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने हत्यारों समेथ युक्रेन के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेन का एक LSU-25 लड़ाकु विमान क्रैश हो गया एक ब्रिटिश आर्टिलरी गन एक MSTAP होविट से सिस्टम नस्ट कर दिया गया क्रेमनिया में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहां रशन सेना के टार्गेट पर युक्रेनी फोर्स का कैम था यहां जंगल में छिपे युक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ पाकमत को वापस हासिर करने की कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अब ड्रोन गन से लैसे और युक्रेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सुमी पर रूस का ताबर तोड़ प्रहार जारी है सुमी के दस इलाकों पर गोला बारी की गई रूस के सैनिकों ने सूमी में 111 गोले दागे हैं मेलकरोथ में एक बार फिर थमाकों की आवाज सुनी गई मेलकरोथ के गवर्नर के मताबिक शहर में कई जगों पर गोला पारी की गई रूस की काम्याबियों के पीछे अमेरकी एजनसी ने युकरेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेरकी एजनसी के मताबिक तीन इलाकों में युकरेन का काउंटर ओफिंस काम्याब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से दक्षन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजाईलो और ड्रोन से हमला किया है जेबुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग जॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान कवाई है लीमन में छे लोगों की माथ हो गई है लीमन में पाच लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार दागने की शक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉडर पर रूस के सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टार्गेट के करीब मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेनी ड्रोन का प्रहा युक्रेन ने ये वीडियो जारी किया है दावा किया जा रहा है कि कामिकाजे ड्रोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचाया गया है युक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्मर्ड वेइकल्स को तबाह करने का दावा किया है हथियारों की नई खेप भेजी जा रही युक्रेन रूस के हमले में युक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके है अब इटालियन होविजजर युक्रेन आने के लिए तयार है होविज़ ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल्द युक्रेन के सैनिकों तक पहुँचाए जाएंगे जेपुरीजिया में 200 युक्रेनी सैनिकों की मौत की खबर है लेकिन युक्रेन का दावा है कि रूस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है युक्रेन का दावा है कि जेपुरीजिया में युक्रेन ने रूस के एक सैन्य ठेकाने को तमाह कर दिया ट्रोन अटैक में रूस के कई हत्यार भी नश्ट हो गए इस बीच रूस के रक्षा मंत्री ने ट्रेनिंग ग्राउंड का दौरा किया है रूस का ये ट्रेडिंग राउंड नए सेनिकों को युद्ध के लिए तयार कर रहा है युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेज़ड़न्सकी ने युद्ध में मरने वालों को श्रिधान जली दी है दोनों देशों के अपने अपने दावे हैं द्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलरी को खत्म करने के मिशन पर हैं पुतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युक्रेन के सैनिट हिकानों को पूरी तरह से तबाह किया जा सके दाकि नेटो अगर युक्रेन को बारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है बड़ी खबर इस वक्त बाकमुत में युक्रेनी काउंटर अफेंसिव फेल हुआ है युक्रेन के ड्रोन अटाक को किया गया है नकाम ड्रोन गन से लेस रूसी सेनिको का अक्शन हुआ है रूसी फोर्स का दावा है कई युक्रेनी ड्रोन इसमें तबाह हुए है यूक्रेन के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आमी वागनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजन की बगावत पूरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरण से भी सब वाकिफ हैं लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजन अचानक कहीं लापता हो गए उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानक पोलेंड की बढ़ी हलचल है आखर क्या है इसके कारण देखिए इस रिपोर्ट में 25 जून 2013 सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खोले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाब मोर्चा खोलना हत्यार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजनी करना गुस्सा दिखाना सबने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संघर्ज का कारण बना 24 जून 2013 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत ये वीडियो पूरी दुनिया ने देखा था प्रिगोजन की ओर्डर के बाद वैगनार लड़ाकों ने पहले रोस्तो और फिर वरोनिश पर कबजा कर लिया था ये रूसी सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच ये सीधा संघर्ज था लेकिन पाद जून आते आते बेलरूस की प्रेजडन लुकाशेंको के हस्तक शेप से समझाता हुआ और इसी तारीख से प्रिगोजन को किसी ने नहीं देखा तावाहे कि प्रिगोजन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन ले ली है और सवाल बेलरूस में लगे वैगनार लडाकों के कैम पर खड़े हो गए क्या प्रिगोजन की बगावत और समझोता दिखावा है क्या रूस की न्यूक्लिय कॉलनी में वैगनार तैनात है क्या प्रिगोजन ही न्यूक्लिय सेंटर को तयार कर रहे है सवाल बेलरूस में वैगनर लड़ाकों के लिए बनाए गए इन कैम्प से ही जण में हैं ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्प जिस जगा पर बनाय गया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की न्यूक्लिय साइट से महज 25 किलोमीटर दूर है यानि बेलरूस में वैगनार्स की कैम्प साइट ओसी पोविची के 25 किलोमीडर के दायरे में ही रूस ने अपने न्यूक्लियर हत्यार तैनात किये है अलगि रूस इन हत्यारों को अपने नियंतरन में बताता है लेकिन वैगनार की तैनाती से संदे गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत के बाद से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी न्यूक्लिया साइड को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हो इसलिए रूसी आर्मी और सीक्रिट एजेंट से प्रिगोजिन को खत्रे की आशंका किसी भी पक्षने नहीं जताए अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैगनर यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैगनर यूनिट तुरंट सक्रिया हो जाएगी वैगनर ग्रूप पर उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लोकाशेंको को वैगनर ग्रूप और यवगनी प्रिगोजिन पर पूरा भरोसा है लेकिन सवाल यह है कि लोकाशेंको को प्रिगोजिन पर इतना भरोसा है क्यों रूस यूकरेन जंग में न्यूक्लियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है जेवन पीपी एक प्राइमरी नुक्लियर सेंटर है लेकिन नेटो की हलचल बता रही है कि प्रिगोजिन को लेकर उठ रहे हैं सवाल बिलकुल सही दिशा में है सेंटर बेलरूस हो सकता है कि तैनाती से अलगी तैनाती जुलाई से पहले ही हो चुकी थी लेकिन अभी हलचल ज्याता है टैंक, सैनिक, बेलारूस सीमा पर तैनात किये जा रहे हैं जिससे पता चलता है कि पॉलन पर वैगनार ग्रप की बेलारूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब लिथुवानिया में नेटों की खास बैठक प्रस्तावित है दावे की तहद पोलन की बारवी मेकेनाइस डिविजन की हलचल बढ़ी है पोलन की इसी डिविजन ने ओपरेशन की घोशना कर दी है कारवाई के तहद बॉर्डर पर 1000 सेनिकों की तैनाती की जा रही है वही 200 यूनिट मिलिटरी एक्विप्मेंस भी बेलरूस बॉर्डर पर पहुँच गए है इसका साफ मतलब है कि आने वाले दिनों में बेलरूस बारूद सेंटर होगा और वैगनार चीफ के अंडरग्राउंड होने का असली मकजद इस पारूदी सेंटर को अक्टिव करना है ताकि लेथुआनिया में बैठक के बाद न्यूकलियर आक्शन में बेलरूस को रूस की ठाल के रूप में इस्तिमाल किया जा सके और ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि वैगनार ग्रूप का रूसी आर्मी से अनुबंध खत्म हो चुका है बैलरूस ने वैगनार को शरन दी है लेकिन अनुबंध नहीं है बैलरूस में तैनाद न्यूकलियर वेपन पर प्रिगोजिन का कबज़ा संभव है और राश्टिव वादी प्रिगोजिन न्यूकलियर वेपन इस्तमाल के लिए स्वतंत्र है ध्रणीती के जानकार भी इस आशंका से इंकार नहीं कर रहे है इसलिए 11-12 जुलाई को नेटों की बैठक के बाद वेगनार के लबादे में रूस का विनाशकारी आक्शन देखने को बल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वेगनर के डर से पोलान ने बेलरूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेस कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के नूकलियर सेंटर के पास वेगनर ग्रूप का कैम्प हुना पोलिंज के लिए डर का मुख्यकारन है लेकिन फिलहाल किसी के पास कोई पुखता जानकारी नहीं है यानि प्रिगोजिन की पगावत, क्रेमलिन के खिलाब बयान, रोस्तोव और वोरोनिश पर कबजा, समझोता और फिर बेलरूस में शरण सब कुछ संदेह के ताइरे में है यहां तक की सबसे बड़ा सस्पेंस प्रिगोजिन के गाइब होने पर है क्या वाकी प्रिगोजिन के सहारे, न्यूपियर संधार का प्लैन तयार कर दिया है यूरो रिपोर्ट, टीवी नाइन, भारत रूस ने मार गिराया सुखोई 25 लडाकु विमान बड़ी जानकारी आ रही है, यूकरेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूकरेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्षा मंत्वाले की प्रवक्ता का एदावा है रूसी एर डिफेंस ने यूकरेनी हमला नाकाम किया है 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट हुए है तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूकरेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 दिन है और इस मौके पर यूकरेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आइलाइन का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्रधांजली अर्पित की 500 दिन पूरे होने पर जेलंस्की ने कहा है कि यूकरेन ने उमीद नहीं छोड़ी बलकि इरादा क्रीमिया को आजाद कराने का है लेकिन यूद के 500 दिन पेंटिगन ने का है कि यूकरेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी निराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूकरेन से मदद का हाथ खीट सकता है युद्ध में युक्रेन का इतने दिनों तक ठीके रहना ही अपने आप में एक बड़ी बात है युक्रेन, नेटो और अमेर्की खेमे के देशों से बिलने वाले सहयों की बतौलत भी जंगर रहा है जिस युद्ध को एक हफ़ते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके है युद्ध के 500 दिन जेलन्सकी ने युक्रेन के विज़े और साहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दौरा किया एक नाव पर सवार होकर जेलन्सकी स्नेक आलेंड पहुँचे स्नेक आलेंड पर स्नेक आलेंड पर जेलन्सकी ने युक्रेन का जंडा फैराया और शुपकाम ना आयती स्नेक आलेंड पर पहुँचे जेलन्सकी ने शहीतों के समारक पर भोल अरपित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा सिलन्सकी ने ब्लैक सी में शहीदों की याद में भोल भी अर्पित किये स्नेक आलन्ड युक्रेन की विजय का प्रतीक बन गया है स्नेक आलन्ड पर रूस की नेवी ने 24 फरवरी 2022 को हमला किया कुछी घंटों बाद रूस ने इस पर कबजा कर लिया रूस ने युक्रेनी नेवी के सैनिको को सरेंडर करने के लिए कहा युक्रेन के सैनिको ने रूस को रेडियो पर कहा भाड में जाओ युक्रेनी सैनिको का ये संदेश दुनिया भर में वाइरल हो गया युक्रेन के सैनिको को रूस ने पंधक बना लिया जून 2022 में युक्रेन ने स्नेक आलेंड को फिर जीत लिया इसलिए जिलेंज की युक्रेन की विज़े के प्रतीक बन चुके टापू पर पहुँचे और राष्ट्र के नाम संदेश जारी किया जुद्ध के भले ही 500 दिन पूरे हो चुके हो और नेटों की मदद के भी लगभग इतने ही दिन पूरे हो चुके हैं लेकिन अमेरिका ने इस मौके पर जो कहा है उसके माइने एहम है पेंटेकन ने कहा है कि काउंटर ओफिंसिव से उमीदों के मताबिक नतीजे नहीं मिले युक्रेन हथियारों का सही इस्तबाल नहीं कर पाया हम ये निश्चित करना चाहते हैं कि युक्रेन को आर्टिलरी की कमी ना हो इसलिए युक्रेन को क्लस्टर बम दिये जा रहे है युक्रेन आर्टिलरी का बड़ा हिस्सा काउंटर ओफिंसिव में गवाँ चुका है अब अमेरिका के बाज भी हथियारों की कमी हो रही है और इसलिए पांसोवे दिन प्रतिपंधित हो चुके कलस्टर बम भेजने पर मोहर लगा दी गए युरो रिपोर्स तीवी नाइन भारत पर्ष युक्रेन की जमीन पर अमेरिकी हथियारों का खात्म और सीरिया के आसमान में ड्रोन का सामना पिशले तीन दिनों से जो हो रहा है उससे पुतिन की इसी रणीती का एसास हो रहा है अमेरिका को डारेक्ली चैलेंज करने के लिए पुतिन ने सीरिया को चुना है यहां तीन दिनों से अमेरिका ड्रोन के जर्ये सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी है और ऐसा लग रहा है जैसे रूस अमेरिका को उकसाने की कोशिश कर रहा है तीनों दिनों हाथ से टल गए हैं और किसी भी देश को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन इस सिलसला आगे बढ़ा तो महा यूद की वज़ा भी बन सकता है तारीक 5 जुलाई 2023 जगह सीरिया अमेरिकी ड्रोन के सामने रशिन फाइटर जेट्स ने उडान भरी अमेरिका के आरोप के मताविक रशिन फाइटर्स जान बूज का ड्रोन के सामने आए लेकिन हाथ सा तल गया और अमेरिका के ड्रोन सुरक्षित रहे तारीक 6 जुलाई 2023 सीरिया पर नज़र रखने वाला अमेरिकी MQ9 रीपर आस्मान में था तभी रूस की लड़ा को विमान ड्रोन के करीब आ गए रॉशन विमानों ने फ्लियर्स दागने शिरू कर दिये अमेरिकी वायू सेना के मताबिक रॉशन विमानों ने ट्रोन के सामने विमान का आफ्टर बर्नर ओन कर दिया धुएं की वज़े से ट्रोन का कैमरा कुछ देर के लिए तस्वीरे नहीं ले सका नारीख 7 जुलाई 2023 जगे सीरिया लगातार 30 दिन फिर वही हुआ लगातार 30 दिन आस्मान में फिर रॉशन फाइटर जेट्स अमेरिकी डोन्स के सामने आ गए अमेरिका की तमाम आपत्यों को नजर अन्दास करते हुए तीसरे दिन भी रॉशन फाइलेट्स ने वही किया जो पिछले दो दिनों में किया गया था साथ जुलाई को फिर रॉशन फाइटर ध्रोन के सामने आ गए सीरिया में अमेरिका के तीन MQ-9 रीपर ड्रोन ओर रहे थे रॉशन फाइटर अठारा बार ड्रोन के करीब से गुजरा दो घंटे तक रूस का फाइटर जेट ड्रोन के करीब मंडराता रहा धुनिया के दो ताकत पर रेशों की फ्लानिंग और अक्शन से अब यह यकीन होने लगा है कि युक्रेन जुद्ध का दाइरा बहुत बड़ा हो सकता है फिछले सवा साल से जो आशंकाए हैं वो सच साबिट हो सकती है तीन दिन से तनाव युक्रेन से बहुत दूर लेकिन ये इसलिए क्योंकि युक्रेन में अमेरिका की मौजूदगी सीधे तोर पर नहीं है लेकिन सीरिया में तो बाकाइदा अमेरिकी फॉज मौजूद है वहाँ मौजूद अमेरिकी सेना ही ड्रोन को अपरेट करती है और शायद इसलिए अमेरिका को चुनोती देने के लिए रूस ने सीरिया के आसमान को चुना है तीवी नाइन भारत वर्ष ने एक दिन पहले ही आपको बताया था कि सीरिया के एर स्पेस में वर्चस्व कायम करना अब रूस का सबसे बड़ा मकसद है रूस की सेना अब सीरिया में युद्धा भ्यास भी करेगी युद्धा भ्यास का मकसद सीरियन एर स्पेस पर कंट्रोल करना है रूस की Electronic Warfare Units युद्धा भ्यास में शामिल होगी लगातार तीन दिनों से अमेरिका और रूस सीरिया के आस्मान में आमने सामने है इसकी एक वजे नेटो की बैठक को भी माना जा रहा है लिध्वानिया के विलिनियस में 11-12 जुलाई को होने वाली नेटो की बैठक में रूस के हमले के खिलाव युक्रेन की मदद और उसकी नेटो सदस्यता के मामले पर एहम चर्चा होगी रूस को इसकी जानकारी मिल चुकी है लेकिन पुतिन के गुस्से की वज़े एक और खबर भी है जिसके मताबिक नेटो की सेना अब युक्रेन की मदद के लिए सीधे तोर पर भी उतर सकती है आना जा रहा है कि इसी वज़े से सीरिया में रूस के पाइलिट्स अमेरिका के साथ-साथ फ्रांस के राफल विमानों के सामने भी आ गए अमेरिका या फ्रांस ने फिल्हाल सबर से काम लिया है लेकिन रूस का ये उकसाबा एक बड़े महा युद्ध की शरवात भी करा सकता है क्योंकि अमेरिका भी रूस को जवाब देने की तैयारी युपरेन युद्ध की शरवात से ही कर रहा है येड़ो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत परश और इस बीच बारिश के दिनों में नदियों में बाड आम बात है ये कुद्रत का विज्ञान है जिसमें पहाडों से पानी नदी में गिर कर बाड के रूप में गंदगी को बहा ले जाने में मददगार होता है लेकिन इनसानों ने अपने मतलब के लिए कुद्रत से खिलवार किया और विज्ञान को चुनौती दी इसलिए हम्याजा भी इनसान को ही भुगतना पड़ रहा है पूरी दुनिया में बार इनसानों के लिए मुसीबत का कारण बन दे ज्यादतर जगोपर अब नदियों में सेलाब नहीं बलकि शेहरों में सेलाब वाली नदिया वेने लगी है देखे वॉर्ल फलड रिपोर्ट गुद्रत का कहर बारिश के बाद सेलाब का बवंडर दुनिया के ज्यादातर देशों के अलग-अलग हिस्सों में इस वक्त तक्रीबन एक जैसे ही हाला थे कहीं नदियों में आई सेलाब ने हाहा कार मचा रखा है तो कहीं शेहर की सड़कों पर सेलाब के साथ नदिया बै रही है देखकर आप दंग रह जाएंगे लेकिन ये सच है ये बारिश के बाद आई हाहा कारी बार का कहर है जिसमें सबसे ज़्यादा देहलाने वाली तस्वीरे सामने आई हैं स्पेन से ये स्पेन का जारगोजा शेहर है भारी बारिश के चलते स्पेन के जारगोजा के किनारे से बहने वाली नदी में पानी का स्तर हितना ज्यादा पढ़ गया कि पूरा शेहर नदी की ज़त में आ गया आम लोग अपने काम से सरगों पर तो निकले लेकिन पाड़ में घिर गए किसी ने सोचा भी नहीं था कि सलग पर निकलने पर उन्हें इस पाड़ का सामना करना पड़ेगा ना ही किसीने कल्पना की होगी की उनके शेहर की इमारते और सलग सब नदी में समा जाएंगे बार की इस तबाही को देखकर कोई भी दहल जाए, बचने का कोई रास्ता ही नहीं बचा सड़के जलमग, रास्ते शेहर में बहती बाड की तेह में समा गए कार और दूसरे यातायात साधन बाड के रास्ते में आए तिनके की तरह बहने लगे लेकिन ये हाल सिर्फ स्पेन का नहीं है ये उस चीन की तस्वीर है जो कुदरत से खिलवाड करके प्रकृती को अपने हिसाब से चलाने का ख्वाब देखता है लेकिन कुदरत से दुश्मनी मोल लेने का मतलब है तबाही ये वही तबाही है जो भारी बारिश के बाड बाड के रूप में दिख रही है वीडियो चौंकिंग के वान्जोव का है जहां अचानक बाड आ गई जो जहां था वही रुक गया लेकिन सैलाप नहीं रुका दावे के तहद इस बाड में कई घर तबाह हो गए आकडों में 15 लोगों की मौत और कई लोगों का लापता होना दर्च हो गया नमस्कार आप देख रहे हैं सुपर प्राइम टाइम मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन सुपर प्राइम टाइम की शुरुआत आज की बड़ी खबर के साथ 6 जुलाई की रात को क्रेमलिन में पुतिन ने राश्टिय सुरक्षा परिशद की आपात बैटक बुला प्राइम सायोगी ही इस बैटक में शामिल हुए दो गंटे की बैटक के बाद रूस के पूर्वी और पश्मी छोर पर बने दो एर बेस पर हल चले तेज हो गई है शुरू हो गई है चार न्यूकले बॉम्बस थे वहां से उडान भरी और एक आक्तिक की तरफ रवाना हो ग यह है जिससे महासागर से महाविनाश का बवंडर कभी भी शुरू होने का खत्रा मन रहा है महाविनाश के इस त्रिकोर ने ऐसे समीकरन बना दिये हैं कि धर्ती पर सबसे बड़े परमाडू हमले की आशंका बढ़ती जा रही है इस त्रिकोर में धर्ती के सबसे उपरी हिस पुतिन ने ऐसा किया क्योंकि पॉलन की जमीन पर अमेरिका की हत्यार तैनात हो रहे हैं और ब्रितन अंतरिक्ष से परमाडू हमले की तैयारी पूरी कर चुका है। पुतिन के टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन तैनात किये जा रहे हैं। दरों से किसी पर हमला नहीं कर रहे हैं। ये आत्मरक्षा के लिए हैं। हमसे मत उल्चो और इन हत्यारों की वज़े से चिंता में ना पड़ो। लेकिन बेलारूस पर आक्रमन किया तो जबाब बहुत घहतक होगा। परमानु तैनाती की प्रक्रिया जल्दी शुरू होगी। पेलारूस में पोतिन की मोर्चे बंदी के बाद से ही पॉलन ने परमानु हत्यारों की मांग की थी। पॉलन सरकार ने कहा था कि वो नेटो परमानु सहयोग संगठन कारिक्रम में भागीदार बनना चाहते हैं और उनकी जमीन पर परमानु हत्यार तैनात किये जाएं। राश्टपती पोतिन ने रूस की राश्ट्रिय सुरक्षा परिशत की आपाद बैठक बोलाई। इस बैठक में सुरक्षा परिशत के 27 सदस्य शामिल हुए। बैठक में पोतिन ने परमानु तैनाती पर एहम फैसले लिए। इसी बैठक में पोतिन ने कहा कि रूस दुश यह फैसला कर लिया गया कि नेटो के इस ऐलान का तुरंद जवाब दिया जाएगा। पॉलन की इंटेलिजन्स रिपोर्ट है कि रूस ने दस अलग-अलग लास के न्यूक्लियर बॉमबर्स आक्तिक बेस पर तैनात कर दिये हैं। जिनाय भी नहीं कर सकती हैं। क्योंकि उसकी आक्तिक इंफ्रस्ट्रक्चर के सामने नेटो के सारे देश कमजोर हैं। और इधर एक रिपोर्ट आपको हम दिखाते हैं। पर आ रहे हरे रंग के एंकर वाले निशान आर्क्तिक में नेटो देशों के नेवल बेस हैं। और लाल रंग वाले आंकर के निशान रूस के नेवल बेस हैं। से ज़्यादा संख्या में आर्क्टिक में तैनात है। इन सभी देशों पर पोतिन की आर्क्टिक परमाडू तैनाती से सीधा खत्रा मन्राने लगा है। 11-12 जुलाई को लिथुआनिया की राजधानी विलिनियस में नेटो की बैठक होने वाली है। इस बैठक में रूस को घेरनी की प्लैनिंग तैयार की जाएगी। उससे पहले ही रूस ने नेटो के चार नौडिक सदस्यों सहित पाँचवे संभावित सदस्य स्वीटन के खिलाफ परमाडू घेरा बंदी कर दी है। आशंका है कि जुलाई का महीना विश्व विनाश की चिंगारी भड़काने वाला है। योगि अमेरिका भी मान चुका है कि इसी महीने में पोतिन परमाडू हमले का ट्रिगर दबा सकते हैं। इसी लिए ब्रिटन ने भी खत्रा महसूस करते हुए अंतरिक्ष के परमाडू हमले का प्लान तयार कर लिया है। वज़े हैं अगर रूस के खिलाब नेटों की मोर्चे बंदी और तेज हुई तो आत्तिक बेश से नियूक्लियर हमला तैय माना जा रहा है। येरो रिपोर्ट थीवी नाइन भारत वरश। बड़ी खबर इस बीच ये कि यूकरेन की मदद के लिए अमेरिका टांक बेज रहा है, बंगोला बारूत बेज रहा है, यहां तक की मिसाइल डिफेंस भी बेज रहा है। मगर अब यूकरेन को एक ऐसे विनाशक हतियार की सप्लाई होनी है, जो दुनिया के करीब 120 देशों में प्रतिबंदत है, जिसके युद्ध में इस्तिमाल करने पर बान लगा हुआ है, और आप जानते हैं कि इस विस्पोटक हतियार पर प्रतिबंद खुद अमेरिका ने लगाया है, लेकिन आपको ये बता दे कि इसी विनाशक बम के इस्तिमाल से सुपरपावर ने 68 साल पहले एक मुल्क में तबाही मचाई थी, भीशन नरसनहार किया था, खरीब 9 सालों तक हर 8 मिनट में एक बम गिराया था, तो क्या उसी युद्ध नीती का इस्तिमाल अब रूस के खलाफ होगा, आखर क्या है बाइडिन का उपरेशन रोलिंग थंडर, देखिए. सरजमी को दहलाएगा, 200 दिनों से जारी रूस-युक्रेन बॉर में संसनी मचाएगा. जी हाँ, युक्रेन को अमेरिका ने एक ऐसा हत्यार देने पर हामी भरी है, जिस पर खोद अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया, और जानते हैं, वो क्या है? जिसकी सप्लाई जल्धी युक्रेन को होने की संभावना जताई जा रही है, क्योंकि काउंटर ओफिंस फेल होने के बाद, युक्रेन ने अमेरिका पर युद्ध सामगरी भेजने का जबरदस्त दबाव बनाया है, और जानते हैं, युक्रेन की सिर्फ एक डिमांड है, औ पर वो है स्रतिबंधित क्लस्टर बम की खेब, ऐसे में दावा ये भी किया जा रहा है, कि युक्रेन के दबाव के चलते अमेरिका क्लस्टर बम भेज सकता है, प्रेसिडेंट बाइडन क्लस्टर बम की सप्लाई पर मोहर लगा सकते हैं, अगर युएस डिफेंस ने बम दागे, तो फिर भीशन तबाही तय है, ठीक वैसे ही जैसे 50 के देशक में वियतनाम वार में हुई थी, वैसे तो इतिहास में कई भयानक युद्ध लड़े गए, लेकिन 68 साल पहले एक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें लाखों लोगों की माथ हुई, और ये जंग करीब 20 साल तक चलती रही, क्योंकि ये जंग USSR और US के कोल्ड वार की चपेट में आई, और देखते ही देखते वार की चपेट में लाखों लोग आ गए, भीशन नर संखार हुआ, क्योंकि इस जंग में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तिमाल किया था, वियतनाम वार ना ही किसी खरदाने और ना ही कुछ जताने के लिए लड़ी गई, बल्कि ये युद्ध वियतनाम में शांती और आजादी के लिए हुआ, बगर सोवियत संग और अमेरिका की प्रोपगेंडा को सेटिस्फाय करने के लिए जो युद्ध 20 सालों तक चला, उसे इतिहास कभी नहीं ये जंग वियतनाम के ही दो हिस्सों में लड़ी गई थी, पहला नौथ वियतनाम और दूसरा साउथ वियतनाम था, नौथ वियतनाम की मदद चीन और युएस से सार ने की, वही साउथ वियतनाम के साथ युएस और यूरोपिय देश थे, लेकिन अगस्त 1964 के बाद अमेरि और इसके लिए अमेरिका की ताकत पर पॉज ने आस्मान से क्लस्टर बमदा गे, अंगिनत और बेहसाब तरीके से, नौथ वियतनाम के हर टेरेन, हर इलाके में आस्मान से ताबर तोड बंबारी की गई, लेकिन युद तब और भी भयानक हो गया जब लाउस ने उत्तरी वियतनाम की सेना को अपनी धर्ती पर लड़ाई के लिए इजाज़त दे दी, बस फिर क्या लाउस की इस हरकत से अमेरिका बॉखला गया, और उसने वायू सेना के जरिये दक्षिलपूर एशिया के छोटे से देश लाउस पर बमों के बरसाथ ही कर दे, आप ये जानकर हैर रह जाएंगे कि अमेरिका ने 1964 से 1973 तक यानि पूरे 9 साल लाउस पर बंबारी की, इस दोरान हर 8 मिनट में एक क्लस्टर बम लाउस पर दागा गया, वही नौथ वियतनाम पर करीब 26 करोड क्लस्टर बम दागे गए, दावा किया जाता है कि अमेरिका ने वियतनाम वार के द परान सिर्फ लाउस में ही हर रोज करीब 15 करोड रूपे की लागत के बंबर साए, अलगी 20 साल तक चले इस भीशन युद्ध की वज़े से अमेरिकी सरकार को अपने ही लोगों और अंतराश्टिय दवाब का सामना करना पड़ा, जिसके बाद वो युद्ध से पीछे हट था, वहीं U.S.S.R. और चीन के समर्थन से उत्तरी वियतनाम की सेना ने तक्षणी वियतनाम के बड़े शहर साइगोन पर कब्सा कर लिया, इसी के साथ साल 1975 में ये भीशन युद्ध समात रुआ था, लेकिन तब तक भीशन तबाही हो चुकी थी, क्योंकि वियतनाम वार म करीब 1.2 मिलियन लोगों की माथ हुई, तेर लाख से ज्यादा लोग खायल हुए, वहीं 58,000 अमेरिकी सैनेक भी मारेंगे। और बाकन में भी क्लस्टर बम का इस्तबाल किया है, जिसका असर भी गहरा पड़ा है। ऐसे में मुम्किन है कि जैसे ही युक्रेन ने क्लस्टर बम देने का दबाव बनाया, रिजिजिट्ट बाइडन ने सप्लाई को हरी जंडी दे दी, अलाकि ये क्रेम्लिन के लिए उक इसने या इस्तिमाल करने पर रोक लगाई गई क्यूंकि एक क्लस्टर बम कई धमाके करने के लिए कुख्यात है। ये खतरनाक इसलिए माने जाते हैं क्यूंकि मुख्य बम से निकलने वाले कई सारे छोटे विस्पोटक निरधारत लक्ष के आसपास भी भारी नुकसान पहुंचाते हैं। और यही वज़ा है कि क्लस्टर बमों को बनाने और इस्तमाल करने पर पाबंदी लगाई गई और दुनिया के करीब 120 देशों में इसके इस्तमाल पर बैन लगा हुआ है। मतलब साफ है। भले ही अमेरिका ने युक्रेन के दबाव में क्लस्टर बम देने का वैसला लिया हो। अलग इसके पीछे की रणीती गया है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है। लेकिन अगर बाइडन के इस कदम पर पोतिन का माथा ठंका तो यकीन मानिए रूस महा विनाशक हतियार यानी एटम बम के इस्तमाल से भी हिचके का नहीं। वैसे भी पोतिन न्यूक्लियर विपन्स के इस्तमाल पर अपना स्टैंड साफ कर चुके हैं। अगर रूस पर किसी भी तरह की आचाई तो पलग छपकते ही वो एटमी हमले का ट्रिगर दबा देंगे। और सबसे एहम बात ये है कि भले ही वियतनाम वार में अमेरिका ने क्लस्टर बम का इस्तमाल किया। लेकिन आखिरकार जंग नौथ वियतनाम नहीं जीती है। और इस बार तो अमेरिका के सामने रूस जैसा महावली है जिसके बारुदी जखीरे में क्लस्टर बंभी है और बर्मालू बंभी। ब्योरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बर्ष। बड़े खबर इस वक्त आरे है क्रिमिया में रूस का भीशन अटाक हुआ है यूकरेनी फोस के कैमप पर हमला किया गया है। वो तारीख करीब आ रही है जब नेटो यूकरेन के लिए कई बड़े ऐलान कर सकती है रूस के खलाफ कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं लेकिन उससे पहले पुतिन यूकरेन को इतनी बुरी हालत में पहुचाने की कोशिश में है कि NATO को यूक्रेन को समलने में ही लंबा वक्त लग जाए यही वजा है कि यूक्रेन पर रूस के सैनिकों का ताबर तोड प्रहार जारी है पुतिन के सैनिक दक्षिन और उत्तर दोनों तरफ से यूक्रेन को बड़ा नुकसान पहुचाने का मिशिन जारी किये हुए है वार ग्राउंड से आई रिपोर्ट की मताबिक भयंकर जंग के बीच यूक्रेन के कई सैनिकों की मौत हुई है 12 जुलाई की डेडलाइन फिक्स है तब तक प्रहार की रफ्तार यो ही रहने वाली है रशन पोस को एक मिनट भी आराम करने की छूट नहीं हर दिन तबाही की नई कहानी लिखी जा रही है सेना की कमांडर्स के लिए पोतिन का क्लियर मेसेज है 12 जुलाई तक युक्रेन को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाने का ओर्डर है रूस की स्पेशल मिशन के बाद युक्रेन का काउंटर ओफिंस जगा जगा नाकाम हो रहा है वार जोन से आ रही तस्वीरों और आकडों से अंदाजा हो रहा है कि अगले चार दिन युक्रेन के लिए बेहत भारी रहने वाले हैं जेपुरीजिया में हमला 200 सैनिकों की मौत जेपुरीजिया के भीशन जंग में एक बार फिर रूस युक्रेन पर भारी पड़ा है लेटिस रिपोर्ट के बताविक यहां युक्रेन के सैनिकों के हमले का मूँ तोड़ जबाब दिया गया और रूस के सैनिकों ने हथियारों समेथ युक्रेन के सैनिकों को खत्म कर दिया सेपुरीजिया में 200 सैनिकों की मौत हुई है युक्रेन का एक स्यू 25 लड़ा को विमान क्रैश हो गया एक ब्रिटिश आर्टिलरी गन एक MSTAP होविच से सिस्टम नस्ट कर दिया गया क्रिमन्या में भी रूस ने बड़ा हमला किया यहां रशन सेना के टार्गेट पर युक्रेनी फोर्स का कैम था यहां जंगल में छिपे युक्रेनी सैनिकों पर हमला हुआ पाकमद को वापस हासिर करने के कोशिश कर रही युक्रेनी फोर्स के ड्रोन अटैक को रूसी सेना ने नाकाम कर दिया यहां रूस के सैनिक अब ड्रोन गन से लैसें और युक्रेन के कई ड्रोन को गिरा दिया गया है सूमी पर रूस का ताबर तोड़ प्रहार जारी है सूमी के दस अलाखों पर गोला बारी की गई रूस के सैनिकों ने सूमी में 111 गोले तागे हैं बेलगरोत में एक बार फिर थमाकों की आवाज सुनी गई बेलकरोट के गवर्नर के मताबिक शहर में कई जिगों पर कोला पारी की गई रूस की काम्याबियों के पीछे अमेरकी एजनसी ने युकरेन को भी बढ़त मिलने का दावा किया है अमेर्की एजेंसी के मताबिक तीन इलाकों में युक्रेन का काउंटर ओफिंस काम्याब रहा है युक्रेन को अपने सैनिकों को पूर्व से दक्षन में शिफ्ट करना पड़ा है रूस ने युक्रेन के पिछले इलाकों में मिजाईलो और ड्रोन से हमला किया है जेपुरीजिया के बाद सबसे बड़ी जंग डॉनस्क में चल रही है यहां रूस के सैनिकों ने लीमन पर बड़ा हमला किया है यहां रूस के सैनिकों के रॉकेट प्रहार में कई लोगों ने जान कवाई है लीमन में छे लोगों की मात हो गई है लीमन में पाच लोग हमले में जखमी हो गए रूस की आर्मी ने मोटार दागने की चक्ति को दिखाने के लिए एक वीडियो भी जारी किया है ये रूस की 40 वी मरीन ब्रिगेड है बॉर्डर परूस के सैनिक ट्रैक से मोटार लॉंचर को लेकर अलग-अलग पोजिशन ले रहे हैं और फिर टार्गेट के करी मोटार लॉंचर का सेट अप किया जा रहा है चुन-चुन कर शिकार युक्रेनी ड्रोन का प्रहा युक्रेन ने ये वीडियो जारी किया है देखिये रात के अंधेरे में कैसे युक्रेन का ड्रोन चुन-चुन कर रशन सैनिकों का शिकार कर रहा है रात के वक्त आराम कर रहे सैनिक जहां बे दिखे वहां ड्रोन से ग्रेनेट ड्रॉप किया गया युक्रेन की सेना ने एक और वीडियो जारी किया है दावा किया जा रहा है कि कामिकासे ड्रोन से रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाया गया है यॉक्रेन ने इस वीडियो से रूस के कई टैंक, आर्टिलरी और आर्बर्ड वेहिकल्स को तबाह करने का दावा किया है हत्यारों की नई खेप भेजी जा रही यॉक्रेन रूस के हमले में यॉक्रेन के कई टैंक और आर्टिलरी नश्ट हो चुके है अब इटालियन हविट्सर युक्रेन आने के लिए तयार है हविट्सर ट्रेन पर लोड हो चुके हैं और जल्ड युक्रेन के सैनिकों तक पहुँचाए जाएंगे जेपुरीजिया में 200 युक्रेनी सैनिकों की मौध की खबर है लेकिन युक्रेन का दावा है कि रूस को भी कम नुकसान नहीं हुआ है युक्रेन का दावा है कि जेपुरीजिया में युक्रेन ने रूस के एक सैन्य ठेकाने को तमाह कर दिया ट्रोन अटैक में रूस के कई हत्यार भी नश्ट हो गए इस बीच रूस के रक्षा मंत्री ने ट्रेनिंग ग्राउंड का दौरा किया है रूस का ये ट्रेनिंग ग्राउंड ने सैनिकों को युद्ध के लिए तैयार कर रहा है युक्रेन रूस युद्ध के 500 दिन पूरे होने पर प्रेजडन्ट जेलेंस्की ने युद्ध में मरने वालों को श्रधान जली दी है दोनों देशों के अपने अपने दावे हैं द्रोन से युक्रेन और रूस दोनों एक दूसरे की आर्टिलेरी को खत्म करने के मिशन पर हैं पुतिन चाहते हैं कि 12 जुलाई तक युक्रेन के सैने ठेकानों को पूरी तरह से तबाह किया जा सके ताकि नेटो अगर युक्रेन को बारूत की सप्लाई भी करे तो उसका इस्तमाल ठीक से ना हो सके जबकि युक्रेन अमेरिका और नेटो से घातक हत्यारों के आने के इंतजार में है और तब तक युक्रेन की सेना को रूस के हमलों से डट कर मुकाबला करना है वीरो रेपौर्ट, दीविनाइन, भारतवच बड़ी खबर इस वक Depth बाखमुत में युक्रेनी काउंटर उफेंसिव फेल हुआ है उक्रेन के ड्रोन्स ऐटाक उख किया गया है नकाम ड्रोन गंसे लेस रूसी सैनिको का एक्षिन हुआ है रूसी फोर्स का दावा है, कई यूक्रेनी डोन्स इसमें तबा हुए है यूक्रेन के खलाफ जंग में रूस की प्राइवेट आमी वागनर ग्रुप के चीफ येविगिनी प्रिगोजन की बगावत पूरी दुनिया ने देखी लुकाशेंको की मध्यस्ता से हुआ समझोता भी देखा और बेलारूस में वागनर ग्रुप को दी गई शरंड से भी सब वाकिफ है लेकिन इस पूरे घटना करम में प्रिगोजन अचानक कहीं लापता हो गए उन्हें बगावत के बाद किसी ने नहीं देखा इसलिए सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं जिसमें शंका का सबसे बड़ा कारण बेलारूस की सीमा पर अचानक पोलेंड की बढ़ी हलचल है आखर क्या है इसके कारण देखिए इस रिपोर्ट में 25 जून 2013 सस्पेंस का दिन खाई प्रिगोजिन येवगेनी प्रिगोजिन का खोले आम रूसी रक्षा मंत्री के खिलाब मोर्चा खोलना हत्यार की कमी का जंग के बीच वीडियो सार्वजने करना गुस्सा देखाना सब ने देखा और यही गुस्सा आगी चलकर क्रेमलिन से संघर्ज का कारण बना 24 जून 2013 क्रेमलिन से अदावत वैगनार ने की बगावत ये वीडियो पूरी दुनिया ने देखा लिगोजिन की ओर्डर के बाद वैगनार लडाकों ने पहले रोस्तों और फिर वरोलिश पर कप्चा कर लिया था ये रूसी सेना के खिलाब खुली बगावत थी तब रूसी सेना और वैगनार के बीच ये सीधा संघर्ज था लेकिन पाट जून आते आते बेलरूस की प्रेजडनलुकस शेंको के हस्तक शेप से समझहुता हुआ और इसी तारीख से प्रिगोजिन को किसी ने नहीं देखा कावाहे कि प्रिगोजिन और वैगनार फोर्स ने बेलरूस में शरन लेली और समार बेलरूस में लगे वैगनार लड़ाकों के कैम पर खड़े हो गया क्या प्रिगोजिन की बगावत और समझोता दिखावा है क्या रूस की न्यूक्लिय कॉलनी में वैगनार तैनात है क्या प्रिगोजिन ही न्यूक्लिय सेंटर को तयार कर रहे है सवाल बेलरूस में वेगनर लड़ाकों के लिए बनाई गए इन कैम्प से ही चत्मेश ऐसा इसलिए क्योंकि ये कैम्प जिस जगह पर बनाय गया है वो बेलरूस में बनाई गई रूस की न्यूक्लिय साइट से महज 25 किलोमीटर दूर है यानि बेलरूस में वैगनार्ज की कैंप साइट ओसी पोविची के 25 किलोमीडर के दाइरे बे ही रूस ने अपने निउक्लियर हत्यार तैनात किये अलगि रूस इन हत्यारों को अपने नियंत्रन में बताता है लेकिन वैगनार की तैनाती से संदेह गहराने लगा है मुम्किन है कि बगावत के बाद से गाय प्रिगोजिन को बेलरूस इसी नूक्लियर साइड को कंट्रोल में लेने के लिए भेजा गया हो इसलिए रूसी आर्बी और सीक्रिट एजेंट से प्रिगोजिन को खत्रे के आशंका किसी भी पक्षने नहीं जताए उल्टा बेलरूस के प्रेजडेंट अलेक्जेंडर लोकाशेंको ने खुले आम वैगनार लडाको और प्रिगोजिन के तारीफ की अगर हमें अपनी रक्षा के लिए वैगनार यूनिट के इस्तमाल के जरुवत है तो वैगनार यूनिट तुरंट सक्रिय हो जाएगी वैगनार ग्रूप पर उसके कमांडर्स के पास जो अनभव है वो खुशी से हमारी फोर्स को देंगे आपने जो सुना यही सच है लूकाशेंको को वैगनार ग्रूप और येवगनी ब्रिगोजिन पर पूरा भरोसा है लेकिन सवाल यह है कि लूकाशेंको को ब्रिगोजिन पर इतना भरोसा है क्यों रूस यूक्रेन जंग में न्यूक्लियर हमले की आशंका बढ़ गई है सेंटर जेपुरीजिया प्लांट के बारे में रूस और नेटो दोनों ही पक्ष सहमत है जेरन पीपी एक प्राइमरी न्यूक्लियर सेंटर है लेकिन नेटो की हलचल बता रही है कि प्रिगोजिन को लेकर उठर हैं सवाल बिल्कुल सही दिशा में है सेंटर बेवलरूस हो सकता है लुकाश्यनको के प्रिगोजिन पर भरोसे का कारण नेटो की हलचल ही है जो बता रही है कि रूस का न्यूक्लियर आक्शन जैपुरीजिया न्यूक्लियर प्लांट से नहीं होगा बलकि बेलारूस से होगा तो भी उप्रेन के खिलाप नहीं बलकि नेटों के खिलाप और इस न्यूक्लियर सेंटर की कमान प्रिगोजिन के हाथ में होगी ताकि रूस पर जवाल पड़े होने से पहले सस्पेंस बना रहे और इसका प्रमाण है पॉल इंड बॉटर ये वीडियो जंग के बढ़ते दायरे का प्रमाण है और दायरा बढ़ा है बेलारूस में हुई रूस के न्यूक्लियर हत्यारों की तैनाती से अलगी तैनाती जुलाई से पहले ही हो चुकी थी लेकिन अभी हलचल ज्याता है टैंक, सैनिक, बेलारूस सीवा पर तैनात किये जा रहे हैं जिससे पता चलता है कि पॉलन पर वैगनार गृप की बेलारूस में तैनाती से बड़ा असर पड़ा है वो भी उस दौर में जब ल सैनिकों की तैनाती की जा रही है वही 200 यूनिट मिलिटरी एक्विपमेंस भी बेलारूस बार्डर पर पहुँच गए हैं इसका साफ मतलब है कि आने वाले दिनों में बेलारूस पारूद सेंटर होगा और वैगनार चीफ के अंडरग्राउंड होने का असली मक्जद इस प अनुबंध खत्म हो चुका है बेलारूस ने वैगनार को शरन दी है लेकिन अनुबंध नहीं है बेलारूस में तैनात न्यूक्लियर वेपन पर प्रिगोजिन का कबजा संभव है और राश्टिवादी प्रिगोजिन न्यूक्लियर वेपन इस्तमाल के लिए स्वतंत्र है रणीती के जानकार भी इस आशंका से इंकार नहीं कर रहे हैं इसलिए 11-12 जुलाई को नेटों की बैठक के बाद वैगनार के लबादे में रूस का बिनाशकारी आक्शन देखने को बल सकता है हालात ये भी बता रहे हैं कि वैगनर के डर से पोलाण में बैलरूस की सीमा पर अपनी तैयारी तेज कर दी है और दूसरे शब्दों में कहें तो ये जंग की तैयारी है रूस के नूकलियर सेंटर के पास वैगनर ग्रूप का कैम्प हुना पोलिंज के लिए डर का मुख्य कारण है लेकिन फिलहाल किसी के पास कोई पुक्ता जानकारी नहीं है यानि प्रिगोजिन की पगावत, क्रेमलिन के खिलाफ बयान, रोस्तोव और वोरोनिश पर कबजा, समझोता और फिर बेलरूस में शरण सब कुछ संदेह के ताइरे में है यहाँ तक की सबसे बड़ा सस्पेंस प्रिगोजिन के गाइब होने पर है क्या वाकिल प्रिगोजिन के सहारे, नियूपियर संधार का ब्रैन तयार कर दिया है यूरो रिपोर्ट, टीवी नाइन, भारत रूस ने मार गिराया सुखोई 25 लडाकों विमान, बड़ी जानकारी आ रही है यूक्रेन का सुखोई 25 फाइटर जेट हवा में तबाह हुआ है यूक्रेन के 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट किये गए है रूस के रक्षा मंत्वाले की प्रवक्ता का एदावा है रूसी एर डिफेंस ने यूक्रेनी हमला नाकाम किया है 21 हिमास रॉकेट इंटरसेप्ट हुए है तीस से जादा देशों की मदद से रूस के साथ यूद लड़ते हुए यूक्रेन को 500 दिन पूरे हो चुके है आज यूद का 500 वा दिन है और इस मौके पर यूक्रेनी राश्रपती जेलंस्की ने ब्लाक सी के स्नेक आईलाइन का दौरा किया और यूद के शहीदों को श्रधांज्री अरपित की 500 दिन पूरे होने पर जेलंस्की ने कहा है कि यूक्रेन ने उमीद नहीं छोड़ी बलकि इरादा क्रीमिया को आजाद कराने का है लेकिन यूद के 505 दिन पेंटिगन ने का है कि यूक्रेन ने इतनी मदद मिलने के बाद भी मिराश किया है तो क्या आने वाले दिनों में अमेरिका यूक्रेन से मदध का हाथ खीट सकता है जिस यूद को एक हफते का माना जा रहा था उसके 500 दिन पूरे हो चुके हैं युद्ध के 500 दिन जेलिंस्की ने युक्रेन के विजए और साहस का प्रतीक बन चुके स्नेक आलेंड का दौरा किया एक नाव पर सवार होकर जेलिंस्की स्नेक आलेंड पहुंचे स्नेक आलेंड पर जेलंस्की ने युक्रेन का जंडा फैराया और शुपकाम नाये थी स्नेक आइलेंड पर पहुँचे जेलंस्की ने शहीतों के समारक पर भोल अरपित किये और क्रीमिया जीतने का लक्ष भी रखा सेलन्सकी ने ब्लैक सी में शहीतों की याद में भूल भी अर्पित किये